मैं तो बादलों से दूर जाऊँगी, मैं तो अपना ही सुर पाऊँगी। है जो क्रेजी क्रेजी सपने मेरे, सारे चुन के मैं बुन आऊँगी। हम माना ऐसे दुनिया की हुई नहीं, मैं अपनी ही दुनिया बनाऊँगी। कि एक जिंदगी मेरी सौ ख्वाहिशां, हाँ एक जिंदगी मेरी सौ ख्वाहिशां, मैं पूरी मैं पूरी मैं पूरी करा। जिंदगी मेरी सौ ख्वाहिशां, मैं जीना मैं जीना मैं पूरी तरह, मैं जीना मैं जीना मैं पूरी तरह। सबकी रोक है टोक है नोक है झोंक है, पर दिल में फिर भी होप है, है ना। लाइफ थोड़ी हार्ड है, अनदेखे कार्ड है, पर हम भी तो स्टार है, है ना। कि माना इस दुनिया की हुई नहीं, मैं अपनी ही दुनिया बनाऊँगी। ओ, एक जिंदगी मेरी सौ ख्वाहिशां, एक एक मैं पूरी करा। एक जिंदगी मेरी सौ ख्वाहिशां, मैं जीना मैं जीना मैं पूरी तरह, मैं जीना मैं जीना मैं पूरी तरह।
Good morning, good morning, good morning. A very good morning to everyone. Am I audible to all of you? क्या हाल चाल है बच्चे, आप सब लोग ओके? कैसे हैं आप सब लोग? Good morning Purvi, Nandini, Deepanshi, Deepti, Vansh, Sanchit, Sophia, Himanshu, Queen. A very good morning to everyone. Good morning. Good morning Ayesha, Anurag, Divyanjali, Siddhant, Lata, Vaishali, Bhardwaj, Prince. Very good morning. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो फाइनली सर, अब तो पंद्रह दिन भी नहीं रह गए। ओए ओए <laughs> क्यों डरा रहे हो सर, सब बढ़िया ही होएगा। नहीं बढ़िया ही होएगा, बढ़िया ही होना भी चाहिए और बढ़िया होएगा भी। So don't worry about that. तो आज finally we are going to complete our full chapter of IBC. Last class में हम लोगों ने करीबन पाँच घंटे क्लास करके ऑलमोस्ट अच्छा खासा कंटेंट कंप्लीट किया था, लेकिन आज सारा छुटर पुटर जितना भी कंटेंट है सब वाइंड अप करेंगे और आज फाइनली हम वाइंडिंग अप भी पढ़ेंगे। तो हम लोग आज IBC वाला जो चैप्टर है वो फुल फ्लेज्ड मॉड्यूल से कंप्लीट करेंगे along with all the regulation and rules. और जो कंसेप्ट छोटे छोटे से रह गए थे लास्ट क्लास में उनको भी आज हम डिस्कस करेंगे along with the past year examination questions. अच्छा ठीक है, ठीक है मीनाक्षी, मीनाक्षी कहती है सर एक बार पार्ट ए भी रिवाइज करा दीजिए। देखिए मेरे को ऐसा लगता है कि पार्ट ए में हम लोगों ने बहुत सारा कंटेंट ऑलरेडी पढ़ा है वैसे तो, और ये टाइम एक्चुअल में शायद अब आपकी सेल्फ स्टडी का टाइम है। ऑल दो डेली के डेली हम लोग एक डेढ़ घंटे की क्लास तो करते ही रहेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं करवाता रहूँगा। अभी आज हम लोग फाइनली इस पर्टिकुलर पार्ट सी को वाइंड अप करने के बाद नेक्स्ट क्लास में सोच रहा हूँ, जैसे कि कल, कल नहीं तो परसों हम लोग, मैं सोच रहा हूँ कि कुछ इस तरीके से क्लास रखी जाए जिसमें मैं आपके कुछ ड्राफ्टिंग के क्वेश्चंस भी करवा दूँ। कभी-कभी ऐसा हुआ है सर कि SBEC के एग्जाम में आपको रेजोल्यूशन ड्राफ्ट करने को आ गया, कोई नोटिस ड्राफ्ट करने को आ गई, एफिडेविट टाइप ड्राफ्ट करने को आ गया। वैसे आने के चांसेस बहुत कम रहते हैं, बट, uh, अगर थोड़ा सा भी चांस है तो क्यों हम उसको छोड़ें। तो मेरे को लगता है कि हम लोग को वो कर लेना चाहिए, जिससे कि हमारे लिए थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। अगर ऐसा कोई बाउंसर टाइप क्वेश्चन आ जाएगा तो हम उसको कंप्लीट कर पाएंगे, अटेम्प्ट कर पाएंगे। बिल्कुल ठीक बात है। जिनके पास मेरा नंबर नहीं है, गुड मॉर्निंग भारद्वाज, हम आपको नंबर देंगे, आप टेंशन ना लीजिए बिल्कुल भी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आप बिल्कुल टेंशन ना लीजिए, हम लोग आपको नंबर देंगे, आपको नंबर मिल जाएगा, बिल्कुल परेशान ना होइए। लास्ट क्लासेस में कुछ बच्चों के डाउट्स भी थे, दो तीन तरीके के डाउट्स थे बच्चों के, जो मैंने नोट डाउन तो कर लिए थे, बट लास्ट क्लास में उनको आंसर नहीं कर पाए थे क्योंकि हम उस पर्टिकुलर टॉपिक तक पहुंच ही नहीं पाए थे कि मैं उन क्वेश्चंस के आंसर आपको दे पाता हूँ। इस रीज़न की वजह से मैंने वो डाउट्स नोट किए हुए हैं, आज मैं उसको डेफिनेटली आंसर करूँगा, जिससे कि आपके पुराने डाउट्स भी क्लियर हो जाएं।
और आज की क्लास करने से पहले मेरे को, मैंने आप लोग को मैसेज भी किया था, उम्मीद करता हूँ कि आपने पहली वाली क्लास कर रखी होगी, क्योंकि अगर पहली वाली क्लास आपने नहीं कर रखी है तो आज वाली क्लास करने में डिफ़िकल्टी हो सकती है। मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि आपको समझ ही नहीं आएगा, बट मेरा मानना ये है कि आपके लिए डिफ़िकल्ट होगा चीज़ों को थोड़ा सा लिंक कर पाना। इसीलिए मैंने रात में ही मैसेज डाला था और उस दिन भी बोला था कि अगली क्लास करने से पहले आप पुरानी वाली क्लास पाँच घंटे की जो IBC की हुई है उसको अच्छे से कंप्लीट करके रखिएगा। हम लोगों ने प्रॉपर नोट्स बनाए थे, अच्छे तरीके से उसको कवर अप किया था और फुल फ्लेज लेक्चर के तौर पे हम लोगों ने उसको डिस्कस किया था। ऑल्दो लाइव क्लासेस में हम और थोड़ा ज़्यादा करते हैं, बट फिर भी मेरे को लगता है कि हम लोगों ने जितना मॉड्यूल में कंटेंट था उससे ज़्यादा ही किया। मैंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की और आज हम इस पर्टिकुलर टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और फाइनली वाइंड अप भी करेंगे। बिल्कुल ठीक बात। तो शुरू करें सर, शुरू करें, श्री गणेश करें। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं सर। राइटिंग प्रैक्टिस कैसे होगी रितिका? हम लोग राइटिंग प्रैक्टिस तो साथ ही साथ करते चल रहे थे। हम लोगों ने पास्ट जो लेक्चर्स किए थे उसके साथ ही साथ क्वेश्चंस भी किए थे और हम लोगों ने लिख के भी देखा था। I don't think so कि आपको हर सब्जेक्ट में राइटिंग प्रैक्टिस की जरूरत होती है। एक बार आपको आंसर लिखना आ गया then it is not necessary like कि आप इसको ऐसे ना बनाओ कि हमको करनी ही करनी है। मतलब हो गई, ठीक है, आती है तो आती है, काम खत्म। उससे ज़्यादा उसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। अभी मेरे को ऐसा लगता है कि इस प्रेजेंट टाइम पे राइटिंग से ज़्यादा it is necessary कि आप अपने कंटेंट को और स्ट्रॉन्ग करिए। जितने अच्छी आपकी जितना अच्छा आपका कंटेंट होगा उतना आपके लिए अच्छा होगा। आज हम P P I R P पूरा करेंगे। आज P P I R P से शुरू कर सिद्धांत। मैं सोच रहा था कि पहले आपको वाइंडिंग अप करा दूं, उसके बाद P P I R P कराऊँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मेरा प्लान थोड़ा सा चेंज था, चेंज इन द सेंस थोड़ा अलग था। ओह, Naman is in Sitapur, very good Naman. आप सीतापुर आए हैं नानी के घर, आपका नानी का घर सीतापुर में, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बात है। मिलिए बिल्कुल, मैं भी सीतापुर में ही हूँ। चलिए, तो सर हम लोगों ने लास्ट क्लास में अगर आपको याद हो तो हम लोगों ने IBC पढ़ना स्टार्ट किया था 2016, और इस IBC में हम लोगों ने कुछ चार पांच पार्ट में इनका डिवीजन किया था। और हम लोगों ने ऐसे बोला था कि सर हम इसमें CIRP पढ़ते हैं। जिस CIRP में हम लोगों ने ऑलमोस्ट सेक्शन सेवन एट नाइन टेन सिक्स इलेवन ट्वेल्व ये सब तो कंप्लीट कर लिए थे। मॉरेटोरियम के रिगार्डिंग हम लोगों ने कंसेप्ट पढ़ना था, आज हम पढ़ेंगे। इसके अलावा इसमें एक टॉपिक होता था लिक्विडेशन का, जो अभी हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया, जिसमें हमको वाटरफॉल मैनेजमेंट, वाटरफॉल अरेंजमेंट करना है। इसके अलावा इसमें था फास्ट ट्रैक CIRP, जो हम लोगों ने पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया था। इसमें एज सच अब हमारा कुछ भी रिमेनिंग पोर्शन नहीं था। इसके अलावा एक था वॉलेंट्री लिक्विडेशन, ये वॉलेंट्री लिक्विडेशन भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था, इसमें भी किसी तरीके का हमको डाउट नहीं रहा था। और लास्ट में हमारे पास एक टॉपिक और था PPIRP, जिसको आज हम कंप्लीट करेंगे। <clears throat> क्यों नहीं भेजे थे राहुल? मैंने तो लास्ट क्लास के नोट्स ऑलरेडी अपडेट किए हुए ड्राइव पे, मैंने मैसेज भी डाला था कि नोट्स ड्राइव पे अपडेट अपडेट हो गए हैं, आप चेक करिए ड्राइव पे। चलिए आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं सर वाइंडिंग अप से। और सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जब वाइंडिंग अप की, तो हमारे सामने कुछ कन्फ्यूजन्स यहाँ पे क्रिएट होते हैं। अभी ध्यान रखिएगा, अभी हम IBC की बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम बात कर रहे हैं किसकी? कंपनीज एक्ट की, कंपनीज एक्ट 2013। फैजान, मैंने आपका क्वेश्चन सुन लिया है, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर दे दूंगा, आप टेंशन ना लीजिए। हाँ, मैंने आपका क्वेश्चन सुन लिया है, और अगर आपने एक वाली क्लास नहीं देखी है शायद इस वजह से शायद आपको ये डाउट आ रहा है, बट कोई नहीं, मैं आपको बता दूंगा, टेंशन ना लीजिए। हाँ जी, हम वाइंडिंग अप की बात करने जा रहे हैं सर, और वाइंडिंग अप के प्रोविजन कंपनीज एक्ट 2013 में कुछ इस तरीके से दिए हैं सर कि हमारे सामने सेक्शन नंबर 270 से लेकर के सेक्शन नंबर 365 तक ये प्रोविजंस ऐसे प्रोविजंस हैं जो वाइंडिंग अप से रिलेटेड हैं कंपनीज एक्ट में। लेकिन हमारे सिलेबस में ये सारे प्रोविजन नहीं है सर। हमारे सिलेबस में मान लीजिए आप तीन ही सेक्शन हैं, समझ लीजिए बस, आ, 70, 71, 72, 73, वो भी बहुत ज़्यादा ही मैं आपको बोल रहा हूँ, इतने भी नहीं है। अब ऐसी सिचुएशन में हो क्या रहा है सर, ऐसी सिचुएशन में हो क्या रहा है कि सर हमको वाइंडिंग अप का एक ओवरव्यू दिया जा रहा है, एक तरीके से हमको ये समझाया जा रहा है कि कंपनीज एक्ट में हम वाइंडिंग अप के लिए कब आते हैं। क्योंकि अभी क्या है, अभी बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको इन वर्ड्स में भी डाउट हो रहा होगा, लाइक वाइंडिंग अप, लिक्विडेशन, डिसोल्यूशन। कोई बच्चा पूछता है क्लास कितनी देर तक चलेगी, मेरे को लगता है कि आज की क्लास भी अराउंड चार पाँच घंटे से पहले ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि आज हम लोग सब कुछ वाइंड अप करेंगे सर। ठीक है, अब ध्यान से देखते हैं सर। हम ऐसे बोलते हैं कि सर जब हम अपने आई जब हम वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग कंपनीज एक्ट की बात करते हैं तो वहाँ पे तो सेक्शन 270 से लेकर 365 तक है ये प्रोविजंस हैं। इसमें बहुत सारे प्रोविजंस बीच में ऐसे हैं जो रिपील हो चुके हैं। रिपील होने का मतलब IBC आने के बाद कंपनीज एक्ट के कुछ प्रोविजंस को यहाँ से पूरी तरीके से हटा दिया गया, ओमिट कर दिया गया, पूरी तरीके से खत्म कर दिया गया। बीच के कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जो हमको नहीं पढ़ने होते। मैं अभी आपको बताऊंगा भी ऐसे कौन कौन से सेक्शंस होते हैं जो हमको नहीं पढ़ने होते। आइए अभी देख, अभी ध्यान से पहले चीज़ों को समझते हैं सर। हम लोगों ने सर लास्ट क्लास में IBC पढ़ा था 2016, बिल्कुल पढ़ा था। और इसमें हम लोगों ने इसमें हम लोगों ने IBC 2016 में हमने एक पर्टिकुलर पर्सन पढ़ा था जिसको हमने नाम दिया था आईपी। आईपी का मतलब था इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल। क्या नाम था? इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल। हम लोगों ने ये नाम समझा था, बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा, हम लोग जब इस सेक्शन 270 से लेकर 365 वाइंडिंग अप के प्रोविजंस की बात करते हैं तो हम ऐसे बोलते हैं कि जो ये पूरा चैप्टर है, चैप्टर नंबर 20 है वैसे आपकी अगर कंपनीज एक्ट की हम बात करें तो वहाँ पे दो पार्ट हैं, एक है पार्ट वन और एक है पार्ट टू। पार्ट वन जो है वो है वाइंडिंग अप बाय ट्रिब्यूनल। और ट्रिब्यूनल का मतलब जग जाहिर है कि हम लोग कंपनीज एक्ट पढ़ रहे हैं तो ट्रिब्यूनल का मतलब एनसीएलटी है। क्या है? एनसीएलटी। और जब हम पार्ट टू की बात करते हैं तो पार्ट टू में प्रोविजंस दिए हुए हैं वॉलेंट्री वाइंडिंग अप। लेकिन सर जैसे ही हम यहाँ पे लिखते हैं ना वॉलेंट्री वाइंडिंग अप, बच्चे के दिमाग में तुरंत एक घंटी बजती है कि वॉलेंट्री वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग तो हम कुछ पढ़कर आए थे पीछे। तो कहते हैं यस सर हम पढ़कर आए थे, बिल्कुल पढ़कर आए थे। हम लोग वॉलेंट्री लिक्विडेशन पढ़कर आए थे सर सेक्शन 59 में ऑफ IBC 2016। ये लास्ट क्लास में हम लोगों ने पूरा डिटेल में डिस्कस किया था और यही नतीजा निकला सर कि जो ये पार्ट टू है ना, ये हम लोग वैसे अगर हम बात करें तो कंपनीज एक्ट में यहाँ पे सेक्शन 304 से लेकर के सेक्शन 323 तक ये प्रोविजंस दिए होते थे वॉलेंट्री वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग दिए होते थे। आज प्रेजेंट टाइम पे ये क्या हो चुके हैं, ओमिट हो चुके हैं। आज ये ओमिटेड है। ओमिटेड होने का मतलब अब कंपनीज एक्ट में वॉलेंट्री वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग कोई प्रोविजन नहीं है। अच्छा, क्योंकि अब वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग कंपनीज एक्ट में कोई प्रोविजन नहीं है, और क्यों नहीं है शायद अब आप रिलेट कर पा रहे होंगे, और इसीलिए मैंने पहले आपको IBC कराया। अब आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि वॉलेंट्री वाइंडिंग अप के प्रोविजन यहां से इसलिए हटा दिए गए क्योंकि भैया ऑलरेडी वो IBC में सेक्शन 59 में इनकॉर्पोरेट कर दिए गए। तो इसका मतलब ये हो गया कि सर आज प्रेजेंट टाइम पे अगर हमको वॉलेंट्री लिक्विडेशन करना है तो वॉलेंट्री लिक्विडेशन IBC के अकॉर्डिंग होगा, कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। अच्छा, हम इसका मतलब ऐसे भी बोल सकते हैं कि सर जो ये हमने पार्ट वन पार्ट टू लिखा ना, क्या हम इसको हेडिंग दे दें like what are the different modes of winding up. तो हमने बोला वाइंडिंग अप के दो मोड होते हैं सर, या तो वाइंडिंग अप करवाई जाएगी बाय the tribunal या फिर होगी वॉलेंट्री लिक्विडेशन। अब वॉलेंट्री लिक्विडेशन होगी तो फिर वो सीधे गवर्न हो जाएगी IBC से, उसका कंपनीज एक्ट से कोई लेना देना नहीं है। क्या बात समझ में आती है? फटाफट मेरे साथ जवाब देते चलिएगा, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, मेरे साथ जवाब देते चलिएगा प्लीज। अच्छा, अभी हम लोगों ने बोला ऐसे कि सर जब हम, आ, सेक्शन 270, 365 तक की बात करते हैं, यहाँ पे हम लोग कौन सा चैप्टर डिस्कस कर रहे हैं? Chapter number 20 of companies act 2013। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो हम ऐसे बोलते हैं कि सर जो वाइंडिंग अप और लिक्विडेशन होती है ना, ये देखिए मैंने इक्वल्स टू का साइन लगाया। इक्वल्स टू का मतलब है कि वाइंडिंग अप और लिक्विडेशन में कोई खास फर्क नहीं है। खास फर्क क्या नहीं है, मैं कहता हूँ कोई फर्क है ही नहीं, दोनों एक बराबर। वाइंडिंग अप और लिक्विडेशन दोनों एक बराबर है। वाइंडिंग अप वर्ड जनरली आप सुनेंगे जब आप कंपनीज एक्ट के प्रोविजन पढ़ेंगे, लेकिन लिक्विडेशन एक ऐसा वर्ड है जब आप सुनेंगे जब आप IBC 2016 पढ़ेंगे। तो इसका मतलब हम ऐसे बोल देते हैं कि लॉ मेकर ने IBC में जो वर्ड लिक्विडेशन लिखा है उसी का करस्पॉन्डिंग मीनिंग कंपनीज एक्ट में वाइंडिंग अप, या लॉ मेकर ने कंपनीज एक्ट में जो वर्ड वाइंडिंग अप लिखा है उसका मीनिंग सेम IBC में लिक्विडेशन को दिया है। इसका मतलब मैं मोटे-मोटे तौर पे ऐसे आपको क्रक्स बता सकता हूं कि वाइंडिंग अप और लिक्विडेशन में एज सच कोई अंतर है ही नहीं। हाँ, डिसोल्यूशन में अंतर है, इस बात पे कोई शक नहीं है, और हम लोग वो डिस्कस भी कर लेंगे कि डिसोल्यूशन में क्या अंतर है। हाँ, यहां तक तो सारी बातें क्लियर है। विनीत कहते हैं सर ईबीसीएल की रिवीजन अब कब होगी? कल होगी विनीत ईबीसीएल की revision, and tomorrow it's going to be the last revision of EBCL। उसके बाद हम लोग प्रॉपर रिवीजन नहीं करेंगे, छोटे-छोटे क्लिप्स करेंगे बस, उसके ज्यादा नहीं।
तो कल हमारी ईबीसीएल की लास्ट रिवीजन होने वाली भी, ठीक है? आज आपको मैसेज आ जाएगा, अपडेट मिल जाएगा, बिल्कुल ठीक बात। अच्छा अच्छा, हम लोग ऐसे भी पढ़कर आए थे कि सर जो IBC था ना, उस IBC में हम ऐसे पढ़कर आए थे IBC 2016 में कि सर कुछ इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल होते हैं जिनको हम लोगों ने नाम दिया था रेजोल्यूशन प्रोफेशनल। क्या नाम दिया था? रेजोल्यूशन प्रोफेशनल, अगर आपको याद हो तो। और हम लोगों ने कुछ ऐसे एग्जाम्पल लिया था कि सर इनके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, इनके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, इनका एनरोलमेंट होना चाहिए, इनका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। याद है आपको? बिल्कुल याद है सर। हम लोगों ने बोला था मान लीजिए पूरे इंडिया में एज सच ऐसे 3000 इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल हैं, और हम लोगों ने बोला कि जब CIRP की प्रोसेस होती है, CIRP की प्रोसेस होती है, या हम बोलते हैं जब भी लिक्विडेशन होता है, तो इनके बिना हम रेजोल्यूशन प्लान तैयार ही नहीं कर पाते क्योंकि इनकी अपॉइंटमेंट मैंडेटरी हो जाती है। बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा, लेकिन जब हम बात करते हैं ना यहाँ पे वाइंडिंग अप की, तो यहाँ पे आता है ट्रिब्यूनल, और ट्रिब्यूनल यहाँ पे अपॉइंट करता है ऑफिशियल लिक्विडेटर। क्या अपॉइंट करता है? ऑफिशियल लिक्विडेटर। हम ऐसे कहते हैं जो ट्रिब्यूनल है ना, जो एनसीएलटी है ना, उसके पास कुछ टीम ऑफ ऑफिसर्स हैं जिनको वो नाम देता है ऑफिशियल लिक्विडेटर। जैसे मान लीजिए कि है, इसको हम शॉर्ट में बोलते हैं like mister OL one, mister OL two, मान लीजिए ऐसे करते करते इनके पास 10 OL है, मिस्टर OL 10। अब हम ऐसे बोलते हैं सर कि ये जो OL है ना, ये OL 1 से लेकर OL 10 तक, इसको हम लोगों ने नाम दे दिया ऑफिशियल लिक्विडेटर। अब जो ये OL है ना सर, ये ध्यान रखिएगा, ये वो 3000 इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल नहीं है, वो अलग थे, ये तो ट्रिब्यूनल द्वारा अपॉइंटेड कुछ ऑफिशियल लिक्विडेटर्स हैं। अब हम ऐसे बोलते हैं कि सर जैसे मान लीजिए कि एग्जांपल के तौर पे मैं आपको ऐसे देता हूं कि एक कंपनी है लेट से ए लिमिटेड, और उस ए लिमिटेड का वाइंडिंग अप हो रहा है। क्या हो रहा है? वाइंडिंग अप हो रहा है, और हमारी ट्रिब्यूनल ने मिस्टर OL 1 को इस ए लिमिटेड का अपॉइंट कर दिया है, appointed as dash of A limited. अब अगर हम इसको फिल इन the blank करें ना, तो हम ऐसे बोलेंगे कि ट्रिब्यूनल ने अपने ऑफिशियल लिक्विडेटर्स में से किसी एक ऑफिशियल लिक्विडेटर को ए लिमिटेड का कंपनी लिक्विडेटर बना दिया। क्या बना दिया है? कंपनी लिक्विडेटर बना दिया है, या इसको हम सिर्फ नाम दे सकते हैं कि लिक्विडेटर बना दिया। क्या बना दिया है? सिर्फ नाम दे सकते हैं कि क्या बना दिया है? लिक्विडेटर बना दिया। अब देखिए, मेरे को लगता है सौरभ आपके क्वेश्चन का आंसर देखिए खुद ही मिल गया। बिल्कुल, अब हम इसको ऐसे बोल देंगे कि जो मिस्टर OL 1 है, इन मिस्टर OL 1 को ट्रिब्यूनल ने अपॉइंट किया as company liquidator of A limited. या हम बोल दें अगर इसको दूसरा नाम देना है तो हम सिर्फ बोल दें कि इनको क्या अपॉइंट कर दिया है, mister OL has been appointed as liquidator of A limited. अच्छा, मेरा क्वेश्चन, क्या ये OL जो अभी हम बात कर रहे हैं, क्या ये OL अलग है in comparison to that insolvency professional? Yes sir, ये अलग है, बिल्कुल अलग है। ये एक कंसेप्ट है सर, बिल्कुल अलग है, बिल्कुल अलग है। लेकिन सर अगर मान लीजिए आज प्रेजेंट टाइम पे ट्रिब्यूनल अगर चाहे तो क्या किसी इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल को भी कंपनी लिक्विडेटर बना सकती है? यस सर, ये भी बिल्कुल पॉसिबल है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका मतलब आज प्रेजेंट टाइम पे जब एनसीएलटी किसी पर्टिकुलर कंपनी की लिक्विडेशन के लिए, वाइंडिंग अप के लिए जब किसी लिक्विडेटर को अपॉइंट करती है तो वो ओएल को भी अपॉइंट कर सकती है और इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स में से भी किसी को लिक्विडेटर अपॉइंट कर सकती है। बिल्कुल ठीक बात। ये भी क्या हो सकता है, कंपनी का लिक्विडेटर हो सकता है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल। जरा पहले यहाँ तक बताएँगे, सारी चीजें क्लियर है, क्योंकि यहाँ तक मेरे को लगता है जितनी बातें हमने डिस्कस की है ना, शायद बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको ये प्रॉब्लम होती है, जिनको एक्चुअल में इस चीज़ के बारे में पता ही नहीं है। इसी रीज़न की वजह से मैं आपको बार बार यहाँ पे क्लियर करवा रहा हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने बोला सर, हम ऐसे बोलते हैं कि अभी तो सर आप हमको लिक्विडेशन के बारे में बता कर आए थे कि लिक्विडेशन के बारे में तो हमको IBC में भी दिया हुआ है। हम देखो ऊपर IBC जब ऊपर चार्ट बना रहे थे तो सीआईआरपी के साथ हमने क्या लिखा था, लिक्विडेशन भी लिखा था। और अभी आप फिर हमको बोल रहे हो कि लिक्विडेशन और वाइंडिंग अप ऑलमोस्ट सेम भी है। तो मेरा एक क्वेश्चन है सर, ध्यान से देखिएगा। क्या हम ऐसे बोलते हैं कि ऐसे बोलते हैं कि लिक्विडेशन हो रही है सर अंडर IBC 2016, और यहाँ जो सेक्शंस हैं वो सेक्शन 33 से लेकर के सेक्शन 54 तक है, क्योंकि 55, 56, 57, 58 ये चार सेक्शन जो थे ये फास्ट ट्रैक सीआईआरपी के लिए थे, जो हम लोग लास्ट क्लास में ऑलरेडी पढ़ चुके थे। सेक्शन 33 से लेकर के सेक्शन 54 तक ऑफ IBC ये अप्लाई हो जाते हैं अगर एक कंपनी का लिक्विडेशन हो रहा है। लेट्स से हो रहा है लिक्विडेशन ऑफ अ कंपनी, एक कंपनी का लिक्विडेशन हो रहा है तो कंपनी का लिक्विडेशन हो रहा है, और इस वजह से हम क्या बोल रहे हैं कि लिक्विडेशन होने की वजह से IBC के सेक्शन 33 से लेकर 54 तक इसके ऊपर अप्लाई हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक बात है। फिर हमारे सामने क्वेश्चन आता है सर कि कुछ सेक्शंस ऐसे हैं, sections contained in chapter 20 of Companies Act 2013, जहाँ दिए हुए हमारे पास सेक्शन 270 से लेकर के सेक्शन 365 तक। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या ये अप्लाई होंगे जब एक पर्टिकुलर कंपनी की लिक्विडेशन हो रही होगी? हिमांशु ध्यान रखिएगा, जब हम ट्रिब्यूनल के पास जाएँगे ना तो हमेशा हम लोगों ने बोला था कि एक पर्टिकुलर कंपनी की वाइंडिंग अप हो रही है ड्यू टू, एक कंपनी की वाइंडिंग अप हो रही है बाय ट्रिब्यूनल, और जो आप बात कर रहे हो सीओसी वाली, वो तब की बात हो रही है जब किसी पर्टिकुलर पर्सन ने ट्रिब्यूनल में एप्लीकेशन लगाई है सीआईआरपी की। दोनों में फर्क है। और जब हम सीआईआरपी की एप्लीकेशन लगाते हैं तो हम पढ़कर आए थे कि फाइनेंशियल क्रेडिटर हो, ऑपरेशनल क्रेडिटर हो, या फिर सेक्शन 10 में खुद ही कॉर्पोरेट डेटर कॉर्पोरेट एप्लीकेंट के थ्रू एप्लीकेशन लगा रहा हो, तो तीनों में फाइनेंशियल क्रेडिटर में तो मैंडेटरी था कि उसको आईआरपी प्रपोज करना था, और कॉर्पोरेट एप्लीकेंट के लिए भी मैंडेटरी था, ऑपरेशनल क्रेडिटर के लिए चॉइस थी, तो वहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे। ठीक है, अभी जो हम बात कर रहे हैं कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो दोनों में फ़र्क है।
हाँ जी, जो SBEC में एफडीआई है और जो EBCL में वो बिल्कुल सेम है। मेरा नंबर नहीं मिल रहा है आपको, ये लो मैंने नंबर भेज दिया, जिसको मेरा नंबर चाहिए ये लीजिए, मिल गया आपको नंबर। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। अच्छा, अब आपसे यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि यहाँ पे, आ, यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि सर जो ये चैप्टर 20 है क्या ये अप्लाई होगा अगर एक पर्टिकुलर कंपनी की लिक्विडेशन हो रही है एज पर IBC? क्योंकि हम जब दोनों की बातें करते हैं तो लिक्विडेशन के प्रोविजन यहाँ पे भी दिए हुए हैं और यहाँ पे भी दिए हुए हैं। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अगर एक कंपनी की, एक कंपनी की IBC में लिक्विडेशन हो रही है और वो जो लिक्विडेशन हो रही है उस पर सेक्शन लग रहे हैं 33 से 54 तक, तो क्या कंपनीज एक्ट में जो चैप्टर 20 के वाइंडिंग अप के प्रोविजन है क्या वो भी अप्लाई होंगे? तो इसके लिए सर हमारे पास एक डेफिनेशन आती है, हम आपके मॉड्यूल में भी आपको पढ़ाएंगे डेफिनेशन क्या दी हुई है। और हम लोग ऐसे बोलते हैं कि सर सेक्शन हमारे पास है एक सेक्शन 2 जिसमें डेफिनेशन है क्लॉज 94 ए में ऑफ कंपनीज एक्ट 2013, और जो ये पर्टिकुलर डेफिनेशन है ना उसमें डेफिनेशन दी हुई है वाइंडिंग अप की। किसकी डेफिनेशन दी हुई है? वाइंडिंग अप की। और अगर हम वाइंडिंग अप की डेफिनेशन को बहुत शॉर्ट में लिखें तो हम ऐसे बोलते हैं कि winding up includes winding up under Companies Act 2013 and liquidation and liquidation under IBC 2016. Sir screen blur है, थोड़ा सा रेजोल्यूशन इंक्रीज कर लीजिए। मीनाक्षी आप इंक्रीज करो बेटा, मेरी तरफ से सही है, आप उसको एक बार रिफ्रेश करो, ठीक हो जाएगा। अच्छा, हम लोगों ने बोला कि सर जो ये सेक्शन 2 क्लॉज 94 ए है ऑफ कंपनीज एक्ट 2013, यहाँ पर जो डेफिनेशन दी हुई है वो वाइंडिंग अप की ये दी है कि वाइंडिंग अप दोनों चीजें इंक्लूड करता है, winding up under companies act 2013 भी इंक्लूड करता है और लिक्विडेशन अंडर IBC भी इंक्लूड करता है। इसका मतलब ये पर्टिकुलर डेफिनेशन ये कहना चाहती है सर कि दोनों के प्रोविजन अप्लाई हो जाएंगे। अब यही को पढ़ के हम लोग को आंसर मिलता है सर कि अगर लिक्विडेशन हो रही है अंडर IBC तो हम बोलेंगे कि सेक्शन जो चैप्टर 20 के दिए हुए हैं लिक्विडेशन के अकॉर्डिंग वो भी क्या हो जाएंगे, अप्लाई हो जाएंगे। यस, लेकिन सर यहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, यहाँ पे एक छोटी सी प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम ये है कि सर मान लीजिए ये IBC के प्रोविजन और ये कंपनीज एक्ट के प्रोविजन, चलिए हमको दोनों फॉलो करने हैं, हमको समझ में आता है, चलो आगे समझ में, हम ये भी फॉलो कर लेंगे, ये भी फॉलो कर लेंगे, लेकिन मान लो कि कल को इनके बीच में कोई कॉन्ट्राडिक-, कॉन्ट्राडिक्शन हो जाए, ये प्रोविजन आपस में क्या कर जाए, कॉन्ट्राडिक्ट कर जाए, तो क्या होगा? अगर मान लो कि कल को ये पर्टिकुलर प्रोविजन आपस में कॉन्ट्राडिक्ट कर जाए, कॉन्ट्राडिक्ट करने का मतलब दोनों में आपस में लड़ाई हो जाए, IBC का प्रोविजन कुछ और कह रहा है, वाइंडिंग अप का जस्ट अपोजिट कह रहा है, तो क्या होएगा? तो हम लोगों ने बोला कि सर जो ये IBC के प्रोविजन है ना, ये ओवरराइट कर जाएंगे, इनके ऊपर, इनके पास ओवरराइडिंग इफेक्ट है।
ओवर राइडिंग इफेक्ट होने का मतलब इनके पास सुप्रीमेसी आ जाएगी। क्यों? क्योंकि ये एक स्पेशल लॉ है और स्पेशल लॉ के प्रोविजन अप्लाई हो जाएंगे ओवर द जनरल लॉ। क्या बात समझ में आती है? हाँ जी, हारमोनियस कंस्ट्रक्शन तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे कॉन्ट्रडिक्शन होगी तो ओवरराइड हो जाएगा, और ओवरराइड करेगा क्या? IBC का प्रोविजन। चलिए अब इसको पहले एक बार जितना अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया ना, ऑलमोस्ट 15-20 मिनट लगा के हम लोगों ने जो भी छोटी-छोटी सी बात डिस्कस की है, एक बार इसको प्लीज गो थ्रू कर लीजिए, क्योंकि ये एक बहुत बेसिक सा प्रोविजन है जो आपको समझ में आना चाहिए, अदरवाइज नहीं तो दिक्कत होगी। एक बार फटाफट से एक बार इसको डिस्कस, आप एक बार रिवाइज कर लीजिए, एक बार पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत लगे तो please do let me know. चलिए बहुत ही अच्छी बात, पढ़ लो भाई एक बार, कुछ पूछना हो तो प्लीज पूछिएगा, नहीं तो क्लास के बाद मैं नोट्स तो आपके साथ शेयर कर ही दूंगा। बेटा नोट्स वगैरह आप गूगल ड्राइव लिंक पे चेक किया करिए, आपको मिल जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है कि नहीं मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। बोलो भाई, बढ़े आगे, जिनको जिनको समझ में आ गया प्लीज एक बार थम्स अप करेंगे, जिससे कि मेरे को एक सेटिस्फैक्शन हो जाए कि हाँ आप लोग को चीजें समझ में आ गई हैं। अब हम लोग सर स्टार्ट करेंगे सर अपने सेक्शन 271 के साथ। पढ़ लीजिए तब तक एक बार फटाफट से। दीपांशी ऐसे नहीं बोलना, ऐसे बोलना, लिक्विडेशन करते समय हमको कंपनीज एक्ट और IBC दोनों के प्रोविजंस को फॉलो करना है, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलो चलिए हमारे सामने आया सर सेक्शन 271 और ये कहता है, ध्यान से सुनिएगा। अच्छा अगर मैं बोलूं अभी तक हम जितना IBC पढ़कर आए, क्या IBC में कहीं पे ऐसे प्रोविजन लिखा हुआ था कि ट्रिब्यूनल ऑन इट्स ओन एक कंपनी की वाइंडिंग अप कर सकती है? जवाब दीजिए जरा। IBC में हम सब कुछ पढ़कर आए sir, CIRP, liquidation, fast track, voluntary, PAPP, IRP, सब कुछ ठीक था। क्या यहाँ पे कहीं हम ऐसा पढ़कर आए कि, अ, कंपनी की वाइंडिंग अप ट्रिब्यूनल कर सकता है? ऐसा कुछ नहीं पढ़कर आए सर। लेकिन यहां जब हम कंपनीज एक्ट में आएंगे ना, यहां हमको पता लगेगा कि भैया एक कंपनी की वाइंडिंग अप हो सकती है बाय हुम, बाय ट्रिब्यूनल। ओ बेटे, और ये, ये जो चीज है ना, ये IBC में थी नहीं, जिस वजह से हमको मेन यही कंपनीज एक्ट में पढ़ना है और यही हमारे सिलेबस में है। तभी हम लोगों ने बोला कि सर आपके सामने सेक्शन 271 आता है और 271 आपको कहता है कि ऐसे कौन से सर्कमस्टांसेस हैं in which in which company may be wound up by tribunal. अब ध्यान से देखिए हम लोग क्या बोल रहे हैं। हम लोग बोल रहे हैं सर ऐसे कौन से सरकमस्टांसेस हैं जिन सरकमस्टांसेस के चलते, ऐसे कौन कौन से सरकमस्टांसेस हैं जिन सरकमस्टांसेस के चलते एक कंपनी वाउंड अप हो जाएगी। किसके द्वारा वाउंड अप हो जाएगी? तो कहते हैं वाउंड अप हो जाएगी किसके द्वारा? बाय ट्रिब्यूनल, ट्रिब्यूनल के द्वारा वाउंड अप हो जाएगी। चलिए आइए देखते हैं सर। अब यहाँ सर ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ना, ये हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है सर, मतलब आप समझ लीजिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब एक लिस्ट बनाओ ना टॉप टेन क्वेश्चंस की, तो उसमें ये क्वेश्चन होगा। सर ये जो सर्कमस्टांसेस है ना, ये टोटल पाँच सर्कमस्टांसेस, कितने सर्कमस्टांसेस है? पाँच। अच्छा, इन सर्कमस्टांसेस को हम ग्राउंड्स कह सकते हैं कि इन ग्राउंड्स में अगर आप फॉल किए तो एक कंपनी की वाउंडिंग अप, एक कंपनी की वाइंड अप, वाइंडिंग अप हो सकती है बाय द ट्रिब्यूनल। अच्छा, यहाँ पे ध्यान रखिएगा एक वर्ड लिखा हुआ मे, मे का मतलब है सर ये डिस्क्रिशन है ट्रिब्यूनल का कि वो वाइंड अप करना चाहती है या नहीं करना चाहती है, आप जबरदस्ती नहीं कर सकते। अच्छा, ट्रिब्यूनल का मतलब यहाँ पे क्या है सर? एनसीएलटी है। तो देखिए हम लोग को जो हेडिंग लिखी है ना, उस हेडिंग में ही बहुत सारी चीजें हम लोग को यहाँ पे आ, समझ में आनी चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है। नहीं, केस लॉ इसमें पूछे जाने के चांसेस थोड़े से कम होते हैं। चलिए, अब हम लोगों ने बोला क्या ग्राउंड है सर, तो पहले ना मैं ग्राउंड्स आपको अगर हम बुक से पढ़ेंगे ना तो एक पैराग्राफ फॉर्म में आपको दिए हैं, वो थोड़े से रिटेन करने आपके लिए डिफिकल्ट होंगे, इसलिए मैंने आपके लिए ना शॉर्ट शॉर्ट समरी बनाई है, कुछ नोट्स तैयार किए हैं, उन नोट्स के बेसिस पे आप समझेंगे ना तो आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। पहला ग्राउंड सर, पहला ग्राउंड लिखा सर हमने एसआर पास्ड बाय कंपनी। और पहला ग्राउंड पढ़ते ही मेरे को उम्मीद है कि बहुत ही बच्चों के दिमाग में डाउट आ गया होगा। पहले ये बताओ किन किन बच्चों के दिमाग में डाउट आया, क्योंकि डाउट आना बनता है, और अगर डाउट आया तो क्या डाउट आया पहले ये बताओ। इस पॉइंट को पढ़ने के बाद आपके दिमाग में डाउट आना चाहिए, लेकिन वो डाउट है क्या पहले ये बताओ। सर यार आप मजे ले रहे हो, पढ़ा भी रहे हो और बोल रहे हो डाउट भी आना चाहिए। एक डाउट आना बनता है, लेकिन हमको बताइए पहले वो डाउट क्या है। एक डाउट तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सर, क्या है डाउट? डाउट बताइए पहले, क्या डाउट आ रहा है तुम्हारे दिमाग में इस लाइन को पढ़ते ही? कह रहे लिखा है अगर कंपनी ने एसआर पास कर दिया तो ट्रिब्यूनल को कंपनी की वाइंडिंग अप करनी पड़ेगी। बिल्कुल ठीक बात है। अर्पित कहते हैं that company wants to wind up itself. जब ट्रिब्यूनल खुद कर रहा है तो क्यों एनसीएलटी वाइंड अप कर रही है तो सर एसआर क्यों? बिल्कुल सही बात है। SR pass for voluntary liquidation, बिल्कुल सही बात है सिद्धांत की। हाँ, हिमांशु भी बिल्कुल सही कहना है सर, ये तो वॉलेंट्री हो गया।
हाँ, जब ट्रिब्यूनल कर रही है तो कंपनी किस कै, कैसे पास करे एसआर? बिल्कुल सही बात है। देखो तुम्हारे दिमाग में डाउट तो आ गया, देखो मैंने शक पैदा कर दिया। बताओ कैसे से टीचर हो सर, शक को खत्म करो, शक को पैदा थोड़ा करना है। मैं बताता हूँ, देखो प्रॉब्लम समझिएगा। ये इतना कंफ्यूजिंग पॉइंट है सर आपके लिए, लेकिन इसको आप बहुत सिंपल तरीके से समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें एक्चुअल में ना इतनी डिफिकल्टी है नहीं जितनी हम लोग को नजर आ रही है। समझिएगा सर ध्यान से। हम ऐसे बोलते हैं सर अभी हम वॉलेंट्री लिक्विडेशन के बारे में पढ़कर आए ऊपर IBC में सेक्शन 59 में, और हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, जब हम सेक्शन 59 में ऑलरेडी वॉलेंट्री लिक्विडेशन पढ़ चुके हैं तो फिर ये कहां से आ गया यहां पे, ये कैसे यहां पे बीच में आ गया? अब ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको सेक्शन 59 ध्यान हो तो सर यार ऐसे ना किया करो यार, हमारे ऊपर वैसे ही इतना प्रेशर है पढ़ाई करने का, आप ऊपर से बोल रहे हो कि याद है तो। अब ध्यान से सुनना, हम इसको ऐसे बोलते हैं सर सेक्शन 271 का जो क्लॉज ए है ना, चलो मैं इसको लिख भी देता हूं, ये क्लॉज ए है, ये क्लॉज ए बात करता है क्या वॉलेंट्री वाइंडिंग अप की? ये आपके सामने क्वेश्चन है। क्यों, क्यों ऐसा शक ही क्यों हो रहा है सर? क्योंकि यहां पे लिखा है कि एसआर पास कर दे अगर कंपनी तो वाइंडिंग अप हो जाती है। तो कह रहे हैं सर क्या ये दोनों सेम है? तो हम बोलते हैं नो सर, ये दोनों सेम नहीं है, ये दोनों सेम नहीं है, दोनों में फर्क है। क्या फर्क है सर? ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए ऐसे कि मैं ऐसे बोलता हूं कि एक, एक कंपनी है सर, जिस कंपनी का नाम है फ्रस्ट्रेटेड लिमिटेड। फ्रस्ट्रेट हो चुकी है सर ये कंपनी, इस कंपनी का नाम है फ्रस्ट्रेटेड लिमिटेड। और ये फ्रस्ट्रेटेड लिमिटेड क्या करती है, अपनी कंपनी में एक एसआर पास करती है। क्या पास करती है? एसआर, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करती है। और स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके वो पिटीशन फाइल करती है सर, पिटीशन फाइल करती है सेक्शन 271 क्लॉज ए में ट्रिब्यूनल के पास। किसके पास फाइल करती है? ट्रिब्यूनल के पास। बिल्कुल ठीक बात है। अब मेरा क्वेश्चन बहुत ध्यान से सुनिएगा सर, जब हमने ट्रिब्यूनल के पास ये पर्टिकुलर एप्लीकेशन फाइल की तो ट्रिब्यूनल क्या मेरी एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर ही लेगा या वो मना भी कर सकता है? जवाब दो जरा। क्या वो यहां पे इसको डिसमिस कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है सर, बिल्कुल डिसमिस कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। क्योंकि यहां पे तो हम ऐसे पढ़कर आए थे कि सर ये तो ट्रिब्यूनल की डिस्क्रिशन है कि वो आपकी एप्लीकेशन पिटीशन को एक्सेप्ट भी करता है या नहीं करता। कह रहे सर लेकिन जब हम वॉलेंट्री लिक्विडेशन पढ़कर आए थे ना ऊपर, जब हम वॉलेंट्री लिक्विडेशन पढ़कर आए थे सेक्शन 59 में, जब हम सेक्शन 59 में वॉलेंट्री लिक्विडेशन पढ़कर आए थे तो वहां हम लोगों ने पढ़ा था जनरल मीटिंग होगी, या तो ओआर पास होगा या एसआर पास होगा। अगर आपको याद हो ओआर एसआर की हम शर्तें पढ़कर आए थे। यहाँ पे फिर हम लोगों ने ऐसे बोला था कि ये वॉलेंट्री लिक्विडेशन है और वॉलेंट्री लिक्विडेशन में हम किसी रिजोल्यूशन प्रोफेशनल को भी अपॉइंट करते हैं। ऐसा पढ़कर आए थे कि नहीं पढ़कर आए थे? हाँ सब पढ़कर तो आए थे।
बिल्कुल पढ़कर आए थे। हाँ, लेकिन जब हम ये वॉलेंट्री लिक्विडेशन की बात करते थे ना, तो यहाँ पे हम ऐसे बोलते थे जो डायरेक्टर्स होते हैं वो डिक्लेरेशन देते हैं, डायरेक्टर्स की डिक्लेरेशन के बाद, आ, मीटिंग होती है, जनरल मीटिंग होती है, फिर जनरल मीटिंग में ओ आर एस आर होने के पास टू थर्ड ऑफ क्रेडिटर्स की मीटिंग होती थी, उनकी अप्रूवल चाहिए होती थी। हाँ, ये सब पढ़कर आए थे हम सर। वहाँ पे ऐसा कहीं नहीं था कि हमको किसी से अप्रूवल ले, आ, कि कोई मना कर देगा हमको। वहाँ पे तो हम लोगों ने बोला था हम लोग को ट्रिब्यूनल के पास जाने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे लेकिन हमको ट्रिब्यूनल के पास जाने की जरूरत है, और यहाँ पर ट्रिब्यूनल जब अप्रूवल देगा तो ही वाइंडिंग अप होगी, अगर ट्रिब्यूनल ने मना कर दिया तो फिर हमारी वाइंडिंग अप नहीं होने वाली। तो इसका मतलब क्या मैं बोल दूँ कि एक कंपनी अगर खुद लिक्विडेट होना चाहती है तो उसके पास दो रास्ते हैं, वो IBC में भी जा सकती है, वो वाइंडिंग अप में भी जा सकती है कंपनीज एक्ट में। अगर IBC में गई तो उसका खुद का डिस्क्रिप्शन है, लेकिन अगर winding up under companies act में आ गई तो ट्रिब्यूनल के ऑर्डर पर डिपेंडेंट हो जाएगी। क्या बात समझ में आ रही है? अब सौरभ हमारे पास ऑप्शन आ गया ना। अब मैं आपको एक और रीजन देता हूँ कि ऑप्शन क्यों दिया, मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से समझिएगा। वॉलेंट्री लिक्विडेशन में हम पढ़कर आए थे सर कि वहाँ पे हम बोलकर आए थे हमारी एसेट्स इतनी हैं कि हमारी लायबिलिटीज को पे ऑफ किया जा सकता है, हम अपना बिजनेस बंद करना चाहते हैं। यहाँ पर हम आके कह रहे हैं हो सकता है कि कंपनी बहुत टाइम से लॉसेस में चल रही है, जिसकी वजह से अब कंपनी को लग रहा है कि हमारा बिजनेस बंद ही हो जाए तो ज्यादा अच्छी बात है, क्योंकि वो रिकवरी होने के चांसेस ही नहीं है। क्या हम ट्रिब्यूनल के पास पिटीशन डालें? यस सर। क्या बात समझ में आ रही है? ओ माय गॉड सर, बोलो। अच्छा, यहाँ पे जब ट्रिब्यूनल के पास हम एप्लीकेशन लेकर आएँगे, मान लो ट्रिब्यूनल ने हमारी एप्लीकेशन एडमिट कर ली, तो एडमिट करते ही क्या आरपीएम खुद अपॉइंट करेंगे या ट्रिब्यूनल करेगा? और ट्रिब्यूनल करेगा तो उसको नाम क्या देंगे? लिक्विडेटर। क्या नाम देंगे? लिक्विडेटर। बोलो, क्या बात समझ में आ रही है? ओ वाह सर, क्या जबरदस्त एनालिसिस हो गई। कोई दिक्कत लगी हो तो प्लीज बताइए। तो इसका मतलब क्या मैं बोल दूँ कि कंपनी खुद भी ट्रिब्यूनल के पास जा सकती है और ट्रिब्यूनल से बोल सकती है कि हमने अपनी कंपनी में स्पेशल रेजोल्यूशन पास कर लिया है और हमारी कंपनी को क्या कर दीजिए, वाइंड अप कर दीजिए। यस और नो? तो पहला पॉइंट तो क्लियर है, एसआर पास कर दिया किसने? कंपनी ने, और कंपनी खुद ट्रिब्यूनल से कह रही है मेरी कंपनी को क्या कर दो, वाइंड अप कर दो। ठीक बात। फिर हम, फिर हमारे पास दूसरा पॉइंट आया सर, हम लोग ऐसे बोले, हम लोग पढ़ रहे हैं 271 और उसका क्लॉज बी, क्लॉज बी, और क्लॉज बी हमसे कहता है, ध्यान से समझिएगा ऐसे, company has acted, company has acted against the interest of, company has acted against the interest of. Uh, uh, Saurabh हमसे एक क्वेश्चन पूछते हैं सर, सीआईआरपी क्यों नहीं किया अंडर सेक्शन 10? सीआईआरपी में एक बहुत बड़ी शर्त थी डिफॉल्ट हुआ हो, अगर डिफॉल्ट नहीं हुआ होगा तो आप वहाँ पे एप्लीकेशन नहीं लगा सकते थे, आपको ध्यान रखना होगा ये चीज।
हाँ, अगर हम मान लीजिए कंपनीज एक्ट में वाइंडिंग अप की पिटीशन लगाते हैं और वो हमारी ट्रिब्यूनल रिजेक्ट करती है तो क्या हम IBC के प्रोविजन का इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आइए, तो लिखा company has acted against the interest of, पहले नंबर पे मान लीजिए हमने ऐसे लिखा sovereignty and integrity of India. ये जितने मैं पॉइंट लिखवा रहा हूं ना आपको, ये प्लीज कोशिश करिएगा कि याद होने चाहिए। Friendly relations with foreign states, security of the state, decency, morality या पब्लिक ऑर्डर। अब इनमें क्या-क्या है मैं आपको थोड़ा-थोड़ा करके समझाता हूं, समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। हम ऐसे बोल रहे हैं कि सॉवरेनिटी इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया का मतलब होता है कि भारत की अखंडता को खत्म करना चाहते हैं। अखंडता का मतलब यहाँ पे ये हो जाता है कि सर ये ना भारत के टुकड़े करना चाहते हैं। एक ऐसी कंपनी जो कुछ ऐसा कर रही है जिसकी वजह से ऐसा महसूस हो रहा है, ऐसा लग रहा है, ऐसे एविडेंसेस मिल रहे हैं कि ये पर्टिकुलर कंपनी या इस पर्टिकुलर कंपनी की एक्टिविटीज कुछ इस तरीके की हैं जो भारत के टुकड़े करना चाहती है, भारत का विभाजन करना चाहती है, हिंदी में अगर हम लोग बोलें तो हम ऐसे बोलते हैं कि सर बहुत बार आपने ऐसा सुना होगा कि बहुत सारे पॉलिटिशियंस होते हैं और जब वो रैली वगैरह निकालते हैं तो बहुत भड़काऊ तरीके के भाष-, भाषण देते हैं, जिसको हम लोग हेट स्पीच का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? Hate speech. जैसे हम लोग ऐसे बोलते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसी ऐसी स्पीचेस देते हैं जिससे दंगे भड़क सकते हैं, लोगों का ब्रेन वॉश करने की कोशिश की जाती है, कम्युनिटी राइट्स किए जाते हैं, लाइक दंगे फसाद करवाए जाते हैं, अ, धर्म के बेसिस पे हिंदू मुस्लिम के बीच में लड़ाइयाँ कराई जाती हैं, कम्युनिटी कम्युनिटी के बीच में लड़ाइयाँ हो रही हैं, जैसे, अ, लोअर कास्ट अपर कास्ट के बीच में भी दंगे भड़क रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आपकी कंपनी की तरफ से, अब वैसे तो सर बोला जाता है कि पॉलिटिशियन ऐसे करते हैं तो ये तो कोई इंडिविजुअली कर सकता है, कंपनी इसमें क्या करेगी? तो हम ऐसे बोलते हैं कि मान लीजिए कि कोई कंपनी है और उसने अपनी वेबसाइट पर, या वो कंपनी अपनी वेबसाइट पर बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश करती है, जो आर्टिकल्स में ऐसी ऐसी बातें लिखती है जिसकी वजह से लोगों का दिमाग फिर जाता है। हेट स्पीचेस जरूरी थोड़ी ना है कि हमेशा वोकल टर्म्स में ही हो, लिखित टर्म्स में भी तो हो सकती हैं। वो लोगों को भड़काने की कोशिश करते हैं अपने आर्टिकल्स के थ्रू। वो कंपनी अपनी मैगजीन्स निकालती है और उस मैगजीन्स में ऐसी हेट स्पीचेस दी होती हैं, क्वाइट पॉसिबल। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आपकी कंपनी ऐसा कुछ कर रही है तो इन that situation हम आपकी कंपनी को वाइंड अप कर सकते हैं और ट्रिब्यूनल आपकी कंपनी को क्या कर सकती है, वाइंड अप कर सकती है। या हम ऐसे बोलते हैं कि आप फॉरेन कंट्रीज के साथ जो हमारे रिलेशन है उनको बिगाड़ना चाहते हैं, जैसे आप मनी लॉन्ड्रिंग की एक्टिविटीज कर रहे हैं, फॉरेन कंट्रीज में शेल कंपनीज बना रहे हैं, फॉरेन कंट्रीज से जो मनी लॉन्ड्रिंग की एक्टिविटीज़ हैं उनको प्रमोट कर रहे हैं, स्मगलिंग कर रहे हैं, इलीगल ट्रांजेक्शन्स कर रहे हैं फॉरेन कंट्रीज़ के साथ, ऐसे सिचुएशन में भी हम आपकी कंपनी को क्या कर सकते हैं, वाइंड अप कर सकते हैं। फिर हम ऐसे कहते हैं जैसे मान लीजिए आप अपनी एक आपकी कंपनी है और आपकी कंपनी ना पोर्नोग्राफी को प्रमोट कर रही है। बहुत सारी हम लोग ऐसे देखते हैं कि आज प्रेजेंट टाइम पे बहुत बार ऐसी न्यूज़ आती हैं जिसमें हम लोग ऐसे बोलते हैं कि जो हमारे इंडिया में ना, हमारे इंडिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हमारे इंडिया में जो सेक्स एजुकेशन है वो बहुत अच्छे लेवल पे नहीं दी जाती। आज भी हमारे इंडिया में सेक्स एजुकेशन को एक टैबू का नाम दिया जाता है, लोग इसकी इसकी बात करने में भी शर्माते हैं। लेकिन हम ऐसे बोलते हैं कि जो सेक्स एजुकेशन है वो एक Student को, एक हम ऐसे बोलते हैं कि यूथ को मिलनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो उसको ना मिले तो इन that situation उसके बहुत सारे लॉन्ग टर्म कंसिक्वेंसेस फेस करने को मिल सकते हैं। जैसे आज ही प्रेजेंट टाइम पे दो तीन दिन पहले एक न्यूज़ आई थी कि शायद महाराष्ट्र में या पता नहीं कहाँ पे या छत्तीसगढ़ में शायद, कि एक लड़का था और वो लड़का लाइक थर्टी ईयर्स का था और उसकी छोटी सिस्टर थी तेरह चौदह साल की, और जो छोटी सिस्टर थी तो उसको पीरियड्स हुए, तो पीरियड्स के टाइम पे ब्लड स्टेन्स होते हैं, तो उसको ऐसा लगा कि पता नहीं उसकी बहन ने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से उसको ब्लीडिंग हो रही है, और इस वजह से उसने उसकी जान ले ली। तो इसका मतलब ये हो गया कि लैक ऑफ सेक्स एजुकेशन अपने आप में एक बहुत बड़ा सीरियस थ्रेट है। लेकिन सर आज प्रेजेंट टाइम पे लोग उसकी बात नहीं करते, जिसकी वजह से ये जो पॉर्न वेबसाइट्स वगैरह होती हैं या पोर्नोग्राफी होती है ये बहुत प्रमोट होती है। और इन रीजंस की वजह से अगर आपकी कोई वेबसाइट है, अगर आपकी कोई कंपनी है और उस कंपनी में कुछ ऐसी मैगजीन्स हैं जो ये सब चीज़ें प्रमोट कर रही हैं, तो in that situation like pornography वगैरह प्रमोट कर रही हैं, तो उन पर्टिकुलर कंपनीज को भी हम क्या कर सकते हैं, टोटली बंद कर सकते हैं, वाइंड अप कर सकते हैं by the act of tribunal. तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये जो चीज़ें हैं ना, ये चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं जो एक्चुअल में हमारी सोसाइटी में ना लोगों को गलत राह पे ले जाती है। गलत राह का मतलब ऐसा राह होता है जहां पे ऐसी चीज़ें करवाई जा रही हैं जो सोशली एक्सेप्टेबल नहीं है, और ऐसी अगर कोई भी एक्टिविटी आपकी कंपनी करती है तो इन that situation हम आपकी कंपनी को क्या कर सकते हैं, वाइंड अप कर सकते हैं। और आपकी कंपनी वाइंड अप कौन कर रहा है, हम खुद कर रहे हैं या ट्रिब्यूनल कर रही है? क्योंकि ट्रिब्यूनल कर रही है ऐसा, क्योंकि आप इन एक्टिविटीज में कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। क्या बात समझ में आती है? That 30 year old guy should not be sent back to school. That particular person is required to go to jail, and jail हो भी गई है उसको, तो बिल्कुल ठीक है, कोई गलत बात नहीं हुई है उसमें। अच्छा, फिर हम ऐसे बोलते हैं सर, ध्यान से समझिएगा, जब हम कभी फैमा पढ़ेंगे, अगर कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो बोथ ग्रुप्स कर रहे होंगे, तो फैमा में आप लोगों ने करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन्स पढ़ी होंगी, और करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन्स में भी हम ऐसे कहते हैं कि फॉरेन कंट्री में अगर आप फॉरेन कंट्री, हमारी इंडियन गवर्नमेंट जो है वो बहुत सारी फॉरेन मैगजीन्स को, बहुत सारी फॉरेन बुक्स को बैन कर देती है, जिनमें एज सच ऐसा कोई कंटेंट दिया होता है जो पोर्नोग्राफी से रिलेटेड हो। तो बहुत सारी प्रिस्क्राइब मैगजीन्स होती हैं, कुछ ऐसे न्यूज़, कुछ ऐसे आर्टिकल्स होते हैं जिनको हमारे इंडिया गवर्नमेंट क्या कर देती है, बैन कर देती है। वो उनका मेन रीज़न यही होता है। बिल्कुल ठीक बात है। तो ये जो क्लॉज बी है ना, ये आपके लिए याद करना बहुत ज़रूरी है।
ये कुछ ऐसे टर्म्स हैं जो आपके आंसर में एटलीस्ट लिखे होने चाहिए। अगर ये नहीं लिखे होंगे तो इन दैट सिचुएशन एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, आपको शायद पूरे मार्क्स ना मिले। बिल्कुल ठीक बात है। आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़े तो हमारे सामने सर यही सेक्शन 271 का क्लॉज सी आता है। पाँच क्लॉजेस है सर, पाँच ग्राउंड्स हैं जिनमें दो ग्राउंड्स हम लोगों ने कर लिए। पहले नंबर पे हम लोगों ने बोल दिया एसआर पास होना चाहिए, दूसरे नंबर पे हम लोगों ने बोल दिया जो कंपनी है वो कोई ऐसा काम कर रही है जो इंडिया की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी के अगेंस्ट है, या किसी फॉरेन स्टेट के साथ फ्रेंडली रिलेशंस बिगड़ सकते हैं हमारे, या बोलते डिसेंसी नहीं है, मोरालिटी नहीं है, मोरालिटी के अगेंस्ट है, पब्लिक ऑर्डर के अगेंस्ट है, या इंडिया की सिक्योरिटी के अगेंस्ट है। तो या जैसे मान लीजिए कोई कंपनी है और वो कंपनी क्या करती है, defence related confidential information terrorist के साथ शेयर करती है, तो इससे तो सर हमारी कंपनी को, हमारी इंडिया को बहुत बड़ा थ्रेट हो सकता है। तो ऐसी कंपनीज को फिर हम क्या कर देते हैं, वाइंड अप कर देते हैं। बिल्कुल ठीक बात है। देन आया क्लॉज सी। क्लॉज सी क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। लिखते हैं sir, affairs of the company conducted fraudulently, affairs of the company conducted fraudulently, या फिर हम ऐसे बोले purpose of formation of company is fraudulent transaction और अनलॉफुल ट्रांजैक्शन। सर देखिए, जैसे ऐसे होता है, हम लोगों ने पढ़ा है कि जब हम कंपनी को इनकॉर्पोरेट करते हैं तो हम अपने एमओए में ऑब्जेक्ट क्लॉज देते हैं, और हम अपने एमओए में जब ऑब्जेक्ट क्लॉज देते हैं ना तो उस ऑब्जेक्ट क्लॉज में बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स लिखते हैं। अब हम ऐसे बोलते हैं कि सर हमारा एमओए और एमओए में हमने बहुत सारे ऑब्जेक्ट क्लॉज में ऑब्जेक्ट्स लिखे। हो सकता है ऐसे कि जब हमने कंपनी को इनकॉर्पोरेट कराया उसमें बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स लिखे, जिसमें से एक दो ऑब्जेक्ट्स ऐसे थे जो अनलॉफुल थे, बट आरओसी ने उस टाइम ध्यान नहीं दिया और कंपनी को इनकॉर्पोरेट कर दिया। बाद में पता लग रहा है कि वो कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो अनलॉफुल हैं। क्या अब हम उन अनलॉफुल ऑब्जेक्ट्स की वजह से कंपनी को वाइंड अप कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अब ऐसी सिचुएशन में होता क्या है, कभी-कभी कंपनी क्या करती है, अपनी ट्रांजेक्शन्स ना फ्रॉडुलेंट मैनर में करती है, अपने बिजनेस को फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश करती है। अगर एज सच कभी भी पाया गया तो in that situation there is a great possibility कि हम आपकी कंपनी को क्या कर दें, वाइंड अप कर दें। फिर हम ऐसे भी बोलते हैं, जैसे एक, एक पॉइंट में और आपको लिखवा देता हूं इसी में, हम लोग ऐसे बोलते हैं sir, persons concerned in formation or management of company have been guilty of Fraud, misconduct, misfeasance. Misfeasance का मतलब होता है गलत इस्तेमाल करना, जिन चीजों का सही यूज करना चाहिए था वो सही यूज ना कर करके गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन ऐसा है जो और कंपनी को बनाते समय फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए कंपनी को बना रहा था, या कोई पर्टिकुलर पर्सन ऐसा है जो इस कंपनी को फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए बना रहा था, तो ऐसा उस कंपनी को हम क्या कर सकते हैं, वाइंड अप कर सकते हैं। क्यों नहीं हुआ था? बिल्कुल हुआ था, बिल्कुल हुआ था लक्ष्मी, हम लोगों ने किया था। चलिए इसके बाद हमारे पास आता है सर सेक्शन 271 का क्लॉज नंबर डी, और ये बहुत सिंपल सा है, अब ध्यान से रखिएगा यहाँ पे जरा। नॉन फाइलिंग ऑफ, दो ही पॉइंट हमारे बड़े थे, क्लॉज बी और एक क्लॉज सी। क्लॉज डी और क्लॉज ई बहुत छोटे छोटे से हैं। अगर कंपनी ने फाइलिंग नहीं की किस चीज की, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की या फिर एनुअल रिटर्न्स की, इसकी फाइलिंग नहीं की सर, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, चलिए मैं पूरा लिख देता हूं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की या फिर एनुअल रिटर्न्स की, कब, for preceding five consecutive, five consecutive financial years. अब यहां पे फोकस करने वाली बात क्या है सर, वो फोकस करने वाली बात यह है, और दूसरी फोकस करने वाली बात यह है पांच साल। अगर आपकी कंपनी ने फाइलिंग नहीं की है किन किन चीजों की, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की या एनुअल रिटर्न्स की पिछले पांच सालों में, और लगातार पांच सालों तक, ध्यान रखिएगा। इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो शायद आप लोगों ने डायरेक्टर्स पढ़ा होगा कंपनी लॉ में, वहां पे सेक्शन 164 पढ़ा होगा डिस्क्वालिफिकेशन, वहां पे ये टाइम पीरियड थ्री इयर्स दिया होता था। अगर हम बात करें, हम लोग पढ़कर आए थे स्ट्राइक ऑफ की बात, डॉर्मेंट की बात, वहां पे दो साल का टाइम पीरियड दिया होता था। तो ऐसी सिचुएशन में हम लोग को यहाँ पर ईयर ध्यान रखना है कि यहाँ पे पांच साल का टाइम है सर, पांच साल का टाइम है सर एनुअल रिटर्न और फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लेके। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट या एनुअल रिटर्न दोनों फाइल नहीं किया है, दोनों में से कोई एक भी नहीं किया तो भी यहाँ पे फॉल कर जाओगे, दोनों में से कोई एक भी नहीं किया तो भी फॉल कर जाओगे, क्योंकि बीच में एंड नहीं लिखा और लिखा है। ठीक सर। और लास्ट इसके बाद हमारे पास एक पॉइंट आता है सर, सेक्शन 271 का क्लॉज ई, जो हमको बहुत सिंपल सी बात कहता है, और वो बहुत सिंपल सी तो है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। कहते हैं winding up is just and equitable. Just and equitable का मतलब क्या है कि अगर ट्रिब्यूनल को लगता है कि इसके अलावा कोई और ग्राउंड, रीजनेबल ग्राउंड ट्रिब्यूनल को महसूस होता है, तो उस बेसिस पे भी हम कंपनी को वाइंड अप कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा ये जस्ट एंड इक्विटेबल कब होते हैं, जब हम बोलते हैं नो ऑल्टरनेट रेमेडी। अगर ट्रिब्यूनल के पास कोई और रेमेडी नहीं बची तो हम कह सकते हैं कि वो लास्ट रिजॉर्ट कंपनी को वाइंड अप का कर सकता है। या दूसरे नंबर पे हम लोगों ने बोला कि जो पेटिशनर है, is not acting unreasonably, या फिर हम ऐसे बोलते हैं कि जो पेटिशनर ने पिटीशन लगाई है उसमें कोई ऐसा जेन्युइन रीजन है जिसको हम लोग कंसिडर करके शायद कंपनी को वाइंड अप कर सकते हैं। अगर मैं बोलूं तो, आ, लक्ष्मी, आपने नोटबुक में पॉइंट ए और बी इसलिए लिखा होगा क्योंकि शायद बाकी तीनों पॉइंट हम लोगों ने बुक से कर लिए होंगे, इस रीजन की वजह से आपने नोट्स में नहीं लिखा होगा, बट मैंने अभी आपको सारे पॉइंट्स लिखवा दिए। ठीक बात है। अब चलिए मैं आपको एक बार बुक से दिखा देता हूँ सर। बुक में देखिए हमारे पास, अगर मैं बोलूँ पेज नंबर क्या खोलेंगे आप, तो आप आएंगे सर बिल्कुल आखिरी में आएंगे सर, और आपके सामने आएगा, हाँ वाइंडिंग अप। पेज नंबर खोलेंगे आप मॉड्यूल में फोर एटी, 487, और 487 में आपके पास देखिए लिखा हुआ है object and scope of the law, फिर लिखा मीनिंग ऑफ वाइंडिंग अप। मिल रहा है आप लोगों को सर? एक बार खोलेंगे फटाफट से जरा। और यहाँ पे देखिए वाइंडिंग अप के बारे में लिखा है, वाइंडिंग अप के बाद वाइंडिंग अप डिसोल्यूशन के बीच में डिफरेंस लिखा है, वाइंडिंग अप बाय ट्रिब्यूनल लिखा है अंडर कंपनीज एक्ट। और हम लोग ये ऊपर वाली देखो जो डिफरेंस है इसको अभी हम लोग जरा पेंडिंग रखते हैं, 5 मिनट रुक के पढ़ेंगे, इसको अभी हम नहीं डिस्कस कर रहे हैं। और ऊपर अगर हम लोग बात करें तो ऊपर वाली बहुत सारी बातें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। देखिए जैसे ऐसे लिखा हुआ है सर, वाइंडिंग अप के बारे में अगर मैं बोलूँ तो वाइंडिंग अप के बारे में देखिए लिखा है winding up means winding up under Companies Act 2013 और लिक्विडेशन अंडर IBC 2016 as applicable. जो डेफिनेशन हम लोग भी कॉपी में लिख कर आए हैं, सेक्शन 2 क्लॉज 94 ए ऑफ the companies act ये कहता है। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, इसमें ऐसा कुछ भी अलग से नहीं लिखा हुआ, बिल्कुल ठीक बात है। फिर हम लोग नीचे आए सर और हम लोगों ने बोला देखो ध्यान से क्या लिखा है, वॉलेंट्री वाइंडिंग अप पे क्या लिखा लिखा sir provisions relating to winding up in the Companies Act, that is section 304 to 323 have been omitted by IBC 2016 and therefore उसका नतीजा ये निकला कि voluntary liquidation is now dealt with under section 59 of IBC। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो देखो हम लोगों ने सारी बातें जो डिस्कस की हैं वही हम लोगों ने कॉपी में लिखी भी हैं और एक्चुअल में हम लोग को समझ में भी आ गया है सर कि एक्चुअल में क्या मेन इंटेंशन है सर। बिल्कुल ठीक बात है। फिर नीचे आए सर, ध्यान से देखिए क्या लिखा, लिखा winding up by the tribunal under Companies Act, और बीच में कौन सा आ गया सेक्शन 271, और section 271 of the Companies Act provides grounds for winding up the company by NCLT। और एनसीएलटी यहाँ पे क्यों लिखा है, क्योंकि हमने लॉ में लिखा है ट्रिब्यूनल, बिल्कुल ठीक बात है। और यहाँ पे आया sir according to section 271 a company may be wound up by NCLT on a petition in the following cases. और नीचे फॉलोइंग केसेस में हमारे पास 5 केसेस दिए हैं, ए बी सी डी ई, और ये A B C D E जो भी लिखा है हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अभी देखिए क्या लिखा है, if the company has by special resolution अगर कंपनी ने स्पेशल रेजोल्यूशन के चलते resolved that the company be wound up by the tribunal, तो हम ऑलरेडी पहला पॉइंट डिस्कस कर चुके हैं। दूसरे number, if the company has acted against the interest of the sovereignty and integrity of India, security of the state, friendly relation with foreign state, public order, decency, morality. देखिए सारे पॉइंट हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। फिर उसके बाद देखिए क्लॉज डी में पहले क्या लिखा, क्लॉज डी में लिखा sir if the company has made a default in filing with the registrar its financial statement और annual return for immediately preceding 5 consecutive financial years. Last में आए तो लिखा था if the tribunal is of the opinion that it is just and equitable that the company should be wound up. और क्लॉज सी में हम लोग फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी की बात करके आए तो देखिए लिखा if on an application made by registrar or any other person authorized by central government by notification, the tribunal is of the opinion that the affairs of the company have been conducted in a fraudulent manner or the company has formed for fraudulent and unlawful purpose or the person concerned in the formation or management have been guilty of fraud, misfeasance or misconduct. तो हम लोगों ने बोला ये एक प्रॉपर ग्राउंड है कंपनी के वाउंड अप होने का, और हम लोगों ने ये सारी बातें क्रक्स में शॉर्ट में अपनी नोट्स में लिख भी ली है। क्या बताइए कोई दिक्कत लगी आपको? कोई भी दिक्कत लगी हो तो प्लीज बताइए। चैन से सोना है तो जाग जाइए, फटाफट से देखिए, पढ़िए और बताइए। बोलो भाई, इजी हो गया सर अब हमारे लिए? हाँ सर, थोड़ा सा इजी तो हो गया, अब इतना डिफिकल्ट तो नहीं लग रहा हमको। लग रहा हो कोनो कोई दिक्कत लगती हो तो बताइए प्लीज। इजी है ना? कोई भी दिक्कत लगे तो please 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 बताइए। अब अगले, इसके बाद हमारे सर पास सर एक अगला टॉपिक और आता है, और वो अगला टॉपिक हमारे सिलेबस में एज सच बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं है, तो हम लोग को मेन पॉइंट ही यहाँ पे प्रिपेयर करने हैं। और हम लोग ऐसे बोलते हैं सर कि अगला सेक्शन हमारे पास आता है 272, और सेक्शन 272 हमसे ये कहता है petition by whom, petition by whom. Section 272 कहता है पिटीशन किसके द्वारा लगाई जाएगी, बाय हुम। तो हम लोगों ने बोला सर यहाँ पे पिटीशन कौन लगा सकता है, पहले नंबर पे कंपनी खुद ही लगा सकती है सर। क्यों? कंपनी एसआर पास करे और पहले नंबर पॉइंट पे पिटीशन लगा दे। क्लियर है बात? हाँ सर। दूसरे नंबर पे बोला हमने any contributory और कॉन्ट्रीब्यूटरीज। अब देखो वैसे हम लोग इस पर डिस्कशन तो बहुत ज्यादा डिटेल में कर सकते हैं, लेकिन इतना जरूरत नहीं है, बट मैं अभी आपको ये बोल देता हूं कि कॉन्ट्रीब्यूटरी का मतलब एक ऐसा पर्सन जिसने कंपनी में शेयर्स लिए हुए हैं। हम ऐसे भी बोल देते हैं कॉन्ट्रीब्यूटरी एक ऐसा पर्सन है जिसके ऊपर जिम्मेवारी है कि वाइंडिंग अप के टाइम पर अगर उसने अपने शेयर्स पे सारे पैसे नहीं दिए हैं तो उसको देने पड़ेंगे। हम ऐसे बोल देते हैं कि मान लीजिए जैसे मैं एक कंपनी का शेयर होल्डर हूं और हमारी कंपनी में हमारे पास, मेरे पास जो शेयर्स हैं वो दस रुपए का शेयर है, लेकिन मैंने अभी तक कंपनी को छह रुपए दिए हैं। क्या अगर आज कंपनी की वाइंडिंग अप होती है तो मेरे से चार रुपए मांगे जाएंगे? यस सर। जब मैं चार रुपए दूंगा तो I will be called as contributory. बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। फिर इसके बाद हमारे पास द कंपनी आ गया, दूसरे नंबर पे कॉन्ट्रीब्यूटरी आ गया, थर्ड नंबर पे हम लोगों ने बोल दिया द रजिस्ट्रार, आरओसी यहां पर एप्लीकेशन दे सकता है। ये मैं आपको थोड़ा सा डिस्कस करता हूं, इसको मैं थोड़ा सा, थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूं तो आपके लिए थोड़ा सा इजी हो जाएगा। या फिर हम लोगों ने लिख दिया पर्सन ऑथराइज्ड बाय सीजी, कोई ऐसा पर्सन जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑथराइज किया, या लास्ट में हम लोगों ने बोल दिया सेंट्रल गवर्नमेंट खुद या स्टेट गवर्नमेंट खुद भी पिटीशन लगा सकती है। हाँ, पास प्रमोटर्स भी यहाँ पे सौरभ काउंट होते हैं। असल में जब हम कॉन्ट्रीब्यूटरीज की डेफिनेशन मीनिंग पढ़ते हैं ना तो सर हमको आगे जाना पड़ता है, और आगे जाते हैं तो वहां पे कॉन्ट्रीब्यूटरीज पूरा डिटेल में एक्सप्लेन है, लेकिन हमारे सिलेबस में वो है नहीं, तो हम लोग को इतना टाइम लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे तो हम ऐसे भी बोलते हैं, जैसे मान लीजिए कि मैं एक कंपनी का शेयर होल्डर था और अभी मैंने कंपनी छोड़ दी, मैंने अपने शेयर्स किसी दूसरे के नाम पे ट्रांसफर कर दिए, लेकिन जो मैंने शेयर्स ट्रांसफर किए ना वो पार्टली पेड अप थे, तो क्या मेरे कंपनी छोड़ने के बाद भी मेरी जिम्मेवारी होगी अगर बीच में कंपनी की वाइंडिंग अप हो जाती है? तो कहते हैं ये सर बारह महीनों तक मैं लाइबल रहूंगा। तो वो सारी चीजें हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन अभी हमको नहीं पढ़ना, वो फाइनल में पढ़िएगा आप, ठीक है। फाइनल में जब हम लोग एथिक्स वगैरह पढ़ रहे होंगे तो मैं फिर से आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, हम लोगों ने बोला सर रजिस्ट्रार क्यों लगाता है पिटीशन? तो रजिस्ट्रार ध्यान रखिएगा, ground number two, ground number three, ground number four, ground number five, इन चार पे तो लगा सकता है, ग्राउंड नंबर वन पे नहीं लगाएगा। क्यों? ग्राउंड नंबर वन में तो लिखा था ना कि कंपनी खुद एसआर पास करके पिटीशन लगा रही है। रजिस्ट्रार तो ग्राउंड नंबर टू, थ्री, फोर, फाइव इनमें से लगा सकता है, लेकिन ग्राउंड नंबर वन पे नहीं लगा सकते। तो बहुत ऑब्वियस सी बात है, बहुत नॉर्मल सी बात है। हाँ, एसआर पास करेगी तो कंपनी खुद करेगी ना, तो कंपनी खुद करेगी तो एसआर पास करके करेगी, अदरवाइज तो कोई दिक्कत है ही नहीं। बोलो क्या बात समझ में आती है? और यही आपकी बुक्स में भी लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, for commencing proceedings under section 271। अगर 271 सेक्शन की प्रोसीडिंग कार्यवाही को स्टार्ट करना है, a petition is to be made to the tribunal, आपको एक पिटीशन देनी होगी ट्रिब्यूनल को, and according to section 272 this petition may be made by any of the following person, जिसमें लिखा the company, any contributory or contributories, the registrar, any person authorized by the central government, and in case falling under clause B of section 271 by the central government or state government. और section 271 clause B क्या था? ये बात था वही public order, Decency, morality, sovereignty and integrity, security, friendly relations. Oh my God. बोलो भाई, कोई दिक्कत? हमारा हो गया सेक्शन 271, हो गया हमारा 272। कोई दिक्कत लगी हो तो बताइए, किसी प्रकार का कोई इशू हो तो बताइए। तो सर समझ लीजिए बस लगभग लगभग वाइंडिंग अप का मेन प्रोविजन तो आपके ऊपर खत्म हो ही गया। अच्छा, यहाँ पे ऐसे बोला गया सर, आगे देखते हैं सर, छोटी छोटी बातें खत्म करते हैं फिर उसके बाद निपटाते हैं। कह रहे लिखा है any petition filed under this section, like section 271 में जब भी आप कोई भी पिटीशन फाइल करेंगे, apart from that filed by the registrar himself, अगर वो पिटीशन रजिस्ट्रार ने खुद फाइल की है तो अलग बात है, अदरवाइज ये प्रोविजन फॉलो किया जाएगा। कह रहे हैं अगर आप कोई पिटीशन फाइल करते हैं सेक्शन 271 में अदर देन द पिटीशन जो रजिस्ट्रार ने फाइल की है, then it shall be served on the registrar and the registrar shall submit his views to the tribunal within 60 days of receipt of such petition. तो इसका मतलब अगर मान लीजिए कि मैं आ, कोई पिटीशन फाइल करना चाहता हूँ एनसीएलटी में कंपनी के वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग, तो पहले मैं रजिस्ट्रार के पास एप्लीकेशन भेजूंगा और रजिस्ट्रार के पास पिटीशन भेजने से होगा क्या कि रजिस्ट्रार अपना व्यू पॉइंट देगा ट्रिब्यूनल को 60 दिनों के अंदर अंदर, और उसके बाद फिर ट्रिब्यूनल डिसाइड करेगी कि वाइंडिंग अप होना है या नहीं होना। एक तरीके से हम ऐसे बोलते थे कि जो ट्रिब्यूनल है वो रजिस्ट्रार से पूछ रही है कि उसका क्या व्यू पॉइंट है इस कंपनी के वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग। स्ट्राइक ऑफ में क्या वाइंडिंग अप होता है? नहीं, स्ट्राइक ऑफ में हम सिर्फ कंपनी का नाम स्ट्राइक ऑफ करते हैं और वो 20 सालों तक वापस से रिकवर हो सकता है। बट यहाँ पे अगर एक बार कंपनी वाइंड अप हो जाती है तो रिकवरी रिकवरी कुछ नहीं हो सकती। हो गया सिद्धांत, 60 दिन वाला हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, ठीक है। फिर नीचे देखिए क्या लिखा है, लिखा on a petition filed under section 272। अब आपने पिटीशन तो फाइल कर दी 272 में, the tribunal may pass any of the following orders within 90 days. कह रहे हैं पिटीशन तो फाइल हो गई, अब ट्रिब्यूनल यहाँ पे 90 दिनों के अंदर आपके लिए जो पिटीशन प्रेजेंट की है उसके 90 दिनों के अंदर कोई भी डिसीजन ले सकती है। नीचे क्या डिसीजन लिखें, लाइक पहले नंबर पे लिखा है डिसमिस इट, आपकी पिटीशन को डिसमिस किया जा सकता है विद और विदाउट कॉस्ट। अगर आपके ऊपर एज सच किसी आपने जो पैसे खर्च किए हैं उसकी हो सकता है रिकवरी हो जाए, शायद रिकवरी ना भी हो। Second number, make any interim order as it thinks fit, या इसके अलावा अगर एनसीएलटी को ऐसा लगता है कि कोई और टेम्परेरीली ऑर्डर पास करना है तो वो कर सकती है। Appoint a provisional liquidator of the company till the making of a winding up order. जब तक फाइनल मेकिंग, जब तक फाइनल वाइंडिंग अप का ऑर्डर नहीं आ जाता तब तक for the time being provisional liquidator appoint किया जा सकता है। Make an order for the winding up of the company with or without cost, कोई एज सच फाइन वगैरह इंपोज करके हो सकता है कि वाइंडिंग अप का ऑर्डर आ जाए। तो पहले नंबर पे पिटीशन डिसमिस हो गई थी, दूसरे चौथे नंबर पे एक्सेप्ट हो गई है। या इसके अलावा लिखा है any other order as it thinks fit, इसके अलावा अगर कोई और ऑर्डर समझ में आता है तो वो कर सकती है।
साठ डेज वाला पॉइंट बहुत सिंपल है दीप्ति, मैंने हम लोगों ने बोला, ऊपर से दान ने भी पूछा, मैंने तुरंत ही एक्सप्लेन किया था कि जैसे मान लीजिए कि कोई भी पर्टिकुलर पर्सन कोई पिटीशन फाइल करता है ट्रिब्यूनल के पास आ, कि हमारी कंपनी वाइंड अप हो जानी चाहिए या ये, ये पर्टिकुलर कंपनी वाइंड अप हो जानी चाहिए, तो इन दैट सिचुएशन रजिस्ट्रार से रिपोर्ट मांगी जाती है और रजिस्ट्रार को साठ दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट प्रेजेंट करनी होती है टू द ट्रिब्यूनल कि उसका क्या व्यू पॉइंट है इस कंपनी के वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग। ठीक है, नहीं सिद्धांत, कंपटीशन एडवोकेसी अलग है। कंपटीशन एडवोकेसी में तो हम ऐसे बोलते हैं कि जब सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट कोई पॉलिसी तैयार कर रही होती है, उस टाइम पर उस ड्राफ्ट पॉलिसी के रिगार्डिंग रिकमेंडेशन मांगती है वो सीसीआई से। बट यहाँ पे कोई पॉलिसी नहीं तैयार हो रही है, यहाँ पे व्यू पॉइंट किस लिए मांगा जा रहा है कि कंपनी को वाइंड अप किया जाए या ना किया जाए। ठीक है, चलिए फिर लिखा था tribunal shall give an opportunity of being heard to the company before appointment of a provisional liquidator. ये बात तो सच है कि वाइंडिंग अप के ऑर्डर से पहले कंपनी को पूरा मौका दिया जाएगा कि कंपनी अपनी बात को प्रेजेंट कर सके, उसको भी पूरा मौका दिया जाएगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वो भी इस पर्टिकुलर व्यू पॉइंट पे अपना व्यू पॉइंट दे सके कि इस कंपनी को लिक्विडेट क्यों ना किया जाए। ठीक है, फिर नीचे आते हैं सर, लिखा the order for winding up of a company shall operate in favour of all the creditors and all contributories of the company as if it had been made out on the joint petition of creditors and contributories. तो जो भी वाइंडिंग अप का ऑर्डर आएगा उसमें कोशिश की जाएगी कि जो वाइंडिंग अप का ऑर्डर आए उसमें कॉन्ट्रीब्यूटरीज और क्रेडिटर्स का नुकसान ना हो। लेकिन अगर कंपनी के हालात ऐसे होंगे कि जहां पे कंपनी को वाइंड अप करना बहुत जरूरी है, इररिस्पेक्टिव ऑफ दिस फैक्ट कि उस पर्टिकुलर कंपनी के क्रेडिटर्स का क्या होगा, तो वहां पे फिर हम कोशिश ये करेंगे कि क्रेडिटर्स का कम से कम नुकसान हो, लेकिन कंपनी को तो वाउंड अप करना ही पड़ेगा। बिल्कुल ठीक बात है। फिर नीचे देखिए क्या लिखा है, the liquidator is required to submit the tribunal a report containing the following particulars within 60 days from the order of winding up और अपॉइंटमेंट ऑफ लिक्विडेटर। कहते हैं जैसे ही वाइंडिंग अप के दौरान लिक्विडेटर अपॉइंट होगा तो लिक्विडेटर के अपॉइंट होने के 60 दिन के अंदर अंदर लिक्विडेटर को एक रिपोर्ट देनी होगी। और एग्जाम में आपसे जो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा ना, वो कुछ इस तरीके से पूछा जाएगा कि लिक्विडेटर अगर अपनी रिपोर्ट सबमिट करता है टू द ट्रिब्यूनल, तो उस लिक्विडेटर की रिपोर्ट में कौन-कौन से पर्टिकुलर्स हो सकते हैं। तो वो पर्टिकुलर्स की लिस्ट आपके सामने लिखी हुई है, और जो ये लिस्ट आपके सामने है, ये लिस्ट आपके सामने जो दी हुई है, ये दी हुई है टोटल 12 पॉइंट्स की। आपको कितने पॉइंट याद रखने हैं? मेरे को लगता है कम से कम 6 से 7 आपको मिनिमम याद रखने चाहिए। और मैं अगर आपको बहुत सिंपल सिंपल सी बात करूं तो लगभग सारे पॉइंट ही सिंपल हैं, बट फिर भी एक बार पढ़ लेते हैं। लिखा था nature and details of the assets of the company. Liquidator को बताना होगा ट्रिब्यूनल को कि अभी प्रेजेंट टाइम पे कंपनी की एसेट्स के क्या हालात हैं, कितनी एसेट्स हैं, उनकी वैल्यूएशन करिए, कहां कहां पर हैं, बेची जाए तो कितने की बिकेंगी, including their location and value, stating separately the cash balance in hand and in the bank, कितना पैसा कैश बुक के अकॉर्डिंग पड़ा हुआ है और कितना पैसा इनके बैंक में मेंटेन्ड है, and the negotiable securities if any held by the company. कोई बिल ऑफ एक्सचेंज है, कोई प्रोमिसरी नोट्स हैं, कोई बॉन्ड्स हैं, अगर ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट इनके हाथों में है, कंपनी के हाथों में, तो उनकी डिटेल्स भी दीजिए। सेकंड नंबर पर लिखा valuation report of the assets obtained from the registered value.
जो भी रजिस्टर्ड वैल्यूअर है उससे आप क्या करवाइए, एक वैल्यूएशन रिपोर्ट तैयार करवाइए कि कंपनी की जो असेट्स हैं उनकी प्रेजेंट टाइम पे क्या वैल्यू है, अगर आज उनको मार्केट में बेचा जाए तो कितने रुपए की रिकवरी होगी। There is a great possibility कि बुक्स में ऐसे लिखी हुई है सत्तर करोड़, लेकिन जब हम उनको बेचने जाएं तो ये सिर्फ चालीस करोड़ की बिके। तो हमको सत्तर करोड़ की फिगर देखकर बहुत फैसिनेटिंग सी लग सकती है, बट रियलिटी शायद सिर्फ चालीस करोड़ की ही है। तो ये वैल्यूअर से हम वैल्यूएशन करा लेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। फिर लिखा है amount of capital issued, subscribed and paid up, कितनी अमाउंट ऑफ कैपिटल इशूड है, कितना सब्सक्राइब्ड है, कितना पेड अप है, जिससे पता लग जाता है कि क्या वाइंडिंग अप के टाइम पे कॉन्ट्रीब्यूटरीज से कोई पैसा लेना है। फिर लिखा था existing and the contingent liabilities of the company और इंक्लूडिंग सारे क्रेडिटर्स की लिस्ट बनाइए, जो सिक्योर्ड है उनका अमाउंट अलग लिखिए, जो अनसिक्योर्ड है उनका अमाउंट अलग लिखिए, जो सिक्योर्ड डेट्स हैं देखिए उनके किस पर्टिकुलर असेट के अगेंस्ट उनका डेट सिक्योर है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको देनी होगी। The debts due to the company and the name, address and occupation of the firm from whom they are to be due. Company ने क्या किसी से पैसा लेना है, मतलब हम एक तरीके से बोलते हैं कि आप कंपनी ने, कंपनी के कुछ डेटर्स हैं, अगर डेटर्स हैं तो कितने डेटर्स हैं, उनसे कितनी रिकवरी हो सकती है, कितनी रिकवरी हो जाएगी अगर आज हम कंपनी को वाइंडिंग अप लेके जाते हैं तो। Guarantees if any extended by the company, क्या, क्या कंपनी ने किसी को बिहा, किसी के बिहाफ पे कोई गारंटी दी हुई है, तो क्या मैं बोल दूं ये भी कंपनी की लाइबिलिटी है, लेकिन ये कंपनी की जो लाइबिलिटी है वो कंटिंजेंट लाइबिलिटी है, और ये अगर आप पर ऑलरेडी डिस्क्लोज कर चुके हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो आपको अलग से भी डिस्क्लोज करनी पड़ेगी। फिर लिखा list of contributories and dues if any payable by them and details of any unpaid call. अगर कुछ ऐसे कॉन्ट्रीब्यूटरीज हैं जिन्होंने अभी तक अपने सारे शेयर्स पे पैसा नहीं दिया है तो वो कितने कॉन्ट्रीब्यूटरीज हैं, उनसे कितना पैसा मिलेगा। Details of trademark and intellectual properties जो कंपनी ने ओन की हुई हैं। Details of subsisting contracts, joint ventures and collaboration. Company ने अभी प्रेजेंट टाइम पे कितने ऐसे कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट किए हैं जो रनिंग सिचुएशन में है, ऐसी कंपनी ने कौन-कौन से ज्वाइंट वेंचर एग्रीमेंट्स किए हुए हैं, फॉरेन कंट्रीज के साथ कोलैबोरेशन किए हुए हैं, तो वो कौन-कौन से हैं। Details of the holding and subsidiary companies of the company, ऐसे कंपनी के अगेंस्ट कोई लीगल केसेस हैं तो वो बताइए, या इसके अलावा अगर ट्रिब्यूनल कोई और इन्फॉर्मेशन मांगता है तो लिक्विडेटर को वो इन्फॉर्मेशन भी देनी पड़ेगी। बस, तो ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जहां पे आपसे पूछा जा रहा है कि लिक्विडेटर जब ट्रिब्यूनल को रिपोर्ट फाइल करता है तो कितने दिन के अंदर फाइल करता है, तो अपनी अपॉइंटमेंट के साठ दिन के अंदर करता है, और साठ दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट में एक ब्यौरा देता है कि अभी कंपनी की प्रेजेंट हालात क्या है, क्योंकि ट्रिब्यूनल जब तक कंपनी के हालात नहीं जानेगी तब तक कोई भी डिसीजन नहीं ले पाएगी। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये रिपोर्ट सर ऑर्डर से जाएगी ना, ऑर्डर से मतलब समझा नहीं मैं, ऑर्डर से जाएगी मतलब, मतलब ट्रिब्यूनल ऑर्डर देगा कि रिपोर्ट दो, नहीं, ये रिपोर्ट देनी ही पड़ेगी, ऑर्डर दे या ना दे इट डजेंट मैटर। चलिए इसके बाद आते हैं लास्ट पॉइंट पे और वाइंडिंग आपको फिर वाइंड अप करते हैं। इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे पीपीआईआरपी। और समझ लीजिए जैसे ही हमारा पीपीआईआरपी हुआ, समझ लीजिए ओ हो हो गंगा नहा ली हम, काम हो गया। करीबन तकरीबन एक से सवा घंटा लगेगा हम लोग को पीपीआईआरपी करने में। और पीपीआईआरपी वैसे है बहुत वास्ट, बट आपके मॉड्यूल के अकॉर्डिंग जो कंटेंट है वो लिमिटेड है, तो हम लोग को इतना टाइम नहीं लगेगा उसमें, बट एक से सवा घंटे के अंदर हम लोग पीपीआईआरपी पूरा कंप्लीट कर लेंगे।
हाँ मैंडेटरी है देना, यस यस पूर्वी मैंडेटरी है, लिक्विडेटर को ये रिपोर्ट तैयार करके देनी पड़ेगी, क्योंकि इसी के बेसिस पे ट्रिब्यूनल आगे डिसाइड करेगा कि क्या करना है, क्योंकि इसी से पता लगेगा कि कंपनी की प्रेजेंट टाइम के हालात कैसे हैं। फिर लास्ट में हमारे पास आया सर कंपनीज के वाइंडिंग अप रूल्स, नए नए रूल्स बने हैं सर वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग, और वो रूल्स में आपके ऊपर जो इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स यहाँ पे ये है कि रूल्स में लिखा है कि अगर कंपनी छोटी है, छोटी कंपनी है तो ट्रिब्यूनल के पास वाइंडिंग अप के लिए ना जाए, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चली जाए। सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब है यहाँ पे पावर आरओसी आरडी को दे दी जाएगी, तो आपको अलग से एनसीएलटी के पास, ट्रिब्यूनल के पास जाने की जरूरत नहीं है, ग-, सरकारी अथॉरिटीज भी आपकी कंपनी को वाइंड अप कर सकती है। तो देखिए क्या लिखा है, इट अलाउज, इट का मतलब ये these rules allows the following companies to wind up their business by making an application to central government without approaching NCLT. तो एनसीएलटी जाने की बजाय आप किसके पास चले जाइए, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। सर वाइंडिंग अप प्रोसीजर आया तो सारा लिखना होगा। वाइंडिंग अप प्रोसीजर मेरे को नहीं लगता कि ऐसा सच पूछा जाएगा, लेकिन अगर पूछा गया तो आपको तीन बातें बहुत विशेष तौर पे ध्यान रखनी होंगी, 271, 272 और साथ में ये वैल्यूएशन रिपोर्ट। बिल्कुल ठीक बात है। कह रहे हैं सर ये जो रूल्स हैं, ये रूल्स बोल रहे हैं कि कुछ कंपनीज ऐसी हैं जिन कंपनीज के बिजनेस को हम वाइंड अप कर सकते हैं एप्लीकेशन लगा के सेंट्रल गवर्नमेंट को, ना कि एनसीएलटी। ऐसी कौन सी कंपनी है, ऐसी कौन सी छोटी कंपनी है? तो लिखा companies accepting deposit and having total outstanding deposit up to rupees 25 lakh. कह रहे हैं अगर कंपनी डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है और उसके टोटल आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट 25 लाख रुपए तक के हैं तो, तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाके अपना वाइंडिंग अप करा सकती है, एनसीएलटी के ऊपर बर्डन रिलीज करती है। अच्छा, हम ऐसे बोलते हैं अगर कंपनी डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है तो बट ऑब्वियस सी बात है फिर ये पब्लिक कंपनी होगी, क्योंकि प्राइवेट कंपनी को तो डिपॉजिट एक्सेप्ट करना प्रोहिबिटेड है। फिर दूसरे नंबर पर लिखा company having total outstanding loan including secured loan INR rupees 50 lakh, companies having total turnover up to rupees 50 crore, company having paid up share capital up to rupees 1 crore. इसका मतलब हम ऐसे बोलते हैं, अगर याद करना हो तो हम ऐसे कर सकते हैं 25 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 50 करोड़। 1 करोड़ की कैपिटल, 50 करोड़ का टर्नओवर, 25 करोड़ का आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट और 50 लाख रुपए का loan. Above companies are allowed to approach central government for summary liquidation only if they have the book value of assets up to rupees 1 crore. तो इसमें एक लिमिट और आ गई। तो अगर हम इन लिमिट्स को बोलें तो ये लिमिट्स 5 तरीके की हो गई। Limits under winding up rules, limits under winding up rules, और यहाँ पे जो लिमिट्स हैं 5 है सर। पहले नंबर पे क्या है, आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट्स 25 लाख, आउटस्टैंडिंग लोन 50 लाख, Paid up share capital एक करोड़, असेट्स एक करोड़, टर्नओवर पचास करोड़, और सब में क्या लिखा है, अप टू, मतलब ये मैक्सिमम है। अगर ये सारी शर्तें पूरी हो जाती हैं, अगर इनमें से कोई भी लिमिट आपकी कंपनी की ब्रीच नहीं करती, तो फिर आप उसको समराइज लिक्विडेशन में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास लेकर आइए, एनसीएलटी जाने की जरूरत नहीं। सर अगर company accept deposit only in case of eligible public company, that means उसका टर्नओवर तो हमेशा पचास करोड़ से ज़्यादा होगा। ऐसा कैसे? ये कौन सी लिमिट पढ़कर आए हो कि टर्नओवर उसका पचास करोड़ से ज़्यादा होगा? मेरे को तो ऐसी कोई लिमिट ध्यान नहीं आती है। ठीक है, फिर लिखा इट लेज डाउन, इट का मतलब है rules lays down the process for meeting of creditors and contributories of the company and specifies the scenario in which creditors can and can not vote. तो कह रहे हैं इन्हीं रूल्स में आपको प्रोसीजर पूरा मिल जाता है कि किस तरीके से हम क्रेडिटर्स की और कॉन्ट्रीब्यूटरीज की मीटिंग कराएंगे। फिर it makes it necessary for all the money laying in the bank account of the company liquidator which is not immediately required for the purpose of winding up to be invested in government securities or in interest bearing deposit in any scheduled bank. बोला जाता है कि जब ये कंपनी वाइंड अप हो रही होगी इन रूल्स के चलते, तो यहाँ पे इन रूल्स के चलते ये बोल दिया जाता है कि जो भी पैसा अभी कंपनी के खाते में पड़ा है, क्योंकि अब कंपनी वाइंड अप होनी है, तो जब तक कंपनी की वाइंडिंग अप चलती है तब तक उस पैसे को इन्वेस्ट कर दिया जाए एक ऐसी गवर्नमेंट सिक्योरिटी में या ऐसी बैंक के डिपॉजिट्स में जहां से इंटरेस्ट रेवेन्यू अर्न हो सके। तो इसका मतलब मान लीजिए ऐसे कि एक पर्टिकुलर कंपनी है और उसके खाते में दस करोड़ रुपए पड़े हुए हैं, कंपनी वाइंड अप हो रही है, लेकिन कंपनी की वाइंडिंग अप में हो सकता है छह महीने लग जाए, हो सकता है पांच महीने लग जाए, तो पांच से छह महीने तक वो पैसा फालतू पड़ा रहेगा, क्यों ना उस पैसे को इन्वेस्ट कर दिया जाए, लेकिन इन्वेस्ट ऐसी जगह किया जाए जो रिस्क फ्री हो। इसीलिए कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करवाई जा रही है, या तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में या फिर बैंक के डिपॉजिट्स में, जिससे कि हमको इंटरेस्ट रेवेन्यू अर्न हो सके। ये सारी लिमिट फुलफिल करनी है बेटा, ये सारी लिमिट फुलफिल होगी ना। एनी वन कैसे हो सकती है? एनी वन का तो मतलब है कंपनी हो सकता है पाँच सौ करोड़ की हो, उसके डिपॉजिट्स ही ना हो, नहीं फिर तो बहुत बड़ी हो जाएगी, है ना। फिर लिखा it lays down the procedure for maintenance of registers and books of accounts by the company liquidator. Company liquidator जब अपॉइंट होगा एक कंपनी को वाइंड अप कराने के लिए, तो what will be the procedure जो वो रिकॉर्ड्स या bank of, uh, book of accounts maintain करेगा, कैसे करेगा। It also list outlines the procedure for creditors to prove their debts and claims against the company. अगर कोई पर्टिकुलर क्रेडिटर अपना क्लेम रेस करता है तो किस तरीके से कर सकता है, वो ये रूल्स हमको बता देंगे। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो वाइंडिंग अप रूल्स हैं, it has reduced the burden of winding up on NCLT by shifting the power to central government in specified cases. और स्पेसिफाइड केसेस क्या हैं, ये ऊपर वाले जो छोटी-छोटी कंपनीज हैं इनका बर्डन एनसीएलटी से हटा करके गवर्नमेंट के ऊपर डाल दिया गया।
कंपनी लॉ का मॉक टेस्ट लेक्चर कब है? वो हो चुका है। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वाइंडिंग अप पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब मेरा क्वेश्चन सुनिएगा। हम ऐसे बोलते हैं कि जब एक कंपनी की लिक्विडेशन हो रही होती है, जब एक कंपनी की वाइंडिंग अप हो रही होती है, जब कंपनी फाइनली पूरी तरीके से लिक्विडेट हो जाती है, वाइंड अप हो जाती है, तो उसको डिसॉल्व कर दिया जाता है। डिसॉल्व करने का मतलब है कि अब उसको पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाता है। लेकिन डिसॉल्व होने से पहले कंपनी का वाइंड अप होना या लिक्विडेट होना जरूरी है। तो इस बात का जरा ध्यान रखिएगा। पाँच ग्राउंड वाले ही ना सर सीजी करेगी। हाँ हाँ, वो तो वही है बेटा, वाइंडिंग अप तो उन्हीं रीजंस की वजह से होगी। अब ध्यान से देखिए, लिखा है मैनी टाइम्स ऐसा देखा गया है कि वाइंडिंग अप और डिसोल्यूशन को एक साथ एक दूसरे की जगह यूज कर लिया जाता है, बट ये सही नहीं है। आप वाइंडिंग अप और लिक्विडेशन को एक दूसरे की जगह पे यूज करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन वाइंडिंग अप और डिसोल्यूशन दोनों में फर्क है। क्या फर्क है देखिए क्या लिखा, winding up is the first stage of ending the legal existence of the entity. इस स्टेज पे कंपनी की एसेट्स को बेचा जाता है, लायबिलिटीज को पे ऑफ किया जाता है, और जो सरप्लस बच जाए वो कॉन्ट्रीब्यूटरीज में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो वाइंडिंग अप पहली स्टेज है जिस स्टेज पे कंपनी की एसेट्स को बेचा जा रहा है, उसकी लायबिलिटीज को पे ऑफ किया जा रहा है, असेट्स को बेच के लायबिलिटीज को पे ऑफ करके अगर कुछ सरप्लस बच रहा है तो कॉन्ट्रीब्यूटरीज में डिस्ट्रीब्यूट हुआ जा रहा है। लेकिन सर डिसोल्यूशन जो है it is the final stage. तो ये फर्स्ट स्टेज थी और डिसोल्यूशन जो है वो फाइनल स्टेज है। After completion of winding up process and by act of law the legal existence of the entity comes to an end. तो हमेशा पहले वाइंडिंग अप होगा फिर डिसोल्यूशन होगा। वाइंडिंग अप में आप एसेट बेच के लायबिलिटीज पे ऑफ करोगे, जो पैसा बचेगा वो सरप्लस कॉन्ट्रीब्यूटरीज को दोगे, उसके बाद फाइनली कंपनी डिसॉल्व होगी। The winding up process is handled by a liquidator और इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल, हम दोनों चीजें पढ़ चुके हैं। The dissolution can happen only by way of an order passed by the adjudicating authority. लेकिन डिसोल्यूशन हमेशा ध्यान रखिएगा ऑर्डर के थ्रू ही होगा, एनसीएलटी के थ्रू होगा। Creditors can prove their claim during winding up. तो वाइंडिंग अप जब चल रहा है तब क्रेडिटर्स अपने क्लेम को रेज कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं, लेकिन एक बार अगर कंपनी की डिसोल्यूशन हो गई उसके बाद कोई क्लेम वैलिड नहीं होगा। Winding up need not result in dissolution in all cases. A company which is in winding up can be taken over, amalgamated by any other entity, which will result in the company's coming out of winding up process. तो कह रहे हैं अगर कंपनी की वाइंड अप वाइंडिंग अप चल रही है तो उस टाइम वाइंडिंग अप के चलते कंपनी को बचाने की भी कोशिश की जा सकती है, लेकिन एक बार कंपनी अगर वाइंड अप हो गई है और एक बार अगर कंपनी डिसॉल्व हो गई है तो अब उसको वापस से रिकवर नहीं किया जा सकता। तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर कंपनी की वाइंडिंग अप प्रोसेस चल रही है तो कंपनी को बचाने की कोशिश की जा सकती है और कंपनी बच भी सकती है, बट एक बार अगर कंपनी डिसॉल्व हो गई तो उसकी लीगल एग्जिस्टेंस ही खत्म हो चुकी है। ठीक सर, हाँ हमेशा हम बोलेंगे कि वाइंडिंग अप पहला स्टेप है और डिसोल्यूशन दूसरा step. First step will be winding up and the last step will be dissolution. ठीक है बेटा, चलो तो हम लोगों ने फाइनली ये सारा कंटेंट तो कंप्लीट कर ही लिया है। अब आपके मॉड्यूल में वाइंडिंग अप के रिगार्डिंग जितने प्रोविजंस हैं आपने कंप्लीट कर लिए हैं। अच्छा, जो ये रेगुलेशंस है ना, इन रेगुलेशंस को करने में हम लोग को बहुत टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि ये रेगुलेशंस ऑलरेडी हम लोगों ने साथ ही साथ जब हम लोग अभी कंटेंट पढ़ रहे थे तभी साथ ही साथ करते चल रहे थे, तो इसमें इतना टाइम नहीं लगेगा। हम लोग को मेन जो टाइम देना है वो अब देना है पीपीआईआरपी पे।
किस पे टाइम देना है सर? पीपीआईआरपी पे। और हमको पहले समझना पड़ेगा ये पीपीआईआरपी होता क्या है, उसके बाद ही हम आगे बढ़ पाएंगे। तो आप लोग अगर बुक्स में पेज नंबर खोलना चाहें तो खोल सकते हैं, page number 475। Can we say winding up is a process and dissolution is an order? Winding up का भी ऑर्डर पास होता है, वाइंडिंग अप का भी ऑर्डर पास हो सकता है। तो प्रिंस आप ऐसे ना बोलें तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। चलो भाई, अब आता है हमारे सामने पीपीआईआरपी। दो मिनट का टाइम लेना हो तो प्लीज़ ले लीजिए, मैं यहीं पे हूँ, एक बार रिकॉल कर लीजिए पूरा वाइंडिंग अप। कुछ पूछना हो तो प्लीज़ पूछ लीजिए। PPIRP, pre packaged insolvency resolution process. 25 लाने नहीं देंगे ये लोग, मतलब <laughs> नहीं नहीं टेंशन ना लो भाई, आ जाएंगे। हाँ ये बिल्कुल कह सकते हैं रिंगा रॉक इज राइट, राइट कि वाइंडिंग अप एक प्रोसेस है and dissolution is a conclusion, conclusion of finally ending the life of a company. या हम बोलते हैं, बहुत टेक्निकली बोलें तो हम ऐसे बोलेंगे आ, कि जो डिसोल्यूशन है ये कंपनी की लीगल एग्जिस्टेंस को ख़त्म कर देता है। अरे प्रिंस टेंशन आ लो, पीपीआईआरपी और सीआईआरपी में जब तुम डिफरेंस करने बैठोगे ना तो तुम 10-12 डिफरेंस अपने आप ही बता दोगे मेरे को। आप बस पीपीआईआरपी पढ़िए हो फिर देखिए क्या मजे आते हैं आपको, ठीक है। चलो भाई शुरू करें, आओ भाई शुरू करते हैं। क्या है सर ये पीपीआईआरपी, जरा समझ में तो आए, क्या बला है ये। तो सर हम ऐसे बोलते हैं कि सर जो पीपीआईआरपी है ना, ये शुरू होता है सेक्शन 54 ए से और ये वाइंड अप होता है जाके सेक्शन 54 पी पर।
क्या सर हमको ये सेक्शन याद रखने हैं? अब अगर हम देखें तो 54 ए से लेकर पी तक, तो ए से लेकर पी तक जब हम जाते हैं ना तो हमको A B C D E F G H I J K L M N O P सारे सेक्शंस हमको मिलते हैं। तो क्या सर हमको ये सारे याद करने हैं? देखो वैसे तो मेरे को लगता है कि प्रैक्टिकली आपको याद होने चाहिए थे, बट आप जब अपने मॉड्यूल में देखते हैं तो मॉड्यूल में एज सच ऐसा कुछ भी नहीं है, वहाँ मॉड्यूल में आपको सेक्शन की हेडिंग भी नहीं दी हुई है, तो इस वजह से आपको सेक्शन याद रखने की जरूरत नहीं। पूर्वी क्या कहती हैं sir? Sir liquidator winding up और डिसोल्यूशन बहुत मिले। अरे पूर्वी क्या बातें कर रहे हो? लिक्विडेटर जब हो, जब लिक्विडेशन होती है, जब वाइंडिंग अप हो रही होती है, तब लिक्विडेटर अपॉइंट होता है, तो वही लिक्विडेटर वाइंड अप करता है, और वाइंड अप करने के बाद वही लिक्विडेटर तो एनसीएलटी के सामने बताता है जाके कि हमने पूरी कंपनी को वाइंड अप कर दिया है, अब आप इसको फाइनली डिसॉल्व कर सकते हो। तो कोई दो अलग अलग लिक्विडेटर अपॉइंट नहीं होते हैं, एक ही लिक्विडेटर होता है जो कंपनी को वाइंड अप करता है और फिर वही एनसीएलटी के पास जाके बताता है कि देखिए सर हमने कंपनी को वाइंड अप कर दिया है, अब आप इसको डिसॉल्व कर दीजिए। हाँ हाँ चलो आओ। तो सेक्शन 54 ए से लेकर के 54 पी तक हमारे पास प्रोविजंस होते हैं किसके रिगार्डिंग? ये पीपीआईआरपी के रिगार्डिंग। अब ये पीपीआईआरपी एक्चुअल में है क्या, आप समझिएगा सर, मैं आपको छोटा सा एक ओवरव्यू देता हूँ। अभी हम लोग ना सीआईआरपी करके आए पीछे, और इसी से आपको बहुत सारे डिफरेंस पता लग जाएंगे। अच्छा, सीआईआरपी जब हम पढ़कर आए थे तो उसमें हम लोगों ने बोला था फाइनेंशियल क्रेडिटर, ऑपरेशनल क्रेडिटर या कॉर्पोरेट डेटर खुद कॉर्पोरेट एप्लीकेंट के थ्रू एप्लीकेशन फाइल करता था, एप्लीकेशन फाइल करता था किसके लिए? For initiating CIRP against corporate debtor. और किसके पास फाइल करता था? एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास। अब देखो ध्यान से, अब देखो ध्यान से, कह रहे हैं एक तरफ है फाइनेंशियल क्रेडिटर, एक तरफ है ऑपरेशनल क्रेडिटर, एक तरफ है कॉर्पोरेट डेटर। और फाइनेंशियल क्रेडिटर के रिगार्डिंग हम लोगों ने पढ़ा था सेक्शन नंबर सेवन, ऑपरेशनल क्रेडिटर के रिगार्डिंग पढ़ा था eight and nine, corporate debtor के रिगार्डिंग पढ़ा था टेन। और हम लोगों ने बोला था ये एप्लीकेशन लगा सकते हैं किसके पास? कॉर्पोरेट डेटर के पास, एडजुडिके, हाँ सॉरी, ये एप्लीकेशन लगा सकते हैं एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास, एनसीएलटी के पास, किस चीज़ के लिए? For initiating CIRP process against the corporate debtor. अब ध्यान से सुनिएगा, अब हम लोग ऐसे बोलते हैं कि जो एक कंडीशन होती थी वो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट कंडीशन यहाँ पे ये होती थी कि सेक्शन फोर में ना कंपनी ने डिफॉल्ट किया हो। अगर सेक्शन फोर में कंपनी ने डिफॉल्ट नहीं किया तो आप एप्लीकेशन नहीं लगा सकते थे। क्या ये याद है आप लोग को? साथ ही साथ मेरे बात करते चलिएगा कि आपको ये याद है या नहीं याद है। और हम लोग पढ़कर आए थे कि सर सेक्शन फोर में हम लोगों ने लिमिट पढ़ी थी, तो लिमिट हम लोगों ने ऐसे बोली थी कि लॉ में तो लिमिट वन लाख रुपीस लिखी थी, लेकिन फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर थी इसको बढ़ाने की, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसको बढ़ाकर एक करोड़ रुपए कर दी थी।
तो इसका मतलब आज प्रेजेंट टाइम पे हम एक लाख की लिमिट को चेक नहीं करते थे, बल्कि किसको चेक करते थे? एक करोड़ की। कि अगर एक करोड़ का डिफॉल्ट है तो फिर हम एप्लीकेशन लगा सकते हैं आ, किस चीज़ के लिए? सीआईआरपी को इनिशिएट करने के लिए। बिल्कुल सही बात है। और यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन निकाल के यहाँ पे हम लोगों ने बात की थी कि एक करोड़ की फिगर को कोट कर दिया था। अब बात को ध्यान से समझिएगा। अब हम आते हैं पीपीआईआरपी पे। यहाँ पे भी सर कोई जना होगा जो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास एप्लीकेशन लगाएगा, लेकिन यहाँ पे जब वो एप्लीकेशन लगाएगा ना, तो वो एप्लीकेशन किस लिए लगाएगा? तो हम ऐसे लिख रहे हैं application for initiating PPIRP against, फिर से हमने डैश लिख दिया। क्या यहाँ पे कोई कंडीशन होगी? तो हम लोगों ने लिखा like condition, application can be filed, application can be filed with adjudicating authority only if, देखो मैं बहुत सारे फिल इन द ब्लैंक्स बना रहा हूं, हैज कमिटेड अ डैश। अब इसको जब हम लोग फिलिंग फिलअप करेंगे ना सर, तो फिलअप करने के बाद हमको पता लगेगा कि इनमें सब में डिफरेंस क्या है। बिल्कुल ठीक बात है। कोई कुछ बोलना चाहेगा तो प्लीज बोल ले, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर हम लोग अगर आपको याद हो तो पार्ट ए में ना हम लोग पढ़कर आए हैं सर एक एक्ट, जिस एक्ट का नाम था M S M E D act 2006। वहां पर हम पढ़कर आए थे sir micro small medium enterprise, याद है पढ़कर आए थे हम लोग? जवाब दीजिए जरा, पढ़कर आए थे कि नहीं पढ़कर आए थे? मैंने अभी रिवीजन में क्लास भी ली थी एमएसएमई पे, और हम यहाँ पे इसकी लिमिट्स भी पढ़कर आए थे। तो हम लोगों ने बोला कि सर यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो ये माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज क्या होती थी, तो हम लोगों ने बोला था कि सर इन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई हो प्लांट एंड मशीनरी इक्विपमेंट में एक करोड़ रुपए की, और इनका एनुअल टर्नओवर होना चाहिए पाँच करोड़, और इनके बीच में था एंड। हाँ, फिर हम लोगों ने यहाँ पे बोला कि आगे बढ़े तो यहाँ पे लिखा दस करोड़ और एंड पचास करोड़, और फिर हम लोग और आगे बढ़े तो हम लोगों ने बोला ये पचास करोड़ एंड ये ढाई सौ करोड़। ये लिमिट पढ़कर आए थे हम लोग कि ये जो लिमिट्स हैं ये लिमिट्स किस चीज़ के रिगार्डिंग है। तो हम लोगों ने बोला कि सर जो ये लिमिट है ये एनुअल टर्नओवर है, और जो ये लिमिट है ये क्या है, इन्वेस्टमेंट है इन प्लांट एंड मशीनरी।
बहुत ध्यान से सुनना बेटा, जहाँ छोड़ा वहीं कांड हो जाएगा। इस चीज पे बहुत फोकस करिएगा सर, ठीक है। अब हम ऐसे बोलते हैं सर, पीपीआईआरपी के बारे में हम पढ़ रहे हैं और पीपीआईआरपी के बारे में हम ऐसे बोल रहे हैं कि मान लीजिए, मान लीजिए एक पर्टिकुलर पर्सन मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स ने कंपनी को क्या दिया, एक लोन दिया लेट्स से दो करोड़ रुपए का, और उस लोन में डिफॉल्ट हो गया। अब अगर सीआईआरपी की प्रोसेस इनिशिएट करनी होती ना तो मिस्टर एक्स खुद भी एप्लीकेशन लगा सकते थे सीआईआरपी की, लेकिन यहाँ ध्यान रखिएगा एप्लीकेशन सिर्फ और सिर्फ कॉर्पोरेट डेटर लगा सकता है, ना फाइनेंशियल क्रेडिटर ना ऑपरेशनल क्रेडिटर। कौन लगाएगा? कॉर्पोरेट डेटर। अच्छा सर, और ध्यान रखिएगा ये किसके अगेंस्ट लगा रहा है, तो ये कह रहे हैं अगेंस्ट एनी कॉर्पोरेट डेटर, अपनी ही कंपनी को, अपनी ही कंपनी के अगेंस्ट पीपीआईआरपी स्टार्ट करना चाहता है। लेकिन शर्त ध्यान रखिएगा, ये जो कंपनी है ना इट शुड बी एमएसएमई, लेकिन ये जो पीपीआईआरपी की प्रोसेस का बेनिफिट दिया गया ये सिर्फ किसको दिया गया है, सिर्फ उस कॉर्पोरेट डेटर को जो एमएसएमई। एमएसएमई का मतलब या माइक्रो हो या स्मॉल हो या मीडियम, इस चीज पे आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फोकस रखना। क्या बात समझ में आती है? यस और no? Yes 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 और नो आती है। फिर ध्यान रखिएगा यहां पर अगर हम बात करें कि एप्लीकेशन फाइल की जाएगी with adjudicating authority only if corporate debtor has committed a default. इसका मतलब यहां पे भी डिफॉल्ट होगा तो ही ये प्रोसीडिंग स्टार्ट होगी, लेकिन डिफॉल्ट का अमाउंट कितना होगा सर? एक करोड़ नहीं सर, यहां पे डिफॉल्ट का अमाउंट कितना होगा? मात्र दस लाख रुपए। अब अगर मैं तुमसे यहीं पे रुक जाऊं और पूछूँ सीआईआरपी और पीपीआईआरपी में डिफरेंस बताओ तो क्या क्या बताओगे? ऊपर किसी ने ना मेरे से क्वेश्चन पूछा था कि सर सीआईआरपी और पीपीआईआरपी में डिफरेंस बता देना। मेरे को लगता है डिफरेंस अब तुम खुद ही बता लोगे। किसने पूछा था ऊपर मेरे को ध्यान नहीं आ रहा अभी, प्रिंस ने पूछा था। हाँ जी, तो डिफरेंस मैं आपको बताता हूं सर। सीआईआरपी में एप्लीकेशन इनिशिएट करता था फाइनेंशियल क्रेडिटर, ऑपरेशनल क्रेडिटर या कॉर्पोरेट डेटर खुद। यहां पे सिर्फ एप्लीकेशन इनिशिएट कर सकता है कॉर्पोरेट डेटर। सीआईआरपी की प्रोसेस किसी भी कंपनी के अगेंस्ट लॉन्च हो सकती थी, बट पीपीआईआरपी की प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ एमएसएमई के अगेंस्ट ही लॉन्च हो सकती है। फिर हम लोगों ने बोला कि वहां पे डिफॉल्ट का अमाउंट एक करोड़ था, यहां डिफॉल्ट का अमाउंट दस लाख रुपए। बोलो क्या बात समझ में आ गई? हाँ सॉरी सर, बट ये रेगुलर क्लास में कहाँ हुआ था? ये रेगुलर क्लास में नहीं हुआ था। पीपीआईआरपी हम लोगों ने रेगुलर क्लास में भी नहीं किया था, इसीलिए हम लोग आज इसको बहुत अच्छे से करेंगे। पीपीआईआरपी हम लोगों ने रेगुलर क्लास में पूरा कंप्लीट नहीं किया था, इसीलिए हम लोग आज इसको अच्छे से कंप्लीट करेंगे।
देखो तीन डिफरेंस हो गए तुम्हारे, कुछ पूछना हो तो प्लीज बताइएगा। तो ये नोट्स तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सर, ये नोट्स मैं आपको दे दूंगा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सर, ध्यान रखिएगा। ये है पूरा आपका ये कच्चा चिट्ठा पीपीआईआरपी, और ये आपका कच्चा चिट्ठा था किसका, सीआईआरपी का। चलिए अब ध्यान से सुनिएगा, मेरा क्वेश्चन को पढ़िएगा, सुनिएगा, समझिएगा और जवाब दीजिएगा। हम ऐसे बोलते हैं, एक्स वाई जेड लिमिटेड को लोन मिला पांच लाख रुपए का एसबीआई से, ठीक, लेकिन इसका डिफॉल्ट हो गया और एक्स वाई जेड आपको बोल दिया गया है कि एक एमएसएमई है, ये गिवन है। बोलिए क्या इसका पीपीआईआरपी स्टार्ट हो सकता है, यस और नो? हाँ जी, क्या इसका पीपीआईआरपी स्टार्ट हो सकता है, यस और नो? जवाब देंगे। लोन लिया कॉर्पोरेट डेटर ने, कॉर्पोरेट डेटर एक एमएसएमई है, लोन है पांच लाख रुपए का, डिफॉल्ट हो गया है, एसबीआई का लोन था, क्या पीपीआईआरपी हो सकती? नहीं हो सकती। क्यों? रीजन दो। हम भी कहते नहीं हो सकती, रीजन दो। क्योंकि सर पीपीआईआरपी के लिए मिनिमम डिफॉल्ट अमाउंट जो होना चाहिए था, जो मिनिमम डिफॉल्ट अमाउंट होना चाहिए था वो दस लाख रुपए का होना चाहिए था, यहां तो मात्र पांच लाख रुपए है। बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन यहीं पे अगर मैं इसको फिफ्टीन लाख कर दूं तो, अगर मैं इसको पंद्रह लाख कर दूं तो, अगर मैं इसको पंद्रह लाख कर दूं तो क्या पीपीआईआरपी हो सकती है? हाँ, अब पीपीआईआरपी हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि अब जो अमाउंट है वो दस लाख रुपए से ज्यादा। बहुत ही अच्छी बात है, अति उत्तम। अच्छा, क्या मैं बोलूं कि इसी केस में ऊपर एसबीआई अगर चाहे तो वो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास जाके पीपीआईआरपी स्टार्ट कर सकती है, यस और नो? एप्लीकेशन दे दे वो SBI application for initiating PPIRP. जवाब दो भाई, क्या यहां पे एसबीआई एप्लीकेशन दे सकती है पीपीआईआरपी की एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को, यस और नो? नहीं दे सकती। पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। क्यों पॉसिबल और नो? Not possible. क्यों? क्योंकि हम अभी ऊपर पढ़कर आए थे, एप्लीकेशन तो मात्र सिर्फ एक ही बंदे के द्वारा लगाई जा सकती है, वो कॉर्पोरेट डेटर खुद।
हाँ बिल्कुल ठीक बात है। यहाँ एसबीआई की जगह अगर मैं लिख दूं ना एमएसएमई खुद जा रही है तो वो पॉसिबल है, अदरवाइज पॉसिबल नहीं। अच्छा फिर मेरा क्वेश्चन, चलो क्या यहाँ पे एसबीआई एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास जाके एप्लीकेशन लगा सकती है फॉर सीआईआरपी? ये तो लगा सकती होगी कि ये भी नहीं लगा पाएगी फॉर इनिशिएटिंग सीआईआरपी। क्या एसबीआई एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास जाके सीआईआरपी की एप्लीकेशन लगा सकती है? चलो पीपीआईआरपी की नहीं लगा सकती, एस सीआईआरपी की लगा सकती है या नहीं लगा सकती, ये बताओ। हाँ ये भी नहीं लगा सकती। लो बच्चों, नॉट पॉसिबल। क्यों, क्यों नॉट पॉसिबल? क्योंकि अगेन लिमिट एक करोड़ से ज्यादा क्यों नहीं चाहिए, यहां तो एक करोड़ से कम का डिफॉल्ट है। अच्छा अगर मैं यहां पे बोल दूं कि एसबीआई नहीं बल्कि एसबीआई नहीं बल्कि एसबीआई की जगह एमएसएमई खुद एप्लीकेशन लगा रही है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास कि मेरी पीपीआईआरपी स्टार्ट कर दो, तो क्या पॉसिबल है? तो क्या पॉसिबल है? हाँ तो पॉसिबल। अरे लल्लू, एसबीआई कॉर्पोरेट डेटर कहां से है? दीप्ति, कॉर्पोरेट डेटर कौन होता है बेटा? कॉर्पोरेट डेटर वो होता है जिसने लोन लिया होता है। एसबीआई ने तो लोन दिया है, एसबीआई तो क्रेडिटर है। हाँ डिफॉल्ट होना चाहिए, बिल्कुल सही बात। अच्छा मैं एक क्वेश्चन पूछूं मैं ध्यान से, चलो मैं ऐसे लिखता हूं। मैंने ऐसे बोला कि एक्स वाई जेड लिमिटेड एक एमएसएमई है, ये एप्लीकेशन लगा रही है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास for initiating application for initiating PPIRP. ठीक, अब मेरा क्वेश्चन सुनिएगा बहुत ध्यान से। क्या एमएसएमई या बोल दें X Y Z limited is bound to make application? क्या MSME X Y Z limited यहां पे बाउंड है कि उसको एप्लीकेशन लगानी ही पड़ेगी या उसकी मर्जी है? तो बोलेंगे सर बाउंड नहीं है, बाउंड बाउंड नहीं है, उसकी मर्जी, अब लगाना चाहे तो लगाए, नहीं लगाना चाहे तो ना लगाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक सर, बहुत ही अच्छी बात है सर। एक चलो तीन डिफरेंस हो गए हमारे साथ, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। एक डिफरेंस मैं और बता दूंगा अभी, जैसे कि आपको ना डिफरेंस वाला पॉइंट तो खत्म हो जाए। सर जब हम सीआईआरपी की बात करते हैं ना, ड्यूरिंग सीआईआरपी, तो होता क्या है कि जब रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट हो जाता है ना, आईआरपी अपॉइंट हो जाता है, तो जो मैनेजमेंट ऑफ अफेयर है ना, of corporate debtor वो किसके हाथों में चला जाता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के हाथों में रहता है या आईआरपी के पास आ जाता है? तो कहते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास नहीं रहता, आईआरपी के पास आ जाता है। कहते हैं जैसे ही सीआईआरपी की प्रोसीडिंग स्टार्ट होती है, जो मैनेजमेंट ऑफ अफेयर्स है कॉर्पोरेट डेटर का, वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के हाथों में नहीं रहता, बल्कि किसके हाथों में आ जाता है? आईआरपी के हाथों में आ जाता है। लेकिन जब हम ड्यूरिंग पीपीआईआरपी की बात करते हैं, जब हम बात करते हैं किसकी, पीपीआईआरपी की, तो यहां पे जो मैनेजमेंट ऑफ अफेयर्स है, management of affairs of corporate debtor, ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के हाथों में रहता है या रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के हाथों में चला जाता है? कहते हैं ये रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के हाथों में नहीं, ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के हाथों में रहता है। ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है और ये कसम से बहुत ही ज्यादा डिफरेंस पड़ा है, क्योंकि जब सीआईआरपी होती तो समझ लीजिए सीआईआरपी में क्या होता है, डायरेक्टर्स के हाथ कट जाते हैं। क्यों? क्योंकि सारी पावर तो चली जाती है आईआरपी को, लेकिन पीपीआईआरपी में सारी पावर किसके पास रहती है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। चलो, क्या बात समझ में आ रही है? अच्छा, मेरे को ये समझ नहीं आ रही कि बच्चे भाई सब वीडियो लाइव क्यों नहीं देखते यार, बाद में वीडियो देखते हो तुम लोग यार, तुम लोग अपने ये सखी सहेलियों को, दोस्त यारों को, भाई बहनों को बताते नहीं हो कि तुम लोग वीडियो लाइव देखा करो, बाद में देखने में क्या मजा आती है यार, बताओ। चलो कोई बात नहीं। अच्छा, हम लोगों ने बोला कि सर जो सीआईआरपी होती है ना, इसमें रेजोल्यूशन प्लान बनता है। क्या बनता है? रेजोल्यूशन प्लान। अच्छा, लेकिन जब पीपीआईआरपी होती है ना, इसमें भी रेजोल्यूशन प्लान बनता है, लेकिन उस रेजोल्यूशन प्लान को हम नाम देते हैं बेस रेजोल्यूशन प्लान। क्या नाम देते हैं? बेस रेजोल्यूशन प्लान, जिसको हम बोलते हैं बीआरपी। क्या बोलते हैं बेटा? बीआरपी। अच्छा, जब हम सीआईआरपी की बात करते हैं ना सर, तो सीआईआरपी में अलग-अलग जगहों पे जो सीओसी होती है ना, उसको अप्रूवल देनी होती है, तो कभी-कभी 51% लिखा होता है, कभी 66% लिखा होता है, कभी 75% लिखा होता है, कभी 90% लिखा होता है। लेकिन सर जब हम पीपीआईआरपी की बात करते हैं ना, तो पीपीआईआरपी में अगर हमको अप्रूवल चाहिए ऑफ सीओसी, तो हमेशा अप्रूवल हमको 66% की चाहिए होती है। यहाँ पे हमको अलग से कोई और परसेंटेज की जरूरत नहीं होती।
सर इशू ऐसा है कि एग्ज़ाम टाइम है और बाकी के भी सब्जेक्ट्स हैं, कब क्या करें समझ ही नहीं आता। देखो शेड्यूल बनाना पड़ेगा बेटा, और अब तो तुम्हारे पास एक्चुअल में शेड्यूल बनाने का भी शायद टाइम नहीं है, क्योंकि अब तो हमारे पास टाइम ही नहीं है, ऐसे समझ लीजिए। अब तुम बचे ही पंद्रह पंद्रह दिन है बस। और आ, मेरा मेरा मानना ऐसा है कि जैसे आपका एक तारीख को पेपर है और एक तारीख को पेपर है जी आई जी एल का, तो तुम चाहो या ना चाहो तुम शायद एक तारीख से पहले पूरा टाइम अपना डिवोट करोगे जी आई जी एल को एटलीस्ट फोर फाइव डेज। तो मेरा तो मानना यह है कि पच्चीस तारीख के बाद आप कुछ कर ही नहीं सकते। पच्चीस तारीख के बाद तो आपको जे आई जी एल ही पढ़नी है, कम से कम तीन चार दिन तो पढ़ोगे ही पढ़ोगे। तो उस हिसाब से देखा जाए तो अब तो आपके पास दस दिन भी नहीं बचे, ठीक है ना। तो अब उस हिसाब से देखा जाए तो इस दस दिन में जो करना है वही करना है। तो मेरा मानना तो ये है कि प्रेजेंट टाइम पे आपके चारों सब्जेक्ट्स चलने चाहिए। और अगर मान लीजिए आपकी कोई क्लास है, जैसे मान लो आप दिन भर में बारह घंटे पढ़ते हो, बारह घंटे का मतलब है कि तीन घंटे आपने डिवाइड कर लिए हर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए, तो भैया फिर वो तीन ही घंटे देने हैं। और कोशिश करिए एक्स्ट्रा एफर्ट डालिए, अपने टाइमिंग्स को बढ़ाइए, चौदह घंटे दीजिए, सोलह घंटे दीजिए, दे सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर पंद्रह दिन चौदह सोलह घंटे पढ़ के कोई पॉजिटिव रिजल्ट निकल सकता है तो मेरे को लगता है दे देना चाहिए, इट्स टोटली वर्थ इट. मैं प्रेजेंट टाइम पे आपको होना क्या चाहिए, आपको सिर्फ पढ़ना चाहिए और सोना चाहिए बस। अब उस पढ़ने के टाइम में आप ध्यान रखिए, अगर कोई क्लास देख रहे हैं तो उसको इंक्लूड करिए। अभी जैसे आप क्लास देख रहे हैं तो it should be included in the time of S B E C. अब आप ये नहीं कह सकते कि क्लास देखने के बाद फिर से हम SBEC दो घंटे पढ़ेंगे, या टैक्स पढ़ लिया हमने दो घंटे क्लास ले ली और उसके बाद फिर हम दो तीन घंटे टैक्स पढ़ेंगे, क्योंकि फिर अगर आप उसी को करते रहेंगे तो फिर बाकी सब्जेक्ट को टाइम ही नहीं दे पाएंगे। और अभी each and every subject requires equal attention, unless and until आपका कोई सब्जेक्ट बहुत स्ट्रांग हो तो आपको लगता है कि चलो हम बाद में भी कर लेंगे तो चलेगा, तो अलग बात है। चलिए फिर सर हम अभी जब सी I R P पढ़कर आए थे तो वहाँ पे हम लोगों ने सेक्शन ट्वेल्व पढ़ा था, और वहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा था टाइम लिमिट होती है सर। वहाँ हम लोगों ने पढ़ा था वन एटी डेज़ होते हैं, मैक्सिमम एक्सटेंशन मिलती है नाइन्टी डेज़ की, तो ये हो जाते थे दो सौ सत्तर दिन। लेकिन total C I R P three thirty days के अंदर हो जानी चाहिए। ये पढ़कर आए थे ना, ये सारी चीज़ें हम पढ़कर आए थे। लेकिन अभी हम यहाँ पे पी पी I R, जब हम P P I R P की बात करते हैं तो P P I R P में तो हमको सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम वन ट्वेंटी डेज मिलते हैं, बस एक सौ बीस दिन का ही टाइम है हमारे पास मैक्सिमम, और कुछ नहीं है। तो इसका मतलब यहाँ पे ये हो गया कि यहाँ पे तो इतनी सारी डेज की लिमिट है, यहाँ पे सिर्फ मात्र एक लिमिट है।
सिर्फ 120 डेज का टाइम है और कुछ नहीं। ब्रेक कब देंगे? रोमियो बॉय नो ब्रेक। अभी तो मुश्किल से पौने दो घंटे हुए हैं, अभी एक घंटे बाद ब्रेक की बात करेंगे। अभी तकरीबन एक घंटे बाद हम लोग बात करेंगे, अभी हम लोग बात नहीं कर रहे ब्रेक ब्रेक की। चलिए, तो मेरे को लगता है कि आपको एक बेसिक ओवरव्यू तो मिल गया कि P P I R P actual में है क्या। हाँ, आकाश सर आप रिमेनिंग क्लास कब लोगे गवर्नेंस की? बेटा चार दिन पहले जो शेड्यूल की थी मैंने कॉर्पोरेट डिस्क्लोजर की, मैंने क्लास कल ही अपलोड की है, तो आप उसको देख सकते हैं। एक शेयर होल्डर राइट वाली क्लास और है, और प्रेजेंट टाइम पे बच्चे सब आ, जितना मैंने डिस्कस किया बच्चों से, तो बच्चे they wanted कि हमको रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाए, तो हम लोग सिर्फ अमेंडमेंट करेंगे, उसके अलावा और हम लोग एथिक्स में अभी कुछ नहीं कर रहे, ठीक है। अमेंडमेंट नोट किसके सपना, किस चीज़ का अमेंडमेंट नोट? SBEC के। अरे SBEC के अमेंडमेंट मैंने अलग से तो नहीं कराई है, क्योंकि हम लोगों ने जितना कुछ किया था वो सब आ, जो भी किया था हम लोगों ने पूरी तरीके से अमेंडेड ही किया था, तो अमेंडमेंट मैंने अलग से कराई नहीं, बट फिर भी अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको दे दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ चलिए P P I R P पे आते हैं सर। आपके बुक्स में पेज नंबर दिया है फोर सेवेंटी फाइव, और फोर सेवेंटी फाइव में यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, P P I R P is introduced in IBC 2016 by way of chapter 3A consisting of sections 54A से लेके 54P तक with effect from 4th April 2021. फिर लिखा this is a new opportunity for MSMEs to come out of COVID pandemic and resolve their insolvency as one time settlement with creditors with the approval of adjudicating authority. और एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी कौन है? एनसीएलटी है। With while corporate debtor is run by existing promoters. तो यहाँ पे इसका मतलब एक नया रास्ता निकाला गया, और सिर्फ किसके लिए निकाला गया? एमएसएमई के लिए। एलिजिबिलिटी क्या है? तो लिखा when a corporate debtor classified as, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि कॉर्पोरेट डेटर अगर क्लासिफाई किया जाता है एज माइक्रो, स्मॉल और medium enterprise as per section 7 of the MSMED Act, it commits minimum default of rupees 10 lakh, then it can opt for PPIRP. और it can opt का मतलब कौन है? इट कौन है यहाँ पे? कॉर्पोरेट डेटर खुद। फिर कहा था central government can increase minimum default limit to rupees one crore, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम पे लिमिट कितनी है? दस लाख। कल को अगर सरकार चाहे तो इसको भी बढ़ा के कितना कर सकती है? एक करोड़। अभी प्रेजेंट टाइम पे इसका मतलब सीआईआरपी की अगर हम बात करें तो लिमिट एक करोड़ है, और पीपीआईआरपी की अगर हम बात करें तो लिमिट हमारे पास दस लाख रुपए है। क्या बात समझ में आती है? यस और नो? हाँ सर ये तो इजी है, ठीक है, हम पढ़ चुके हैं। देखा which MSME can not opt for PPIRP, ऐसी कौन सी एमएसएमई है जो नहीं ऑप्ट कर सकती पीपीआईआरपी को? अगर इसका मतलब मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट में लिखूं तो मैं ऐसे बोलता हूं, देखो ध्यान से जरा, मैं ऐसे बोलता हूं, Conditions for making application. ये जो मैं लिखवा रहा हूं ना, ये अपनी BOOKS वगैरह में ही नोट करते चलिएगा, नहीं तो कॉपी में नोट कर लीजिएगा। कह रहे हैं एप्लीकेशन लगाने से पहले एमएसएमई जो कॉर्पोरेट डेटर है उसको कुछ शर्तें पूरी करनी होंगी। लिखा MSME which has completed PPIRP और completed CIRP during the period of 3 years preceding the initiated date. ये क्या है सर? कह रहे हैं अगर पिछले 3 सालों में आपने कभी भी सीआईआरपी या पीपीआईआरपी के एप्लीकेशन इनिशिएट करके कोई रेजोल्यूशन प्लान तैयार किए थे तो इन that situation अब आप 3 सालों तक वापस से एप्लीकेशन नहीं लगा पाएंगे। इसका मतलब ये हो गया कि सर हम ऐसे बोल रहे हैं कि पिछले 3 सालों में अगर कभी हमने मान लीजिए सीआईआरपी या पीपीआईआरपी की प्रोसेस इनिशिएट की थी, रेजोल्यूशन प्लान तैयार करवाए थे और अपनी कंपनी को इंसॉल्वेंसी से बचाया था, तो अगले 3 सालों तक अब आप वापस से पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन नहीं लगा पाएंगे। ठीक सर। सेकंड नंबर पे क्या लिखा है? MSME which is undergoing a CIRP. अगर एक एमएसएमई की ऑलरेडी सीआईआरपी चल रही है तो वापस से पीपीआईआरपी कैसे स्टार्ट कर सकते हो? अब सीआईआरपी चल रही तो सीआईआरपी चल रही तो ना, सीआईआरपी के साथ साथ पीपीआईआरपी भी स्टार्ट कर लोगे, ये पॉसिबल नहीं है। MSME which is undergoing a liquidation under section 33, एक एमएसएमई है जिसकी लिक्विडेशन चल रही है। सर जब सीआईआरपी के बाद लिक्विडेशन हो ही गई है तो अब जब लिक्विडेशन ही चल रही है तो पीपीआईआरपी से आप लिक्विडेशन को बचा नहीं सकते। MSME not eligible to submit a resolution plan under section 29A। हम लोग सेक्शन 29A ऑल्दो पढ़ते तो नहीं है क्योंकि हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो हम लोग को यही याद रखना है कि एमएसएमई एक ऐसी एमएसएमई है जो रेजोल्यूशन प्लान सबमिट नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि कोई रेजोल्यूशन प्लान अप्रूव ही नहीं हो पा रहा, और जब रेजोल्यूशन प्लान अप्रूव ही नहीं हो पा रहा तो फिर काहे की पीपीआईआरपी। आकाश, मैंने ऑलरेडी आपको लिंक ग्रुप में शेयर किया बेटा, ग्रुप में एक बार चेक कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पे हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हमको मिलता है कि सर कौन सी, अ, पीपीआईआरपी, कौन सी एमएसएमई ऐसी है जो पीपीआईआरपी की प्रोसेस को इनिशिएट नहीं कर सकती। हाँ, 3 साल तक ध्यान रखिएगा, एक बार अगर पीपीआईआरपी या सीआईआरपी की प्रोसेस इनिशिएट हो चुकी है तो अगले 3 सालों तक अब आप फिर से पीपीआईआरपी नहीं कर सकते। एक बार जरा सब लोग पढ़ेंगे यहाँ पे और एक बार पढ़कर मेरे को जरा थम्स अप करेंगे अगर आपको समझ में आया है तो, अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज मेरे से पूछिए। एक बार पढ़ लीजिए, कुछ पूछना हो तो प्लीज पूछ लीजिए।
ठीक है, फिर देखिए क्या लिखा है, the financial creditors of the corporate debtor, financial creditors, corporate debtor के financial creditor not being its related party, लेकिन ऐसे फाइनेंशियल क्रेडिटर नहीं होने चाहिए जो कॉर्पोरेट डेटर के रिलेटेड पार्टी हैं। चलिए छोड़िए, financial creditors of the corporate debtor representing such number and such manner as may be specified have proposed the name of the insolvency professional to be appointed as resolution professional for conduct, conducting the PPIRP of the corporate debtor. अब ये इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल कौन है? ये वही 3000 लोगों में से कोई एक होगा जो क्वालिफाइड होगा, एक्सपीरियंस्ड होगा, साथ ही साथ रजिस्टर्ड होगा, एनरोल्ड होगा। इन्हीं इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स में से किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को हम अपनी कंपनी का क्या बना लेंगे? इन्हीं इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल में से हम अपनी इस पीपीआईआरपी के लिए किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को क्या बना लेंगे? रेजोल्यूशन प्रोफेशनल बना लेंगे। नहीं सर, शुभी ऐसे नहीं बोलना, हम ऐसे बोलेंगे कि अगर मान लीजिए कि 1 करोड़ से ऊपर का डिफॉल्ट है तो हम या तो सीआईआरपी में चले जाएं या पीपीआईआरपी में चले जाएं, दोनों ऑप्शन हैं। और अगर एक एमएसएमई होगी तो पीपीआईआरपी में ही आएगी क्योंकि यहाँ पे प्रोसीजर रिलैक्स्ड है, ईजी है। और अगर हम बोलें कि पीपीआईआरपी में आना है तो सिर्फ कॉर्पोरेट डेटर ही आएगा, लेकिन अगर सीआईआरपी में जाना है तो फाइनेंशियल क्रेडिटर, ऑपरेशनल क्रेडिटर भी जा सकता है। तो शुभी, आपके क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में आया, येस और नो? अच्छा, फिर हम लोगों ने बोला कि चलो ये तो समझ में आ गया कि फाइनेंशियल क्रेडिटर्स जो हैं वो यहां पर डिसाइड करेंगे, प्रपोज करेंगे नाम इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल का, लेकिन नाम की अप्रूवल कैसे होगी? तो लिखा सर ध्यान से देखिए क्या लिखा है, the financial creditors of the corporate debtor representing not less than 66%। ये मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे 66% की ही फिगर आएगी। In value of the financial debt due to such creditors have approved the name of RP proposed. तो जो 66% फाइनेंशियल क्रेडिटर्स हैं वो मिलकर डिसाइड करेंगे कि कौन यहाँ पे अपॉइंट होगा एज आरपी। ठीक, फिर पावर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास है, तो सर आरपी का क्या काम है? बेटा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास सिर्फ मैनेजमेंट ऑफ अफेयर्स की पावर है, मतलब बोर्ड ऑफ, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं वो यहाँ पे सिर्फ कंपनी का मैनेजमेंट संभालेंगे। रेजोल्यूशन प्लान तो तैयार यही करवाएगा बेटा, रेजोल्यूशन प्लान कौन तैयार करवाएगा? रेजोल्यूशन प्लान तो आरपी ही करवाएगा, कि वो भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कराएंगे। तो रेजोल्यूशन प्लान जो है वो रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के थ्रू ही होगा, इस चीज का ध्यान रखिएगा। चलो भाई, पहले यहां तक सब कुछ जो पूछना है आप लोग को प्लीज पूछ लीजिए, कुछ भी पूछना हो तो, नहीं तो आगे हम लोग को बस पढ़ते चलना है और समझ में आता चला जाएगा। फिर देखिए क्या लिखा है, declaration by the majority of the directors और partners of the corporate debtor. अच्छा, यहाँ पे डायरेक्टर्स और पार्टनर्स दोनों क्यों लिखे? क्योंकि हम ऐसे बोलते हैं डायरेक्टर्स लिखा हुआ है कंपनी के लिए और पार्टनर्स लिखा हुआ है एलएलपी के लिए। लिखा था majority of the partners और directors of the corporate debtor shall make a declaration stating that an application for initiating PPIRP shall be filed within a definite time period not exceeding 90 days. कह रहे हैं जो मेजॉरिटी ऑफ द पार्टनर्स हैं, मतलब मोर देन 50% और मोर देन 50% जो डायरेक्टर्स हैं, अगर उनका रेजोल्यूशन पास हो जाता है और वो डिक्लेरेशन देते हैं कि हम एक एप्लीकेशन फाइल करते हैं, फाइल करना चाहते हैं पीपीआईआरपी की, तो जैसे ही उन्होंने डिक्लेरेशन फाइल की है उसके 90 दिन के अंदर अंदर पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन फाइल हो जानी चाहिए। PPIRP is not being initiated to defraud any person, उनको डिक्लेरेशन देनी होगी कि जो पीपीआईआरपी की प्रोसेस हो रही है वो किसी पर्टिकुलर पर्सन को डिफ्रॉड करने के लिए, लाइक किसी को धोखा देने के इंटेंशन से नहीं हो रही है। और लिखा the name of the insolvency professional proposed and approved to be appointed as resolution professional by unrelated financial creditor. और इस चीज़ का भी ध्यान देना होगा कि जो रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट किया गया है बाय द फाइनेंशियल क्रेडिटर्स वो कौन है। बिल्कुल ठीक बात है। बोलो बेटा, साथ साथ बोलते चलो तो हमारा काम आसान हो जाएगा, अगर साथ साथ नहीं करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। और ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है सर, हम लोग जल्दी से जल्दी ख़त्म कर पाएंगे इसको, इतनी कोई दिक्कत नहीं होगी सर हम लोग को। हार्डली 3 पेजेस हैं और हम लोग 3 पेजेस को हार्डली नेक्स्ट 1 बजे तक कंप्लीट कर लेंगे, उससे पहले भी हो सकता है, उसके बाद में भी हो सकता है। पहले यहाँ तक बताओ सब कुछ क्लियर है? एक एक पॉइंट पढ़ते चलो बेटा। देखो हमारा एक पॉइंट हो गया एलिजिबिलिटी, पॉइंट नंबर 2 हो गया, पॉइंट नंबर 3 हो गया, पॉइंट नंबर 4 हो गया, पॉइंट नंबर 5 हो गया। बोलो बेटा, चेक करो एक बार। आरपी अपॉइंट मेंबर्स नहीं करेंगे बेटा, आरपी अपॉइंट करेंगे फाइनेंशियल क्रेडिटर्स। कंडीशन का डी पॉइंट हम लोगों ने बोला कि अगर कंपनी के हालात ऐसे हैं कि वो रेजोल्यूशन प्लान सबमिट नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि एक्चुअल में एक रेजोल्यूशन प्लान जो सबमिट करते हैं वो रेजोल्यूशन प्लान इस इंटेंशन से सबमिट किया जाता है कि कंपनी का रिवाइवल हो पाए। लेकिन अगर कंपनी का रेजोल्यूशन प्लान का कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है, कंपनी की लाइबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, एसेट्स बहुत कम हैं, तो ऐसी सिचुएशन में आप पीपीआईआरपी इनिशिएट ही नहीं करवा पाएंगे, फिर तो लिक्विडेशन ही आखिरी प्रोसेस बचेगा। ठीक है, फिर देखिए क्या लिखा, special resolution by corporate debtor. लिखा था resolution approving the filing of application for initiating PPIRP। अगर एक कॉर्पोरेट डेटर पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगाना चाहता है तो पहले उसको एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना होगा और एटलीस्ट 3/4 ऑफ the total number of partners, और अगर एलएलपी है तो एलएलपी में कम से कम 3/4 पार्टनर्स अप्रूवल देंगे तभी कॉर्पोरेट डेटर पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगा पाएगा, अदरवाइज नहीं लगा पाएगा।
ठीक है बेटा, तुम लोग इस टाइम ना थोड़ा सा चैट बॉक्स पे एक्टिव हो जाओ। मैं जैसे जैसे तुमको पूछता जा रहा हूँ वैसे वैसे मेरे को ग्रीन सिग्नल देते जाना, यस यस लिख के देते जाना, तो मैं आगे बढ़ता जाऊंगा, जहां लगेगा वहां रोक देना। तो special resolution by corporate debtor का मतलब क्या है कि अगर कॉर्पोरेट डेटर पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगाना चाहता है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास तो वो लगा सकता है, लेकिन एप्लीकेशन लगाने से पहले कॉर्पोरेट डेटर को बोला गया कि पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगाने से पहले एक जनरल मीटिंग बुलाइएगा, जनरल मीटिंग में स्पेशल रेजोल्यूशन पास करिएगा, जब स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो जाएगा उसके बाद ही आप पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगा पाएंगे। अगर आप एक एलएलपी हैं तो एलएलपी के पार्टनर्स की मीटिंग बुलाइए और उसमें कम से कम थ्री फोर्थ पार्टनर्स अप्रूवल देंगे तो ही आप पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगा पाएंगे, अदरवाइज नहीं लगा पाएंगे। ठीक सर। फिर नीचे आया लिखा approval of the financial creditors. लिखा जब स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो गया then the corporate debtor shall obtain an approval from its financial creditors representing not less than 66%। ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि यहाँ पे हमेशा आपको फिगर जो मिलेगी वो कितनी मिलेगी, 66% in value of the financial debt due to such creditors for the filing of an application for initiating PPIRP. And prior to seeking approval from financial creditors, the corporate debtor shall provide such financial creditors with. कह रहे हैं आप ध्यान से समझिए, कॉर्पोरेट डेटर एप्लीकेशन लगाना चाहते हैं किस चीज की, एप्लीकेशन लगाना चाहते हैं पीपीआईआरपी की, तो कॉर्पोरेट डेटर पहले अपने मेंबर से पूछेंगे स्पेशल रेजोल्यूशन पास करवा के, फिर वो फाइनेंशियल क्रेडिटर्स से पूछेंगे और फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की मीटिंग होगी जिसमें 66% फाइनेंशियल क्रेडिटर्स हमको अप्रूवल देंगे। उनके अप्रूवल मिल जाने के बाद ही हम पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगा पाएंगे, अदरवाइज नहीं लगा पाएंगे। दूसरी चीज हमको ये बोल दी गई कि पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगाने से पहले जब आप फाइनेंशियल क्रेडिटर से ये अप्रूवल ले रहे होंगे कि पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगानी है या नहीं लगानी, तो आप उन फाइनेंशियल क्रेडिटर्स को कुछ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन भी देंगे, जैसे the declaration as referred above. कौन सी डिक्लेरेशन? ये डिक्लेरेशन जो यहां पे दी गई थी, ये डिक्लेरेशन दीजिए। द स्पेशल रेजोल्यूशन और resolution by majority of partners, copy लगाइए एसआर की कि आप ऑलरेडी अपने मेंबर से अप्रूवल ले चुके हैं। अब बेस रेजोल्यूशन प्लान, ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि क्या बीआरपी आपने तैयार किया है, अगर तैयार किया है तो वो which conforms to the requirement in section 54 के, हमको याद करने की जरूरत नहीं है, and such other information and document as may be specified. तो यहां तक देखिए, यहां तक कुछ पूछना हो तो प्लीज पूछ लीजिए, किसी भी तरीके की कोई दिक्कत लगी हो तो प्लीज बताइए। अच्छा, क्या ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे कोई फाइनेंशियल क्रेडिटर्स हो ही ना? मान लो एक ऐसी कंपनी है जो एमएसएमई है जिसमें फाइनेंशियल क्रेडिटर है ही नहीं, फिर क्या होएगा? तो कहते हैं फिर उसकी जगह पे ऑपरेशनल क्रेडिटर्स आ जाएंगे। और यहाँ ध्यान रखिएगा, कोई भी ऐसा बेस रेजोल्यूशन प्लान तैयार नहीं किया जाएगा जो ऑपरेशनल क्रेडिटर्स के अगेंस्ट हो। अगर ऑपरेशनल क्रेडिटर्स का नुकसान हो रहा होगा उस रेजोल्यूशन प्लान के थ्रू, तो हम उस रेजोल्यूशन प्लान को कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। एक रुपए का भी अगर ऑपरेशनल क्रेडिटर्स का नुकसान हो रहा होगा तो हम कभी भी, कभी भी आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट नहीं करेंगे।
इस चीज का आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना होगा सर। चलो मैं आपको एक, एक वो बना के दूं हायरार्की, चलो ध्यान से समझिएगा, लिखिएगा ऐसे कॉपी में, stage number one, stage number one ऐसे बोल रहे हैं, name of insolvency professional to be appointed as resolution professional is to be proposed. तो सबसे पहला काम क्या करना है कि जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल है जिसको आप रेजोल्यूशन प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं उसका नाम प्रपोज करिए। ये इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल वो होगा जो तीन हज़ार लोगों में से होगा, उनमें से आप किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को अपना क्या बनाना चाहते हैं, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं। ठीक, stage number two, proposal to appoint an insolvency professional as resolution professional is approved. तो पहले आप प्रपोज करेंगे, फिर आप उसकी अप्रूवल ले लेंगे। ठीक है, फिर stage number three, declaration by majority of partners LLP के केस में, या फिर मेजॉरिटी ऑफ डायरेक्टर्स। ठीक, फिर स्टेज फोर आएगी, एसआर पास्ड बाय मेंबर्स या फिर resolution passed by three fourth of partners approving PPIRP. <clears throat> फिर stage five, furnishing of information and documents by corporate debtor to financial creditors. Corporate debtor वाला फाइनेंशियल क्रेडिटर्स को इंफॉर्मेशन दी जाएगी, डॉक्यूमेंट्स दिए जाएंगे। Stage six, stage six, approval of financial creditors for making application to initiate to initiate PPIRP. और लास्ट में आया स्टेज नंबर सेवन, जिसमें हमने लिखा application for initiating PPIRP is filed with adjudicating authority. तो हम लोगों ने बोला कि सर ये आपके पास सात स्टेजेस हैं जो आपको कंप्लीट करनी है, जिसके बेसिस पे हम लोगों ने बोला वन बाय वन स्टेप हम लोगों ने नोट कर लिया जो आपको पीपीआईआरपी की प्रोसेस के लिए इनिशिएट करना होगा। क्लियर है बेटा यहाँ तक? देख लीजिए, कुछ पूछना हो तो प्लीज़ बताइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है आपके लिए। अगर आपने ये समझ लिया तो समझ लीजिए काम हो गया, क्योंकि यहीं तक मेन है आपके लिए, समझ लीजिए बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं। स्टेज सिक्स एक बार रीड आउट करूं, क्यों पढ़ने में नहीं आया? Approval of financial creditors for making application to initiate PPIRP. Approval of financial creditor for making application to initiate PPIRP. Stage number seven क्या है? Application for initiating PPIRP is filed with adjudicating authority. अच्छा, इट्स ट्वेल्व थर्टी, मेरे को प्लीज़ एक कॉल आ रही है, मेरे को रिसीव करनी बहुत ज़रूरी है। आप मेरे को दस पंद्रह मिनट का टाइम दे दीजिए बस, मैं आपको बताता हूँ। अभी हुआ है ट्वेल्व थर्टी, मैं आपको ट्वेल्व फोर्टी फाइव पे वापस से मिलता हूँ, ठीक है? जस्ट फिफ्टीन मिनट्स, आप पंद्रह मिनट ब्रेक ले सकते हैं भले ही। और ज़रा जो बच्चे क्लास नहीं ले रहे हैं उनको प्लीज़ बता भी दीजिए कि P P I R P चल रहा है, प्लीज़ ज़रा कर लें। क्लास कब तक चलेगी? ऑलमोस्ट तीन बजे तक, तीन बजे से पहले पहले वाइंड अप हो जाएगी, ठीक है? जस्ट पंद्रह मिनट का ब्रेक, ठीक है? हम स्टार्ट करते हैं, मैं लिख भी देता हूँ, ठीक है? ट्वेल्व फोर्टी फाइव पे अपन स्टार्ट करते हैं। जो बच्चे नहीं हैं उनको बता दीजिए प्लीज़ कि वो भी आ जाए।
हेलो, आवाज आ रही बच्चे? शुरू करें? दीप्ति कहती लिमिट में डाउट है। ओहो दीप्ति, सीआईआरपी की प्रोसेस में एक करोड़ ऑलरेडी हो चुका है और पीपीआईआरपी की प्रोसेस में ये अमाउंट अभी दस लाख है बस। अगर कल को सरकार चाहे तो पीपीआईआरपी की लिमिट को भी दस लाख से एक करोड़ कर सकती है, अभी दस लाख। ठीक है, चलिए बढ़े आगे। तो आपके सामने लिखा है सर, हम लोग कर रहे थे pre packaged insolvency resolution process जो एमएसएमई के लिए थी।
और हम लोगों ने बोला कि यहाँ पे एप्लीकेशन है to initiate pre package insolvency resolution process, यानी जब आप एप्लीकेशन फाइल करेंगे विद द एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी, तो उस एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को एप्लीकेशन फाइल करते समय आपको ये चार चीज़ें भी उसी के साथ अटैच करके देनी है। क्या क्या? पहले नंबर पे जो डिक्लेरेशन है कि आप PPIRP की प्रोसेस को स्टार्ट करवाना चाहते हैं, इस स्पेशल रेजोल्यूशन की कॉपी या रेजोल्यूशन की कॉपी। तो स्पेशल रेजोल्यूशन की कॉपी तब लगेगी जब कंपनी का केस होगा, और रेजोल्यूशन की कॉपी तब लगेगी जब एलएलपी का केस होगा। And the approval of financial creditors for initiating PPIRP, और यहाँ पे जो अप्रूवल होगी वो कितने परसेंट की होगी? 66% की। फिर लिखा था name and the written consent of the insolvency professional, जिसको आपने प्रपोज किया है to be appointed as resolution professional, and his report about eligibility of CD. Eligibility of CD का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो भी, आ, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट किया जाएगा वो यहाँ पर ये बताएगा कि यस, यहाँ पे जो हमारी कंपनी है वो एमएसएमई है और एमएसएमई से होने के नाते वो PPIRP की एप्लीकेशन लगा सकती है, and along with the base resolution plan कि अभी प्रेजेंट टाइम पे हमारे पास इस कंपनी को इंसॉल्वेंसी से बचाने का क्या रेजोल्यूशन प्लान है, उसकी कॉपी अटैच करेंगे। साथ ही साथ declaration regarding the existence of any transaction of the corporate debtor that may be within the scope of provision in respect of avoidance of transaction under chapter 3 or fraudulent or wrongful trading under chapter 6। अब ये क्या है? डिक्लेरेशन दी जाएगी कॉर्पोरेट डेटर के द्वारा कि सर जो ये एप्लीकेशन PPIRP की लगाई जा रही है इसकी वजह से हम एज सच किसी भी तरीके की कोई फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी नहीं करना चाहते। इस PPIRP की एप्लीकेशन को हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि इसके अलावा हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं बचा। अगर कल को ये पता लगता है कि हम ये जो एप्लीकेशन लगा रहे हैं ये फ्रॉडुलेंट इंटेंशन से लगा रहे हैं तो हमारे अगेंस्ट लीगल एक्शंस ले लिए जाएं। और लास्ट में लिखा है information relating to books of accounts of the corporate debtor and such other documents relating to such period as may be specified. या इसके अलावा बोला गया कि आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स की कॉपी भी अटैच करके एप्लीकेशन में देनी होगी, किसको? एनसीएलटी को, जिससे कि ये पता लग जाए कि प्रेजेंट टाइम पे कंपनी की मालिकाना हालत कैसी है। बस, हाँ बिल्कुल सही बात है यश, PPIRP में कोई एक्सटेंशन नहीं मिलती, ये भी एक पॉइंट है, लेकिन हम लोगों ने इस पॉइंट को अलग से इसलिए नहीं लिखा क्योंकि ऑलरेडी हमारे एग्जाम में जो डिस्टिंग्विश बिटवीन आते हैं वो 4 मार्क्स के मैक्सिमम आते हैं, तो उस 4 मार्क्स को देखते हुए हम लोगों ने ऑलरेडी 6-7 डिस्टिंक्शन कर लिए थे, बट हम लोगों ने इसको स्पेसिफाई नहीं किया था, ऑल्दो हमने मेंशन तो कर ही दिया था। आयुषी कहती हैं सर SBEC के पार्ट बी में कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर बता दीजिए। देखिए SBEC के पार्ट बी आप समझिए 35 मार्क्स का पार्ट बी है, 6 चैप्टर है, तो उस 6 चैप्टर में अब क्या मैं अनोखा आपको बताऊं। मेरे को ऐसा लगता है कि environmental law, intellectual property law, ये दोनों चैप्टर ऐसे हैं जो बहुत ईजी हैं। रजिस्टर्स एंड रिकॉर्ड्स की मेंटेनेंस बहुत ईजी है। लेबर लॉ लेंदी है जिसमें चीज़ें याद करने वाली ज़्यादा है, बट वो डिफ़िकल्ट नहीं है।
और ये चारों चैप्टर्स के मैं ऑलरेडी आपको नोट्स भी भेज चुका हूँ, तो आप कोशिश करिए उन्हीं नोट्स से इसको प्रिपेयर कर लीजिए। उन नोट्स में जितना कंटेंट लिखा है वो मोर देन इनफ है। गूगल ड्राइव लिंक आपके पास है, उस गूगल ड्राइव लिंक पर जाइए, आपको चारों ही चैप्टर के नोट्स मिल जाएंगे। जो रिमेनिंग दो चैप्टर्स हैं वो भी हम आपको दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तीन नहीं बेटा, मैंने चार चैप्टर के दिए हैं और वो चारों चैप्टर के नोट्स मोर देन इनफ है। हाँ, नोट्स ऑलरेडी ड्राइव पे है बेटा, आप लोग ड्राइव चेक नहीं करते क्या? चलो अब ध्यान से देखिए, कह रहे हैं अब एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास एप्लीकेशन जा चुकी है और एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास जब एप्लीकेशन चली गई तो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी अब ऑर्डर पास करेगा। एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को ऑर्डर पास करना, देखिए लिखा था adjudicating authority shall within a period of 14 days, mark करिएगा, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को 14 दिन के अंदर अंदर एप्लीकेशन रिसीव करने के 14 दिन के अंदर अंदर ऑर्डर पास करना है, या तो एप्लीकेशन को एडमिट करना है अगर एप्लीकेशन कंप्लीट है, या एप्लीकेशन को रिजेक्ट करना है अगर एप्लीकेशन इनकम्प्लीट है। तो अगर कंप्लीट है तो एप्लीकेशन एडमिट हो जाएगी, अगर इनकम्प्लीट है तो एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। फिर हम लोगों ने बोला the adjudicating authority shall before rejecting an application, किसी एप्लीकेशन को रिजेक्ट करने से पहले adjudicating authority shall give notice to the applicant to rectify the defect in the application within 7 days. अगर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को लगता है कि लगाई हुई एप्लीकेशन पे किसी तरीके का डिफेक्ट है बट उस डिफेक्ट को रेक्टिफाई किया जा सकता है, तो उनको 7 दिन का टाइम देकर उस पर्टिकुलर गलती को रेक्टिफाई करवाया जाएगा और उसके बाद एप्लीकेशन को एडमिट कर लिया जाएगा। अगर उन 7 दिनों में वो गलती रेक्टिफाई नहीं हुई तो फिर हम एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देंगे। बोलो कितना ईजी है। देखो, अच्छा मेरे को सच्ची सच्ची बताओ, अभी तक जितना तुमने किया, क्या तुमने अभी 15 मिनट के ब्रेक में रिवाइज किया? सर 15 मिनट के ब्रेक में हम रिवाइज थोड़ी ना कर रहे थे। मेरा मानना है कि यहाँ तक अगर जितना भी हम लोगों ने कंटेंट किया, अगर तुमको ये आता है तो समझ लो तुमको लगभग पीपीआईआरपी में लगभग हर कुछ आता है। अच्छा, हम लोगों ने जैसे लिखा, देखो यहाँ पे लिखा है पीपीआईआरपी कब से कमेंस होगी? सर जिस दिन एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी आपकी एप्लीकेशन को एडमिट कर लेगी वही पर्टिकुलर डे आपकी कमेंसमेंट डेट बन जाएगी पीपीआईआरपी की। तो लिखा from the date of admission of the application, जिस दिन एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ने आपकी एप्लीकेशन को एडमिट कर लिया उसी दिन से आपकी पीपीआईआरपी कमेंस हो जाएगी। फिर उसके बाद लिखा time limit for completion of PPIRP, तो हम लोगों ने लिखा देखो PPIRP shall be completed within 120 days from the pre packaged insolvency commencement date, और ये कमेंसमेंट डेट है। और pre packaged insolvency commencement date को हमने शॉर्ट में क्या लिखा, पीपीआईसीडी। तो 120 दिन के अंदर अंदर आपको ये सारी प्रोसेस कंप्लीट करनी है। फिर लिखा resolution professional shall submit approved resolution plan within 90 days of PPICD. Commencement date से 90 डेज के अंदर अंदर आपको क्या करना होगा, रेजोल्यूशन प्लान सबमिट करना होगा। तो सर अभी हम लोगों ने ऐसे बोला कि 90 दिन के अंदर अंदर प्लान सबमिट करना पड़ेगा और टोटल 120 दिन है, तो 30 दिन एक्स्ट्रा किस लिए मिले?
तो हम लोगों ने बोला 90 दिन के अंदर आप रेजोल्यूशन प्लान सबमिट करोगे तो 30 दिन का टाइम हम कम से कम एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को भी तो देंगे कि एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी आप चेक करो कि ये रेजोल्यूशन प्लान एक्सेप्ट करना है या नहीं करना। तो हम लोगों ने बोला कि यहाँ पे 90 प्लस 30 डेज का क्या रिलेवेंस है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। क्या लिखा है कि जो रेजोल्यूशन प्रोफेशनल है वो यहाँ पे अप्रूव्ड रेजोल्यूशन प्लान सबमिट करेगा 90 दिन के अंदर। और 90 दिन का यहाँ पे टाइम क्यों लिखा है सर? टोटल जब 120 दिन का टाइम है तो कहते हैं 30 डेज का जो टाइम है वो दिया जाएगा एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को इस डिसीजन को लेने के लिए कि क्या ये रेजोल्यूशन प्लान वो एक्सेप्ट करती है। अगर वो एक्सेप्ट करेगी तो रेजोल्यूशन प्लान फाइनलाइज हो जाएगा, और अगर पीपीआईआरपी की प्रोसेस सक्सेसफुल नहीं हुई तो फिर कॉर्पोरेट डेटर की लिक्विडेशन तय है। और जैसे ही कॉर्पोरेट डेटर की लिक्विडेशन की बात आएगी तुरंत वापस से वही सीआईआरपी के बाद जो लिक्विडेशन के प्रोसीजर थे वही सेम एज इट इज यहाँ पे भी अप्लाई हो जाएंगे। ठीक है, फिर तभी देखिए लिखा है if COC does not approve resolution plan within 90 days, कह रहे हैं अगर मान लीजिए सीओसी ने 90 दिन के अंदर कोई भी प्लान, कोई भी रेजोल्यूशन प्लान अप्रूव नहीं किया, देन आरपी जो रेजोल्यूशन प्रोफेशनल है वो यहाँ पे एक एप्लीकेशन लगाएगा कि पीपीआईआरपी की प्रोसेस को क्या कर दिया जाए, टर्मिनेट। अच्छा, जैसे ही टर्मिनेट होगी तुरंत फिर कंपनी की क्या स्टार्ट हो जाएगी, लिक्विडेशन स्टार्ट हो जाएगी। बोलिए क्या यहां तक कोई दिक्कत, किसी भी तरीके की प्रॉब्लम? या तुम लोग जो भी बच्चे ऑनलाइन बैठे जवाब क्यों नहीं देते पे हैं? पढ़ने वढ़ने का मन है या नहीं है? सर है, है, हम कितनी बार जवाब दें, बार बार चैट बॉक्स पे लिखें क्या? नहीं, थोड़ा थोड़ा लिख लो। ठीक है सर। फिर हमारे सामने आया sir declaration of moratorium and public announcement during PPIRP. Sir अभी हम लोगों ने वैसे मोरेटोरियम हम लोगों ने पढ़ा तो नहीं है सीआईआरपी में, बट फिर भी मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं जिससे कि हमारा ये पॉइंट क्लियर हो जाएगा। तो ध्यान से सुनिएगा। हम लोगों ने बोला मोरेटोरियम एक ऐसा टाइम पीरियड होता है जहां पे ये बोला जाता है कि जब सर कंपनी की सीआईआरपी या पीपीआईआरपी स्टार्ट हो जाती है तो कंपनी के आगे होने वाली बहुत सारी एक्टिविटीज पर रोक लगा दी जाती है। जैसे एग्जांपल देता हूं कि जब कंपनी की सीआईआरपी या पीपीआईआरपी की प्रोसेस स्टार्ट होती है तो कंपनी के ऊपर आप केस फाइल नहीं कर सकते, जो लीगल प्रोसीडिंग्स कंपनी की चल रही हैं उस पर स्टे ऑर्डर लग जाता है, कंपनी के असेट्स को सेल नहीं किया जा सकता। ये मोरेटोरियम पीरियड के दौरान ये पर्टिकुलर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती हैं उस कॉर्पोरेट डेटर पे। तभी यहां पे भी लिखा the adjudicating authority shall on PPICD, PPICD का मतलब pre package insolvency commencement date along with the order of admission. Application तो एडमिट की, साथ ही साथ उन्होंने अनाउंस कर दिया डिक्लेरेशन ऑफ अ मोरेटोरियम, और जैसे ही मोरेटोरियम डिक्लेयर हुआ आपके ऊपर बहुत सारी एक्टिविटीज पर रोक लग जाएगी। Appointing RP named in the application, जो आपने इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल का नाम प्रपोज किया था उसको रेजोल्यूशन प्रोफेशनल बना दिया जाएगा और एक पब्लिक अनाउंसमेंट दे दी जाएगी of initiation of PPIRP by resolution professional. क्यों? क्योंकि जिससे जितने भी लोग हैं जो स्टेक होल्डर्स हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के, उनको पता लग जाए कि कंपनी की पीपीआईआरपी स्टार्ट हो गई है। साथ ही साथ जितने कंपनी के क्रेडिटर्स हैं उनको भी ये पता लग जाए कि पीपीआईआरपी स्टार्ट हो गई है, तो वो अपने क्लेम को रेज कर पाए।
Immediately after his announcement. और मोरेटोरियम कब तक चलेगा? मोरेटोरियम तब तक चलेगा जब तक पीपीआईआरपी खत्म नहीं हो जाता। सीआईआरपी के केस में भी बिल्कुल एग्जैक्टली सेम बात लिखी है, मोरेटोरियम तब तक चलता है जब तक सीआईआरपी कंप्लीट नहीं हो जाता। सौरभ कहते हैं सर अगर एक करोड़ प्लस है तो क्या सीआईआरपी कर सकते हैं आफ्टर पीपीआईआरपी? नहीं, हम लोग ये पढ़ते हैं कि पीपीआईआरपी या सीआईआरपी में कोई आप एक चीज करिए, अगर एक चीज सक्सेसफुल नहीं हुई तो इट डजंट मीन कि दूसरी कर लेंगे, कोई एक ही चीज करेंगे। ठीक है सौरभ, हाँ जी। फिर देखिए क्या हुआ, अब हम लोगों ने बोला list of claims and preliminary information memorandum. Last class में बच्चे हमसे पूछ रहे थे, शायद किसी ने पूछा भी था कि सर ये इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम क्या होता है। इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम का मतलब यहाँ पे ये है कि जो रिजोल्यूशन प्रोफेशनल है वो एक इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम तैयार करता है जिसमें वो उस पर्टिकुलर कॉर्पोरेट डेटर की सारी बेसिक इंफॉर्मेशन नोट करता है। जैसे कितने कितने क्रेडिटर्स का क्लेम आया, उनके कितने कितने क्लेम्स थे, कितने कितने क्रेडिटर्स सिक्योर्ड है, कितने अनसिक्योर्ड है, सिक्योर्ड क्रेडिटर्स का अमाउंट क्या है, अनसिक्योर्ड का अमाउंट क्या है, सिक्योर्ड क्रेडिटर्स में कितने क्रेडिटर्स ऐसे हैं जिनकी सिक्योरिटी अभी अवेलेबल है, उन सिक्योरिटीज की क्या वैल्यू है, फिर उसके बाद गवर्नमेंट के ड्यूज कितने हैं, वर्कर्स के ड्यूज कितने हैं, ये सारी चीजें इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम में तैयार की जाती हैं। तभी लिखा था corporate debtor shall within two days of PPICD submit to the resolution professional the following information namely. कह रहे हैं जैसे ही आपकी pre pre packaged insolvency commencement date आएगी, तुरंत उसके दो दिन के अंदर कंपनी आपकी जिम्मेवारी बनती है, एलएलपी आपकी जिम्मेवारी बनती है जिसकी पीपीआईआरपी स्टार्ट हुई है, कि आप अपने रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को नीचे दी हुई बेसिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करिए जिससे कि वो अपना रेजोल्यूशन प्लान तैयार कर सके, इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम तैयार कर सके। तो लिखा a list of claims along with the details of the respective creditors. तो जो आपकी क्लेम्स हैं, जो क्रेडिटर्स हैं उनका amount, their security interest and guarantee if any, and a preliminary information memorandum containing information relating relevant for formulating a resolution plan. इसके साथ साथ आप उनको वो बेसिक इंफॉर्मेशन दीजिए जिससे कि वो अपना रेजोल्यूशन प्लान तैयार कर सके। सोफिया कहती है सर आप जब लिखवा के पढ़ाते हो वो अच्छे से याद रहता है, लेकिन जब मॉड्यूल से रीड करवाते हो तो ऊपर से जाता है। ओहो, ऐसा नहीं है सोफिया, आप इसको ध्यान से सुनिए। असल में होता क्या है, जब हम चीज़ें पढ़ रहे होते हैं ना तो अगर हल्का सा भी लिंक टूटता है ना तो दिक्कत हो जाती है। तो जहां लिंक टूटेगा वहां आपको ऐसा ही लगेगा कि आपको एकदम से क्या ही हो गया, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि ऐसा कोई प्रॉब्लम है। मैं वापस एक बार रिपीट कराता हूँ, चलिए आप समझते चलिए। एक बार वापस हम लोग स्टार्टिंग में आते हैं और मैं आपको हटा हल्का हल्का सा रिकॉल कराता हूँ। चलो देखो, ध्यान से सुनिएगा सब लोग, बहुत ध्यान से समझिएगा सर। यहाँ पे कह रहे हैं, यहाँ पे हम लोगों ने पहले बोला कि पीपीआईआरपी की एलिजिबिलिटी क्या है, तो हम लोगों ने बोला पीपीआईआरपी सिर्फ उन्हीं ऑर्गेनाइजेशंस के लिए हैं जो एमएसएमई सेक्टर में हैं, like micro small and medium. और उस केस में भी हमको बोला गया कि सिर्फ कॉर्पोरेट डेटर ही पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगा सकता है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के सामने। और जब पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगाई जाती है तो उस केस में डिफॉल्ट होना चाहिए कम से कम कितने रुपए का, दस लाख रुपए का। चलो मैं कलर भी चेंज कर देता हूं जिससे आपको पता लगे। तो कॉर्पोरेट डेटर ही एप्लीकेशन लगाता है, और कॉर्पोरेट डेटर कब एप्लीकेशन लगा सकता है, जब वो एमएसएमई हो और डिफॉल्ट हुआ हो कितने रुपए का, दस लाख रुपए का। बिल्कुल ठीक बात है।
कोई बात नहीं दीपांशु, आओ हम लोग वापस से स्टार्ट करते हैं। कह रहे हैं अभी सर जो डिफॉल्ट का अमाउंट है वो 10 लाख रुपए है, क्या कल इसको बढ़ाकर 1 करोड़ किया जा सकता है? बिल्कुल, अगर सरकार कल को चाहे तो इस 10 लाख को 20 लाख कर सकती है, 30 लाख कर सकती है, 40 लाख कर सकती है, मैक्सिमम कितना कर सकती है? 1 करोड़, 1 करोड़ से ज्यादा नहीं कर सकती। फिर लिखा सर कौन कौन सी ऐसी एमएसएमई है जो पीपीआईआरपी की प्रोसेस को नहीं इनिशिएट कर सकती? तो हम लोगों ने बोला ऐसा कोई कॉर्पोरेट डेटर जो पिछले 3 सालों में ऑलरेडी पीपीआईआरपी या सीआईआरपी की प्रोसेस को एक बार इनिशिएट करा चुका है तो वो अगले 3 सालों तक अब इस पर्टिकुलर प्रोसेस को वापस से इनिशिएट नहीं करा सकता। कह रहे हैं अगर किसी पर्टिकुलर एमएसएमई का या कॉर्पोरेट डेटर का ऑलरेडी सीआईआरपी प्रोसेस चल रहा है तो सीआईआरपी प्रोसेस चलने के दौरान वो पीपीआईआरपी की प्रोसेस को स्टार्ट नहीं कर सकता। अगर कोई पर्टिकुलर एमएसएमई प्रेजेंट टाइम पे लिक्विडेशन में है तो ऐसा जब वो ऑलरेडी लिक्विडेशन में जा चुकी है तो अब वो पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन नहीं लगा सकती। चौथे नंबर पे हम लोगों ने बोला अगर कोई कॉर्पोरेट डेटर ऐसा है जिसके पास कोई रिजोल्यूशन प्लान है ही नहीं, कोई कॉर्पोरेट डेटर ऐसा है जिसकी मालिकाना हालत बहुत खराब है, जिसकी लाइबिलिटीज बहुत ज़्यादा है और एसेट्स बहुत कम है, तो किसी भी तरीके का रिजोल्यूशन प्लान वहां पे सक्सेसफुल नहीं होगा, तो वो पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन नहीं लगा सकता। इजी। मेरे को बस साथ ही साथ बताते चलना कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, क्योंकि अब देखो मैं स्टार्टिंग से तुमसे हर एक स्टेप पे पूछ रहा था तुमको समझ में आ रहा है, तो तुम लोग बोल रहे थे हाँ आ रहा है आ रहा है आ रहा है। आखिरी में आते आते जब हम लोगों ने 60% के आसपास पीपीआईआरपी कंप्लीट कर लिया तो आप बोल रहे हो सब ऊपर से जा रहे हैं। तो मेरे को साथ साथ बताते चलो ना, जहां दिक्कत लगी वहीं रोक देना, ठीक है। फिर नीचे आए, देखो फिर क्या लिखा, approval of the name of RP. कह रहे हैं यहाँ पे आरपी जो रिजोल्यूशन प्रोफेशनल है उसको अपॉइंट किया जाना है। तो हम लोगों ने बोला पहले लिखा था प्रपोजल और फिर लिखा अप्रूवल। तो पहले प्रपोजल दिया जाएगा, प्रपोजल देने के तुरंत बाद यहाँ पे क्या दिया जाएगा, अप्रूवल दिया जाएगा। तो पहले आरपी का नाम प्रपोज किया जाएगा और फिर आरपी के नाम के रिगार्डिंग अप्रूवल ली जाएगी, और अप्रूवल किससे ली जाएगी, फाइनेंशियल क्रेडिटर से। फाइनेंशियल क्रेडिटर अप्रूवल देंगे, 66% की अप्रूवल देंगे, तो हम बोल देंगे कि वही इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल यहाँ पे आरपी बन गया। अच्छा, मैं यहाँ पे सीआईआरपी से अगर कंपेयर कराऊं तो वहां पे हम लोगों ने ऐसे पढ़ा था कि सर कोई इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल होता है उसी को हम रिजोल्यूशन प्रोफेशनल का नाम देते हैं, इसी को हम प्रपोज करते हैं पहले, और जब हम प्रपोज करते हैं तो प्रपोज्ड आईआरपी नाम देते हैं, फिर इसको हम आईआरपी बनाते हैं और फिर हम उसको रिजोल्यूशन प्रोफेशनल बनाते थे। बट यहाँ पे बहुत सिंपल है, यहाँ पे आईपी है और सीधे हमने उसको रिजोल्यूशन प्रोफेशनल बना दिया, हमने आईआरपी और आईआरपी नहीं बनाया। इस चीज का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। फिर लिखा sir declaration by the majority of the directors और पार्टनर्स टू इनिशिएट सीआईआरपी, पीपीआईआरपी। कह रहे हैं जब भी कोई पर्टिकुलर कॉर्पोरेट डेटर पीपीआईआरपी की एप्लीकेशन लगाना चाहता है तो पहले उसके जो डायरेक्टर्स हैं या एलएलपी के जो पार्टनर्स हैं वो एक डिक्लेरेशन देते हैं। वो डिक्लेरेशन इस चीज़ की देते हैं कि 90 दिन के अंदर अंदर वो सारी एप्लीकेशन तैयार कर लेंगे। साथ ही साथ वो ये भी बोलते हैं कि वो जो पीपीआईआरपी की प्रोसेस इनिशिएट करना चाहते हैं उससे किसी भी पर्टिकुलर पर्सन को कोई भी नुकसान नहीं होगा, मतलब किसी को धोखा देने के इंटेंशन से हम पीपीआईआरपी की प्रोसेस को स्टार्ट नहीं कर रहे। साथ ही साथ जो नाम यहाँ पे प्रपोज किया जाता है और अप्रूव किया जाता है एज रेजोल्यूशन प्रोफेशनल, वो अनरिलेटेड फाइनेंशियल क्रेडिटर्स करते हैं, मतलब अप्रूवल हमेशा फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की तरफ से ही आएगी। जैसे ही डायरेक्टर्स अपने डिक्लेरेशन दे देते हैं, एक जनरल मीटिंग बुलाई जाएगी, उस जनरल मीटिंग में स्पेशल रेजोल्यूशन पास कराया जाएगा अगर कंपनी का केस है, अगर एलएलपी का केस है तो पार्टनर्स की मीटिंग बुलाई जाएगी और थ्री फोर्थ अप्रूवल ली जाएगी और जैसे ही अप्रूवल आएगी उसके बाद ही आप एप्लीकेशन लगा पाएंगे, अदरवाइज एप्लीकेशन नहीं लगा पाएंगे। एप्लीकेशन लगाने से पहले आपको अपने फाइनेंशियल क्रेडिटर से भी एप्लीकेशन, अ, अप्रूवल लेनी है। इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि आप पहले डायरेक्टर से डिक्लेरेशन लेंगे, डायरेक्टर्स की डिक्लेरेशन आने के बाद स्पेशल रेजोल्यूशन पास होगा और तीसरे नंबर पे अप्रूवल ऑफ फाइनेंशियल क्रेडिटर्स आएगा। तो अगर मैं हायरार्की चलाऊं तो कुछ इस तरीके से चलेगा कि पहले डिक्लेरेशन आएगी और डिक्लेरेशन किसके पास से आएगी, डिक्लेरेशन आएगी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास से। दूसरे नंबर पे अगर मैं बोलूं तो दूसरे नंबर पे हम ऐसे बोल रहे हैं कि अप्रूवल आएगी और अप्रूवल किसकी आएगी, सर जनरल मीटिंग बुलाई जाएगी, उसमें एसआर पास किया जाएगा। तीसरे नंबर पे फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की मीटिंग होगी, फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की मीटिंग होगी और फाइनेंशियल क्रेडिटर्स में 66% लोगों की अप्रूवल ली जाएगी। क्या ये बात क्लियर है? हिमांशु एक क्वेश्चन पूछते हैं, सर मेरे को एक बार एसआर वाला पॉइंट बता दो, वाइंडिंग अप वाला वो रिकंसाइल नहीं हो पा रहा। अरे कुछ नहीं है, वाइंडिंग अप वाला एसआर ये कहां से आ गया हिमांशु, कौन से वाइंडिंग अप कहां से ले आए? वाइंडिंग अप तो छोड़े हुए घंटा हो गया हम लोग को, अभी उसको रुक जाओ। हाँ, तो हम लोगों ने बोला कि सर यहाँ पे जो फाइनेंशियल क्रेडिटर्स हैं वो अप्रूवल देंगे, तो इसका मतलब पहले नंबर पे डिक्लेरेशन आएगी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से, दूसरे नंबर पे जनरल मीटिंग बुलाई जाएगी जहां एसआर पास किया जाएगा, तीसरे नंबर पे फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की मीटिंग बुलाई जाएगी जहां पे छाछठ परसेंट फाइनेंशियल डेट्स ओन करने वाले फाइनेंशियल क्रेडिटर्स अपनी अप्रूवल देंगे। जब ये सारी अप्रूवल कंप्लीट हो जाएगी तो हम एप्लीकेशन लगाएंगे फाइनली पीपीआईआरपी की, किसके पास, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास। जब एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास एप्लीकेशन लगाएंगे तो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी हमारी एप्लीकेशन एक्सेप्ट भी कर सकती है, रिजेक्ट भी कर सकती है। जिस दिन एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी हमारी पीपीआईआरपी के एप्लीकेशन को एडमिट कर लेगी वही दिन हमारा बन जाएगा पीपीआईसीडी। पीपीआईसीडी का मतलब pre packaged insolvency commencement date. जो pre packaged insolvency commencement date होगी उसके 120 दिन के अंदर आपकी ये पूरी पीपीआईआरपी खत्म हो जानी चाहिए। जो पीपीआईआरपी की प्रोसेस जब स्टार्ट होगी तो उसके 90 दिन के अंदर आपको एक रेजोल्यूशन प्लान सबमिट करना होगा। ये resolution plan approved resolution plan होगा। अप्रूव्ड का मतलब कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स जिसमें फाइनेंशियल क्रेडिटर्स होंगे वो यहाँ पे अप्रूवल देंगे कि इस पर्टिकुलर रेजोल्यूशन प्लान को अप्रूवल करने हैं या नहीं देनी है। और जो अप्रूवल होगी वो 90 डेज में होगी। क्यों? क्योंकि 90 डेज के बाद 30 दिन का टाइम हम एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को भी देंगे कि एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ये चेक कर सके, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ये चेक कर सके कि इस पर्टिकुलर प्री पैकेज को, इस रेजोल्यूशन प्लान को अप्रूवल देनी भी है या नहीं देनी, उस चीज को यहाँ पे चेक किया जाएगा। और लास्ट में बोला कि हम लोग, अ, अगर 90 दिन के अंदर किसी भी तरीके की एप्लीकेशन को सबमिट ना कर पाए तो फिर रेजोल्यूशन प्लान, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल क्या करेगा, हमारी पीपीआईआरपी की टर्मिनेशन करेगा। क्या करेगा? टर्मिनेशन करेगा। फिर हम लोगों ने बोला जैसे ही पीपीआईआरपी स्टार्ट हो जाएगी एक मॉरेटोरियम टाइम पीरियड स्टार्ट हो जाएगा और मॉरेटोरियम टाइम पीरियड तब खत्म होगा जब पीपीआईआरपी की प्रोसेस भी खत्म हो जाएगी।
फिर उसके बाद हम लोगों ने बोला कि सर एक लिस्ट ऑफ क्लेम तैयार किया जाएगा। क्यों? क्योंकि हम ऑलरेडी पब्लिक अनाउंसमेंट दे चुके हैं। उस पब्लिक अनाउंसमेंट के थ्रू जितने भी क्रेडिटर्स होंगे वो अपने क्लेम को रेस करेंगे। जो रिजोल्यूशन प्रोफेशनल होगा वो लिस्ट ऑफ क्लेम तैयार करेगा और एक प्रीलिमिनरी इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम तैयार किया जाएगा, जिससे कि कंपनी का पूरा ढांचा हमारे सामने आ जाए कि कंपनी की प्रेजेंट टाइम पे सिचुएशन कैसी है। अब बताओ, देखो हम लोगों ने हार्डली पाँच से सात मिनट के अंदर सारी चीज रिवाइज की। एक बार जरा चेक करेंगे आप, कुछ पूछना है तो प्लीज पूछिए मेरे से, अभी पूछ लो। और देखो एक चीज मैं आपको तुरंत यही करा देता हूं, management of affairs of corporate debtor, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो हम लोगों ने बोला था जब सीआईआरपी होती है सर तो मैनेजमेंट चला जाता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के हाथों में, लेकिन जब पीपीआईआरपी होती है, सॉरी जब सीआईआरपी होती है तो कंट्रोल चला जाता है रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के हाथों में। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं किसकी, आ, बात करते हैं पीपीआईआरपी की, तो मैनेजमेंट का कंट्रोल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास ही रहता है। तो यहाँ पे लिखा देखो, during the PPIRP period the management of the affairs of the corporate debtor shall continue to vest in the board of directors और the partners of the corporate debtors who shall make every endeavour to protect and preserve the value of the property of the corporate debtor and manage its operation as a going concern. बिल्कुल ठीक बात है। 361 का कहीं रेलेवेंस नहीं है सर हमारे मॉड्यूल में, तो उसको सौरभ अलग से करने की जरूरत नहीं है। ठीक है सर। फिर हम लोगों ने बोला एक कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स बनाई जाएगी। कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स किसके लिए बनाई जाएगी? तो हम लोगों ने बोला जो कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स है वो कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स बनेगी फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की। तो अभी देखो लिखा द रेजोल्यूशन प्रोफेशनल, ये जिम्मेवारी किसकी है? रेजोल्यूशन प्रोफेशनल की जिम्मेवारी है कि pre packaged insolvency commencement date के सात दिन के अंदर अंदर एक सीओसी बनाई जाए based on the list of claims confirmed and updated regularly. जो क्लेम्स आए हैं उनके बेसिस पे फाइनेंशियल क्रेडिटर्स आएंगे और फाइनेंशियल क्रेडिटर्स के बेसिस पे यहाँ पे हम लोग सीओसी बना देंगे। The first meeting of the committee of creditors shall be held within seven days of the constitution of the COC following the provision of section 21। तो हम लोगों ने बोला कि जैसे ही सीओसी बनेगी, सीओसी बनते ही आपको सात दिन के अंदर पहली सीओसी की मीटिंग करानी। क्या हो गया तुम लोग को? सर फाइनेंशियल क्रेडिटर की दो बार अप्रूवल, किस चीज के रिगार्डिंग दो बार अप्रूवल बेटा? अप्रूवल किस चीज की यहाँ पे? यहाँ सीओसी तो अभी तक बनी नहीं थी, ऊपर तो खाली हम लोग खाली अपने फाइनेंशियल क्रेडिटर से अप्रूवल ले रहे थे, यहाँ पे तो सीओसी अब बनी है। और sir sorry for disturbance but sir register and record के जो आपने नोट्स प्रोवाइड किए हैं छः पेजेस के, दे आर इनफ। हाँ आयुषी, बस उसमें एक छोटी सी चीज़ ऐड ऑन करनी है। वो छः पेजेस जो मैंने आपको भेजे हैं उसके अलावा मैंने क्लास में नोट्स बनाए थे, वो और ऐड ऑन कर लीजिएगा, जहाँ पे हम लोगों ने बोला था कि कौन कौन से रजिस्टर एंड रिकॉर्ड्स मेंटेन करने होते हैं कंपनी को, तो वो ऐड ऑन करिएगा, बाकी और कोई दिक्कत नहीं।
ठीक है, हाँ जी। अच्छा, फिर हम लोगों ने बोला, देखो क्या लिखा है, vesting management of corporate debtor with resolution professional. ये क्या है सर? अभी तो हम ऊपर पढ़कर आए, अगर हम ये पढ़ें तो हम लोगों ने देखो बोला कि जो मैनेजमेंट ऑफ अफेयर्स है कॉर्पोरेट डेटर का, वो तो कंपनी के बोर्ड के हाथों में ही रहता है। तो फिर यहाँ पे हम कंपनी के कॉर्पोरेट डेटर के मैनेजमेंट को रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को क्यों दे रहे हैं? कह रहे कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जिन सर्कमस्टांसेस में हम कंपनी का मैनेजमेंट दे दें किसके हाथों में, हम कंपनी का मैनेजमेंट दे दें किसके हाथों में, हम कंपनी का मैनेजमेंट दे दें रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के हाथों में। तो हम लोगों ने बोला जनरली तो सर ऐसे होता है कि जो कॉर्पोरेट डेटर का मैनेजमेंट है वो कॉर्पोरेट डेटर का मैनेजमेंट हमेशा किसके पास रहता है? जनरली ये बोर्ड के पास ही रहता है। लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केसेस ऐसे हो सकते हैं जिन एक्सेप्शनल केसेस में जो मैनेजमेंट है वो मैनेजमेंट किसके हाथों में आ जाए, वो बोर्ड की जगह पर मैनेजमेंट आ जाए किसके हाथों में, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के हाथों में। किसके हाथों में? रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के हाथों में। नहीं हिमांशु, देखो आ, मेरे को नहीं लगता कि यहाँ पे आपसे बहुत ज़्यादा प्रोसीजर पूछा जाएगा, आपसे कोई एक स्पेसिफिक पॉइंट पे क्वेश्चन पुटअप किया जाएगा, इसीलिए हम लोग सारे सारे पॉइंट कर रहे हैं, छोड़ नहीं रहे। तो एज सच प्रोसीजर पूछा जाएगा तो प्रोसीजर तो बड़ा लंबा हो सकता है, तो उस प्रोसीजर में तो आप जितना मर्जी पॉइंट लिखना चाहें लिख सकते हैं, बट प्रोसीजर इतनी जल्दी पूछा नहीं जाता। फिर लिखा देखिए, at any time during PPIRP. अब ध्यान से देखिए, कह रहे हैं पीपीआईआरपी चल रही है, पीपीआईआरपी चल रही है मतलब 120 दिन का टाइम चल रहा है। COC can decide by a vote of not less than 66%। देखो ये तो बहुत आसान हो गया सर कि जहां पे भी पीपीआईआरपी है वहां पीपीआईआरपी में 66% की ही अप्रूवल लेनी है फाइनेंशियल क्रेडिटर्स। तो लिखा जो सीओसी है वो 66% की अगर वोटिंग देता है of the voting share, resolves to vest the management of the corporate debtor with the resolution professional. कह रहे हैं अगर वैसे तो बाय डिफॉल्ट मैनेजमेंट की पावर बोर्ड के पास है, लेकिन अगर मान लो कि उस पर्टिकुलर पीपीआईआरपी के दौरान फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की सीओसी की मीटिंग होती है और उस सीओसी की मीटिंग में 66% क्रेडिटर्स कहते हैं कि ये मैनेजमेंट दे दिया जाए रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को, तो फिर दिया जाएगा। The resolution professional shall make an application for this purpose to the adjudicating authority. जैसे ही सीओसी की मीटिंग में यह बोला जाएगा कि मैनेजमेंट दे दिया जाए रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल तुरंत एक एप्लीकेशन फाइल करेगा एनसीएलटी को, and AA adjudicating authority shall pass an order vesting the management of corporate debtor with the resolution professional if it is of the opinion that अगर ऐसा महसूस होता है कि जो एग्जिस्टिंग कॉर्पोरेट डेटर का मैनेजमेंट है वो फ्रॉडलेंट मैनर में बिजनेस को कर रहा था, that the affairs of the corporate debtor have been conducted in a fraudulent manner और there has been gross mismanagement of the affairs of the corporate debtor, या फिर ऐसा नजर आ रहा है कि कॉर्पोरेट डेटर के केस में कुछ गड़बड़े चल रही हैं, ऐसी सिचुएशन में हम मैनेजमेंट किसको दे देंगे, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को। अब मेरा क्वेश्चन सुनिएगा। वैसे हम लोगों ने बोला कि रेजोल्यूशन, जैसे हम लोगों ने बोला कि जो पीपीआईआरपी की प्रोसेस है उस पीपीआईआरपी की प्रोसेस में जो मैनेजमेंट होता है वो रहता है बोर्ड के पास, या हम बोलते हैं कि एलएलपी की रेगुलेटरी बॉडी के पास, या हम बोलते हैं पार्टनर्स के पास। बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन पीपीआईआरपी में ही कुछ केसेस ऐसे हो सकते हैं, कुछ इससे ऐसे स्पेशल केस हो सकता है जहां पे मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी जाए किसको, आरपी को। किसको दे दी जाए, आरपी को। और आरपी यहां पे कौन होगा, तो हम लोगों ने बोला आरपी तो वही है जो ऑथराइज किया गया है। लेकिन कैसे, कहते हैं ये तभी पॉसिबल है जब पहले सीओसी की मीटिंग हो और वहां पे 66% की अप्रूवल आए, और अप्रूवल आए कि मैनेजमेंट किसको दे दिया जाए, that management किसको दे दिया जाए, it should be in the hands of resolution professional. ये पहली चीज। दूसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे आपसे यहाँ पे बोला गया सर, ध्यान से सुनिएगा, कि जैसे ही एज सच रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के फेवर में ये पर्टिकुलर रेजोल्यूशन पास होगा, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल तुरंत एक एप्लीकेशन लगाएगा किसको, एप्लीकेशन लगाएगा एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को कि एज सच ऐसा डिसीजन लिया गया है। अगर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को ये सेटिस्फेक्शन मिल जाती है कि यस ग्रॉस मिसमैनेजमेंट है, <clears throat> gross mismanagement है या फिर फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज हो रही हैं, तो ये मैनेजमेंट किसको दे दिया जाएगा, ये मैनेजमेंट दे दिया जाएगा किसको, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल। क्या बात समझ में आती है? हाँ, ये बिल्कुल सिमिलर है, इसीलिए तो हम लोगों ने सीआईआरपी के बाद पीपीआईआरपी किया, क्योंकि अच्छा बस ये सिमिलर ध्यान रखिएगा, ये सिमिलर नहीं है सर। क्यों? क्योंकि यहां पर तो हम लोगों ने बोला सीआईआरपी के केस में तो पहले दिन से ही मैनेजमेंट रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के हाथों में आ जाता है, और वहां पे भी हम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल नहीं लिखते बल्कि आईआरपी लिखते हैं। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे वो आईआरपी ही होता है, लेकिन यहाँ पे आईआरपी नाम का कुछ होता नहीं है, यहाँ पे सीधे हम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल ही वर्ड यूज करते हैं। क्या बात समझ में आ रही है? हाँ जी सर। देखो अब उसके बाद सर फाइनली वाइंडिंग अप पे आ रहे हैं हम लोग, खत्म कर रहे हैं इसको, आखिरी 3 से 4 हेडिंग रह गई हैं। 2 मिनट का टाइम ले लीजिए फिर से और एक बार पढ़ लीजिए, सोच लीजिए, कुछ पूछना हो तो प्लीज पूछ लीजिए, कुछ भी पूछना हो तो प्लीज पूछिए, बाद में मौका नहीं मिलेगा। हाँ तो यही तो बोल रहे हैं बेटा हिमांशु कि जब हम लोग सीआईआरपी की प्रोसेस करते हैं तो वहां पे तो हम तुरंत ही आरपी का नाम प्रपोज कर देते हैं, लेकिन वहां पे आरपी नहीं लिखते, आईआरपी लिखते हैं वहां पे तो। लेकिन क्रेडिटर लगाता था ना, सेक्शन 7 में फाइनेंशियल क्रेडिटर के लिए मैंडेटरी होता था, सेक्शन 9 में ऑपरेशनल क्रेडिटर के लिए ऑप्शनल होता था, सेक्शन 10 में कॉर्पोरेट डेटर के लिए मैंडेटरी होता था कि आपको एक आईआरपी का नाम प्रपोज करना है।
और यहाँ पे हम आईआरपी का नाम थोड़ा ना प्रपोज कर रहे हैं, यहाँ पे तो हम बोल रहे हैं कि मैनेजमेंट आरपी को दे दो। तो मैं हिमांशु कहाँ पे हो? दिल्ली में, दिल्ली में हो? यहाँ नहीं आए? लिक्विडेशन और मोरेटोरियम अभी करेंगे, मोरेटोरियम, मोनोटोरियम नहीं, मोरेटोरियम अभी करेंगे सर। हाँ, इसके बाद वाटर फॉर अरेंजमेंट ही होगा, इसके जस्ट तुरंत बाद हम लोग वाटर फॉर अरेंजमेंट ही करेंगे, जिससे कि हमारी लिक्विडेशन खत्म हो जाएगी। उसके बाद हम मोरेटोरियम करेंगे, हमारा सीआईआरपी भी खत्म हो जाएगा। दो ही चीजें इसके बाद हम करेंगे सर, दो चीजें हम करेंगे। दो चीजें कौन कौन सी, एक वाटर फॉर अरेंजमेंट और एक करेंगे हम मोरेटोरियम। हाँ जी, चलो आओ फटाफट से इसको भी वाइंड अप करते हैं। अब कुछ बचा नहीं है सच, बहुत सिंपल सी बात की है, सिर्फ जस्ट एक प्रोसीजर दिया हुआ है और इस प्रोसीजर में ऐसा कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात करा देता हूँ, जरा ध्यान से समझेंगे। देखिए लिखा क्या है, करें स्टार्ट। बेटा हिमांशु तुमने सुना ही नहीं है इसका मतलब स्टार्टिंग में मैं बोल रहा हूँ यहाँ आईआरपी होता ही नहीं है, तुम बार बार आईआरपी बीच में लेकर आ रहे हो, तुम बहुत कंफ्यूज हो अभी। पहले पुरानी चीज को रिवाइज करो बेटा। पीपीआईआरपी की प्रोसेस में आईआरपी होता ही नहीं है, कहां से आईआरपी आ गया? पीपीआईआरपी की प्रोसेस में आईआरपी नहीं होता बेटा, यहाँ पे सिर्फ सीधे सीधे रेजोल्यूशन प्रोफेशनल आता है। चलिए देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, consideration and approval of resolution plan. लिखा था corporate debtor shall submit the base resolution plan. तो ध्यान रखिए कॉर्पोरेट डेटर ने खुद अपने लिए क्या बनाया, एक बेस रेजोल्यूशन प्लान बनाया और उन्होंने सबमिट कर दिया रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को within two days of PPICD and the resolution professional shall present it to the COC. तो हम लोग प्रोसीजर कुछ इस तरीके से बोल रहे हैं कि जो कॉर्पोरेट डेटर है उसने बनाया बीआरपी, कॉर्पोरेट डेटर के बीआईआर, बीआरपी बनाने के बाद कॉर्पोरेट डेटर ने इस बीआरपी को किसको हैंड ओवर कर दिया, इसको हैंड ओवर कर दिया रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को। फिर रेजोल्यूशन प्रोफेशनल ने इसी बीआरपी को किसके सामने प्रेजेंट कर दिया, सीओसी के सामने प्रेजेंट कर दिया। पहले देखो ये समझ में आया क्या बोला हम लोगों ने, कॉर्पोरेट डेटर ने बीआरपी बनाया, कॉर्पोरेट डेटर ने बीआरपी बनाने के बाद रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को दिया, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल ने उस बीआरपी की कॉपी को किसके सामने प्रेजेंट किया, सीओसी के सामने प्रेजेंट किया। ठीक, नाउ सीओसी में provide the corporate debtor an opportunity to revise the base resolution plan prior to its approval or invitation of prospective resolution applicants.
कह रहे हैं यहाँ पर जो सीओसी है वो सीओसी कॉर्पोरेट डेटर को यहाँ पे अपॉर्चुनिटी दे सकती है कि आप अगर अपने बीआरपी बेस रेजोल्यूशन प्लान में किसी तरीके का चेंज करना चाहें तो कर लीजिए, क्योंकि आप अगर चेंज नहीं करेंगे तो हम बाकी रेजोल्यूशन एप्लीकेंट से पूछेंगे कि उनके पास कोई और दूसरे तरीके का रेजोल्यूशन प्लान है। अगर कोई दूसरा रेजोल्यूशन प्लान हुआ तो हम उसको भी एक्सेप्ट कर सकते हैं। The COC may approve the base resolution plan for submission to the adjudicating authority if it does not impair any claim owed by the corporate debtor to the operational creditor. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझिएगा। सीओसी कहता है कि हम इस बीआरपी को एक्सेप्ट कर लेंगे अगर, बहुत ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, सीओसी कहता है हम बीआरपी को एक्सेप्ट कर लेंगे और बीआरपी को एक्सेप्ट करके एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास भेज भी देंगे अगर वो बेस रेजोल्यूशन प्लान किसी भी तरीके से ऑपरेशनल क्रेडिटर के किसी भी क्लेम को नेगेटिवली इफेक्ट नहीं करेगा। तो ये ध्यान रखिएगा कि अगर ऑपरेशनल क्रेडिटर का पीपीआईआरपी के प्रोसेस के दौरान एक रुपए का भी नुकसान हो रहा होगा तो हम रेजोल्यूशन प्रोसेस को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेंगे। सौरभ कहते हैं सर एक फंडामेंटल क्वेश्चन है कि क्या क्रेडिटर्स को बिजनेस की नॉलेज होती है सो दे कैन अप्रूव? इसीलिए तो इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम बनाया बेटा, ठीक है सौरभ, इसीलिए हम लोगों ने इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम बनाया कि क्रेडिटर्स को ना इंफॉर्मेशन मिल जाए, ठीक है। अब ध्यान से क्या बोला हम लोगों ने, सीओसी बेस रेजोल्यूशन प्लान को एक्सेप्ट कर लेगी अगर वो बेस रेजोल्यूशन प्लान किसी भी तरीके से किसी ऑपरेशनल क्रेडिटर का नुकसान ना करता हो तो, ठीक। और अगर हम ऐसे बोले कि, अ, मान लीजिए जो बेस रेजोल्यूशन प्लान है वो ऑपरेशनल क्रेडिटर्स को पूरी तरीके से क्लेम नहीं दे पा रहा, या जो सीओसी की मीटिंग हुई उसमें बेस रेजोल्यूशन प्लान को एक अच्छा रेजोल्यूशन प्लान नहीं माना गया, तो जो रेजोल्यूशन एप्लीकेंट है, resolution professional shall invite prospective resolution applicant to submit a resolution plan or plans to compete with the base resolution plan if COC does not approve the BRP or the base resolution plan impairs any claims owed by the, uh, corporate debtor against the operational creditor. तो अगर मान लीजिए जो बेस रेजोल्यूशन प्लान है वो ऑपरेशनल क्रेडिटर्स को नुकसान पहुंचा रहा है, या जो बेस रेजोल्यूशन प्लान है वो ऑपरेशनल क्रेडिटर्स को बेनिफिट नहीं पहुंचा पा रहा, या जो बेस रेजोल्यूशन प्लान है सीओसी उसको अप्रूव नहीं कर रहा, तो हम ऑल्टरनेट रेजोल्यूशन प्लान्स की तैयारी करेंगे, ठीक। फिर देखिए, the resolution applicant submitting resolution plan pursuant to invitation shall fulfil such criteria as may be laid down by the resolution professional. तो कह रहे हैं जो भी रेजोल्यूशन एप्लीकेंट, आ, फाइल करेंगे रेजोल्यूशन प्लान, वो एक बेसिक क्राइटेरिया फुलफिल करते होने चाहिए। The resolution professional shall provide to the resolution applicant the information memorandum and evaluation criteria. ये रेजोल्यूशन प्रोफेशनल की जिम्मेवारी बनती है कि रेजोल्यूशन एप्लीकेंट्स को रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन प्रेजेंट की जाए इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम के through. The resolution professional shall present to the committee of creditors for its evaluation resolution plan meeting requirement of, हम लोगों ने बोला जो भी रेजोल्यूशन प्लान आएंगे वो रेजोल्यूशन प्लान सबमिट किए जाएंगे सीओसी के सामने। सीओसी फिर उसके बाद डिसीजन लेगी कि इन रेजोल्यूशन प्लान में किसी को अप्रूवल देनी है या नहीं देनी।
The COC shall evaluate the plan so presented and select a resolution plan from amongst them. अच्छा, जो सिग्निफिकेंटली बेटर होगा, जो प्लान उनमें से बेटर लगेगा, उस रेजोल्यूशन प्लान को हम एक्सेप्ट करेंगे और अप्रूवल दे देंगे। अच्छा, ऐसा हो सकता है क्या, मान लीजिए कि कोई रेजोल्यूशन प्लान हमको पसंद ही नहीं आ रहा, कह रहे हैं where the resolution plan selected is not considered for approval or is not significantly better than the base resolution plan, then it shall compete with BRP and one of them shall be elected for approval. तो BRP और जो रेजोल्यूशन प्लान आए हैं नए रेजोल्यूशन एप्लीकेंट्स के थ्रू, उनमें से हम जो सबसे बेटर प्लान होगा उसको एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन अगर मान लीजिए एक्सेप्टेंस देनी है तो फिर अगेन सीओसी की वोटिंग होगी और 66% वोटिंग के बेसिस पे डिसाइड किया जाएगा कि कौन सा रेजोल्यूशन प्लान एक्सेप्ट करना है और कौन सा एक्सेप्ट नहीं करना। लेकिन अगर मान लीजिए कि कोई भी प्लान एक्सेप्ट नहीं हुआ तो, तो in that situation termination start हो जाएगी। टर्मिनेशन का मतलब लिक्विडेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। हाँ मैं बता दूंगा, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये लिखी है कि अगर मान लीजिए, तभी देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, where the adjudicating authority is satisfied that the resolution plan does not conform to the above requirement, then it may within 30 days of the receipt. तो अब क्या याद आ गया आपको, 90 डेज में आपको रेजोल्यूशन प्लान तैयार करना था और 30 डेज का टाइम हमने एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को दिया था, तो टोटल 120 दिन का टाइम हमारे पास हो गया था। तो 30 दिनों के अंदर अंदर ये जो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी है वो रिजेक्ट कर देगी रेजोल्यूशन प्लान को और ऑर्डर पास कर देगी किस चीज़ का, टर्मिनेशन ऑफ पीपीआईआरपी। और जैसे ही पीपीआईआरपी टर्मिनेट होगी लिक्विडेशन स्टार्ट हो जाएगा। क्या स्टार्ट हो जाएगा, लिक्विडेशन। तभी देखो यहाँ पे लिखा है कि जैसे ही रेजोल्यूशन प्लान रिजेक्ट होगा पीपीआईआरपी टर्मिनेट होगी और एक लिक्विडेशन ऑर्डर पास हो जाएगा in respect of corporate debtor. क्या बात समझ में आती है? चलो, तो यहाँ तक हमारा सर काम खत्म हो जाता है और यहाँ पे लगभग लगभग हमारी ये पीपीआईआरपी भी खत्म हो जाती है। कुछ पूछना हो तो प्लीज़ पूछिएगा, येस और नो जवाब देंगे जरा। यहाँ पे हम लोगों ने पीपीआईआरपी ऑलमोस्ट खत्म कर ली है सर, कुछ पूछना हो तो प्लीज़ पूछ सकते हैं आप। अब इसके बाद हम लोग दो चीज़ें करने जा रहे हैं सर। एक करेंगे हम लोग वाटरफॉल अरेंजमेंट लिक्विडेशन प्रोसेस में, और एक करेंगे मॉरेटोरियम, और उसके बाद फिर हम लोग इसको वाइंड अप करेंगे। चलिए, वाटरफॉल अरेंजमेंट तो मैं आपको खुद ही अलग से लिखवाऊंगा पूरा, ये सेक्शन 53 का तो मैं पूरा चार्ट बनवाऊंगा। इतना पढ़ने के बाद एक चीज़ समझ आई कि ये IBC इंसॉल्वेंसी को लीगल कलर देने के लिए था। हाँ तो ये सही तो है बेटा, इंसॉल्वेंसी तो एक्चुअल में असल में क्या है कि जो हमारे इंडिया में एक प्रॉब्लम थी, हमारे इंडिया में ना जब कोई फॉरेन प्लेयर इंडिया में बिजनेस करने आता था ना, तो वो कहता था कि आपके इंडिया में कंपनी बनाना बड़ा आसान है, लेकिन कंपनी को वाइंड अप करना बड़ा मुश्किल। आप समझेंगे, आप आलम समझिए कि पहले ज-, अभी आप लोग तो नए नए हैं, अभी नया नया, अ, प्रोसीजर देख रहे हैं सर। हम लोग जब मैं ट्रेनिंग कर रहा था उस टाइम पे IBC नहीं था, 2016 से पहले मेरी ट्रेनिंग हुई, तो जब IBC नहीं था सर उस टाइम पे वाइंडिंग अप के प्रोविजन आप समझ सकते हैं कि लाइक तीन तीन चार चार साल लग जाते थे सर, कंपनी वाइंड अप ही नहीं हो पाती थी। आप सोचो, एक तरफ मोदी जी कह रहे हैं इंडिया में कंपनी बनाने के लिए एक दिन, एक दिन में कंपनी बना देंगे 24 आवर्स, और वाइंड अप करने के लिए 4 साल, तो मतलब ये तो फंसा दिया तुमने। एक पर्टिकुलर पर्सन ने बेचारे ने इंडिया में आके बिजनेस करने की कोशिश की, तुमने फंसा दिया उसको, अब वाइंडिंग अप हो रही है 4 साल में। इस डर से इंडिया में कोई पैसा ही नहीं लगा रहा था। तो जब हम लोग ऐसे बोलते हैं ना कि सरकारी अथॉरिटीज अगर प्रोसीजर को आसान बनाती हैं तो हर तरीके से बनाना पड़ेगा, सिर्फ इनकॉर्पोरेशन आसान कर देने से काम नहीं चलेगा, उसका वाइंडिंग अप भी आसान होना चाहिए। और अब देखिए ना, अब यहाँ पे टाइम लिमिट कितनी स्ट्रिक्ट हो गई भाई, 330 दिन मैक्सिमम टाइम दिया गया, नहीं तो लिक्विडेशन स्टार्ट। यहाँ 120 दिन मैक्सिमम टाइम मिला, नहीं तो लिक्विडेशन स्टार्ट। ज्यादा बेटर है सर, अगर आपके पास कोई रेजोल्यूशन प्लान नहीं है, खत्म करो अपनी कंपनी, फिर क्यों उसको चलाना। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। ठीक सर, चलिए शुरू करें हम लोग सर, वाटरफॉल अरेंजमेंट की कहानी शुरू करें। कुछ पूछना हो तो प्लीज पूछ लीजिएगा अभी। कंपनी की जब असेट सेल होती है तो ऐसा जरूरी नहीं है कि हमेशा बिड ही लगे, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। अगर हमको अच्छी वैल्यू मिल रही होती है कंपनी की उस पर्टिकुलर एसेट के लिए तो हम लोग जबरदस्ती उसकी ऑक्शन नहीं कराते हैं सच। चलिए, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे सामने जो सेक्शन 53 में आता है वो आता है कि सर जब भी हम अपने कंपनी की लिक्विडेशन करेंगे तो लिक्विडेशन के दौरान जब हम अपनी एसेट्स को बेचकर लायबिलिटीज को पे ऑफ कर रहे होंगे तो सबसे पहला नंबर किसका आएगा? ये है किस चीज के रिगार्डिंग वाटरफॉल अरेंजमेंट। तभी देखो लिखा है यहाँ पे हमको, मतलब इसका मतलब प्रायोरिटी के बारे में पता लगता है कि प्रायोरिटी किसको मिलेगी। तभी देखिए लिखा है section 53 of the code provides that for the manner of distribution of asset in case of liquidation and order of priority of distribution. जो सेक्शन 53 है वो हमको बताता है कि किस तरीके से असेट्स को बेचकर लायबिलिटीज को पे ऑफ किया जाएगा और पहले किसको प्रायोरिटी मिलेगी, बाद में किसको प्रायोरिटी मिलेगी, ये हमको पता लगेगा इस सेक्शन 53 के थ्रू। ठीक बात है sir. It is pertinent to note that this order of priority is notwithstanding anything contrary which is contained in any other law. कह रहे हैं ध्यान रखिएगा, जो ये पर्टिकुलर ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी है इसका बाकी किसी और लॉ से लेना देना नहीं है। जब हम IBC के अंदर प्रोसीडिंग्स करेंगे लिक्विडेशन की तो यही ऑर्डर फॉलो किया जाएगा।
ठीक, अब इसीलिए बोला गया this order of priority is also known as waterfall arrangement. Waterfall arrangement का मतलब क्या होता है सर? वाटरफॉल का मतलब होता है झरना, और झरने का मतलब एक तरीके से क्या हो गया कि ऊपर से नीचे तक बताओ किसको किसको पहले पहले नंबर पे पेमेंट मिलेगी। तो पहले नंबर पे किसको मिलेगी, दूसरे पे किसको मिलेगी, तीसरे पे किसको मिलेगी, ऐसे करते करते हम टोटल आठ पॉइंट कंसिडर करेंगे और उन आठ पॉइंट्स को कंसिडर करने के बाद हमको पता लगेगा कि पहले नंबर पे किसको, दूसरे नंबर पे किसको, तीसरे नंबर पे किसको। बिल्कुल ठीक बात है। तभी लिखा since each of category of person comes in priority after the previous one, क्योंकि पहले वाला फिर दूसरा फिर तीसरा सबको प्रायोरिटी मिल रही है। अब देखिए आपके सामने ना ये पॉइंट लिखे हुए हैं, देखिए ए बी सी डी चार ई एफ जी एच आठ पॉइंट है। ये आठों पॉइंट हम लोग को नोट करने हैं सर। ये आपके सामने देखिए ये आठ पॉइंट छोटे छोटे तौर पे दिए हैं, मैं भी आपको छोटे छोटे तौर पे थोड़ा सा बड़ा स्टेटमेंट लिखवा दूंगा जिससे आपके लिए थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। चलिए आइए ध्यान से देखते हैं क्या है सर। हम नोट करेंगे सर। हमने हेडिंग लिखी सेक्शन नंबर 53 और 53 में हमने हेडिंग क्या लिखी, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ असेट्स, और ब्रैकेट में लिखा waterfall arrangement. Waterfall arrangement. मैंने सीआईआरपी किया है, हाँ मैंने दो केसेस किए हैं सर 2019 में, कोविड से पहले, कोविड के बाद नहीं किया मैंने, कोविड से पहले मैंने किया था, बट कोविड के बाद तो फिर अब टीचिंग में इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं कि ये सब करने का टाइम ही नहीं मिल पाता है। बट प्रेजेंट टाइम पे हम लोग IBC में डील नहीं करते बहुत ज़्यादा, बट पहले 2018-19 में मैंने बहुत बार किया। दो बार हम लोगों ने फुल फ्लेज्ड सीआईआरपी की प्रोसेस तैयार करवाई विद रेजोल्यूशन प्लान, और फाइनली वो कंपनी को लिक्विडेशन से बचाया भी। ऑल्दो हम लोग रेजोल्यूशन प्रोफेशनल नहीं है क्योंकि अभी हमारे पास 10 साल का एक्सपीरियंस नहीं है, तो जिनके अंडर में मैंने ट्रेनिंग की थी उनके साथ मैंने ये काम किया था। चलिए आ जाओ भाई। तो हम लोगों ने बोला सर इसको हम लोग ऐसे बोलते हैं priority of payments, priority of payments, जिसमें पहला नंबर पॉइंट आया पॉइंट नंबर वन। हाँ ऐसा कुछ जरूरी नहीं होता सौरभ कि एक बार क्वेश्चन आ गया तो बार बार रिपीट नहीं हो सकता। तो हमने बोला sir insolvency resolution process cost and liquidation cost. सबसे पहले सर इस पूरी सीआईआरपी पीपीआईआरपी की प्रोसेस के दौरान जो भी खर्चा हुआ है सबसे पहले उसकी पेमेंट होगी। सबसे पहले लिक्विडेशन के दौरान जो भी खर्चे हुए हैं उनकी पेमेंट होगी। यहां पर रेजोल्यूशन प्रोफेशनल की फीस भी आ जाती है। ठीक, सेकेंड नंबर Workmen dues for 24 months preceding the liquidation commencement date. कह रहे हैं जिस दिन आपकी लिक्विडेशन स्टार्ट हुई है उसके पिछले 24 महीने में देखिए अगर कोई ऐसा वर्कर है जिसको पैसा नहीं मिला तो पहले उसकी वेजेस उसको दी जाएंगी, जो उसके वर्कर के ड्यूज हैं उसको दिया जाएगा। साथ ही साथ debts due to secured creditors who have relinquished their securities. कह रहे हैं अगर ऐसे कोई सिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं जिन्होंने अपनी सिक्योरिटी के राइट्स को रिलिंक्विश कर दिया था, खत्म कर दिया था। जैसे मान लो मैंने कंपनी को लोन दिया और मैंने कंपनी को लोन इस शर्त पे दिया कि अगर आप कल को लोन नहीं चुका पाएंगे तो हम आपकी ये स्पेसिफिक प्रॉपर्टी बेच देंगे। लेकिन जब कंपनी की लिक्विडेशन स्टार्ट हुई तो मैंने बोला नहीं, मेरे को ये एसेट चाहिए ही नहीं, मैं अपने राइट्स रिलिंक्विश करता हूं, मेरे को नॉर्मल तौर पे पैसा दे देना। तो ऐसी सिचुएशन में ध्यान रखिएगा, इन दोनों को मैंने एक साथ लिखा। उस एक साथ लिखने का पर्पस क्या है कि they both will rank pari passu. Pari passu का मतलब क्या होता है कि दोनों को बिल्कुल सेम वेटेज दी जाएगी। लेकिन एग्जांपल देता हूं, मैं ऐसे बोलता हूं, मान लो कि जो वर्कर्स के ड्यूज हैं ये लेट से 20 लाख रुपए हैं और जो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स को अमाउंट ड्यू है जिन्होंने अपने राइट्स रिलिंक्विश किए हैं वो लेट से 30 लाख रुपीस है। चलो राउंड फिगर लेते हैं, 40 लाख रुपीस है। तो इसका मतलब अगर मैं बोलूं तो 20 लाख इनको देना है और 40 लाख इनको देना है, तो टोटल हो गया हमारे पास 60 लाख। लेकिन सर हमारे पास पैसा जो पड़ा है ना वो सिर्फ 30 लाख ही, हमारे पास सिर्फ 30 लाख रुपए हैं देने को। लेकिन अब अगर हम 30 लाख में से 20 लाख इनको दे देंगे तो 10 लाख इनके लिए बचेगा, और अगर 30 में से हमने पूरा 30 इनको दे दिया तो इनके लिए तो कुछ बचेगा ही नहीं। तो ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए, तो कहते हैं इस 30 लाख को हम डिवाइड करेंगे प्रपोर्शनेटली। कैसे प्रपोर्शनेटली डिवाइड होगा, तो कहते हैं 10 लाख रुपए जाएगा वर्कर्स को और 20 लाख रुपए जाएगा किसको, सिक्योर्ड क्रेडिटर्स को, जिन्होंने अपने राइट्स को रिलिंक्विश कर दिया। तो इस वजह से होता क्या है, इसी को बोलते हैं पारी पासू, कि ना इनको ना इनको, दोनों को प्रपोर्शनेटली। इस चीज का फोकस करिएगा सर, ये एग्जाम में एग्जैक्टली ऐसे ही लिख कर आइएगा कि पारू, पारी पासू इनको यहां पर प्रायोरिटी मिलती है। ठीक बात है सर। फिर हमारे सामने आया third number, unpaid dues of employees. अब ये ध्यान रखिएगा, ये एम्प्लॉइज जो हैं ये अदर देन वर्कमैन है, जो ऊपर वाले वर्कमैन थे उनके अलावा जो बचे वो एम्प्लॉइज हैं, due for 12 months preceding the liquidation commencement date.
Preceding the liquidation commencement date. ध्यान रखिएगा यहाँ पे 12 महीने हैं, एम्प्लॉइज हैं, यहाँ पे 24 महीने हैं, वर्कमैन हैं। यहाँ सिक्योर्ड क्रेडिटर्स तो हैं, लेकिन ऐसे सिक्योर्ड क्रेडिटर्स जिन्होंने अपनी सिक्योरिटीज क्या कर दी हैं, रिलिंक्विश कर दी हैं। इस चीज पे बहुत फोकस करिएगा बेटा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है सर। उसके बाद आगे बढ़े सर, चौथे नंबर पे हमारे पास आए financial debts owed to unsecured creditors. तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, पहले तो बोला गया अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स, और वो भी कौन से वाले, फाइनेंशियल डेट के नेचर वाले। फिर पाँचवें नंबर पे सरकार का नंबर आया और लिखा amount due to central government and state government for 2 years. Relinquish का मतलब सिद्धांत होता है, जैसे मान लीजिए मैं एक सिक्योर्ड क्रेडिटर हूँ और मैं एक सिक्योर्ड क्रेडिटर होने के नाते आ, मेरे पास, मैंने जब कंपनी को लोन दिया तो मैंने कंपनी को बोला कि आप अपनी एक प्रॉपर्टी मेरे को गिरवी रख दीजिए, लेकिन बाद में क्या हुआ, मैंने गिरवी ही रखी प्रॉपर्टी पर अपना इंटरेस्ट ख़त्म कर दिया, तो इसको मैंने बोला रिलिंक्विश कर दिया। मतलब एक तरीके से मैं पहले सिक्योर्ड था बट बाद में मैं अपनी मर्जी से अनसिक्योर्ड बन गया। ठीक, फिर हम लोगों ने बोला सर देखिए लिखा amount due to CG and SG for 2 years preceding, preceding the liquidation commencement date, preceding the liquidation commencement date plus, plus का मतलब अगेन पारी पासू, debts due to secured creditors who enforced their security interest. आप लोगों के दिमाग में ना एक पॉइंट आ रहा होगा सर कि जब एक पर्टिकुलर क्रेडिटर सिक्योर्ड क्रेडिटर है तो वो अपना राइट रिलिंक्विश क्यों करेगा, उसको तो अपना राइट बल्कि रिलिंक्विश नहीं करना चाहिए। तो कह रहे हैं आप अगर हायरार्की देखेंगे ना तो हायरार्की में देखिए सबसे पहला नंबर किसका आ रहा है, उन सिक्योर्ड क्रेडिटर का आ रहा है जिनके पास अभी भी सिक्योरिटी इंटरेस्ट है। आप अगर इन दोनों में कंपेयर करें देखिए इसको कंपेयर करिए और इसको कंपेयर करिए, इन दोनों के बीच में कंपैरिजन करिए। तो पहले किसका हक है, उन सिक्योर्ड क्रेडिटर का जिन्होंने अपना राइट रिलिंक्विश कर दिया है या उन सिक्योर्ड क्रेडिटर का जिन्होंने अपना राइट रिलिंक्विश नहीं किया? तो सर ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उन सिक्योर्ड क्रेडिटर्स को पहले बेनिफिट मिल रहा है जिन्होंने अपना राइट्स रिलिंक्विश कर लिया है, क्योंकि उन्होंने ज्यादा रिस्क ले लिया। और जिन सिक्योर्ड क्रेडिटर्स ने अपना राइट रिलिंक्विश नहीं किया उनको पाँचवें नंबर पे बेनिफिट मिल रहा है। इसलिए सर बहुत सारे सिक्योर्ड क्रेडिटर्स ऐसे होते हैं जो अपने राइट को क्या कर देते हैं, रिलिंक्विश कर देते हैं। क्या कर देते हैं, रिलिंक्विश कर देते हैं। ठीक सर, ये बात ध्यान रखने वाली बात है सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर हम अच्छा यहाँ पे भी ध्यान रखिएगा, इनमें भी लिख दीजिएगा, ये भी रैंक पारी पासू। फिर उसके बाद हमारे पास पॉइंट आया, पॉइंट नंबर सिक्स। अब बस खत्म होने पे है, हम लोगों ने बोला आखिरी में any remaining debts and dues. अच्छा मेरा क्वेश्चन सुनिएगा, मान लीजिए हम ऐसे बोलते हैं कि सर जो हमारे एम्प्लॉइज हैं ना, हमारे जो एम्प्लॉइज हैं उनके पिछले चौदह महीनों की सैलरी ड्यूज थी। मेरे को जवाब दीजिएगा जरा सब लोग, मेरे जो एम्प्लॉइज हैं उनके चौदह महीने की सैलरी ड्यूज थी सर, लेकिन ऊपर तो खाली बारह महीने लिखा है, यहाँ तो खाली बारह महीने लिखा है, तो चौदह महीने की सैलरी उनको मिले या ना मिले? तो कह रहे बारह महीने के जो उनके ड्यूज है ना वो तो उनको तीसरे नंबर पे मिल जाएँगे, उसके बाद सारे चौथा नंबर आएगा, पांचवा नंबर आएगा, फिर भी अगर कुछ पैसा बच गया तो उनको छठे नंबर पे दिया जाएगा। अच्छा जो छठे नंबर पे दिया जाएगा इसका मतलब वो सिर्फ दो महीने का होगा। अच्छा जैसे वर्कर्स से, वर्कर्स का चौबीस महीने लिखा है, वर्कर कह रहे हैं सर हमको पिछले छत्तीस महीने से पैसा नहीं मिला, तो हम बोले छत्तीस महीने की कैलकुलेशन नहीं होगी, पहले चौबीस महीने की कैलकुलेशन होगी पॉइंट नंबर टू पे। पॉइंट नंबर टू पे हमने चौबीस महीने की कैलकुलेशन की, जो बारह महीने का बच गया वो छठे नंबर पे आ जाएगा, तो बचा कुचा सब कुछ छठे नंबर पे आ जाएगा। फिर इसके बाद सातवें नंबर पर आए तो हमारा बेचारा प्रेफरेंस शेयर होल्डर आया, और शेयर होल्डर भी बेचारा प्रेफरेंस है भी, क्योंकि पहले उसी को प्रेफरेंस दी जाएगी अगर कोई है तो, और अगर नहीं है तो सीधे हम आ जाएँगे किस पे, इक्विटी शेयर होल्डर्स पे। बोलिए क्या बात समझ में आती है? तो ये जो हायरार्की है ना सर, ये हायरार्की आपको याद करनी बहुत जरूरी है। इस हायरार्की के बिना समझ लीजिए कोई काम चलने ही नहीं वाला, वाटरफॉल अरेंजमेंट आपके लिए बिल्कुल बेकार हो जाएगा अगर आपको ये चीज बिल्कुल नहीं समझ में आती तो। एक चीज यहाँ पे और मेंशन कर लीजिएगा सर, मैं आपको स्पेसिफिक तौर पे लिखवा भी देता हूँ, ऑल्दो आपकी बुक्स में लिखा भी हुआ है, बट फिर भी हम लोग ऐसे बोलते हैं सर, ओवर राइडिंग इफेक्ट।
Overriding effect of section 53 under IBC 2016। Overriding effect मतलब अगर मान लीजिए सेक्शन 53 या किसी एनी अदर लॉ के बीच में कॉन्ट्रडिक्शन हो जाती है, अगर एनी अदर लॉ और सेक्शन 53 इन दोनों में किसी तरीके की कॉन्ट्रडिक्शन हो जाती है, अगर इन दोनों में क्या हो जाती है, कॉन्ट्रडिक्शन हो जाती है, तो उस कॉन्ट्रडिक्शन के चलते सेक्शन 53 जो है IBC का ये प्रिवेल करेगा। इस चीज पे जरा थोड़ा सा फोकस रखिएगा, एग्जाम में इस पे क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस रहते हैं सर। अच्छा, जैसे ये डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है सर, उसके बाद हमारे पास आता है सेक्शन नंबर 54, और सेक्शन नंबर 54 क्या कहता है? डिसोल्यूशन ऑफ कॉर्पोरेट डेटर। क्या मैं ऐसे बोल दूं कि लिक्विडेशन का मतलब सारी एसेट बिक गई, सारी लायबिलिटीज पे ऑफ हो गई, सब कुछ हो गया, अब फाइनली ऑर्डर किसका आना है? कॉर्पोरेट डेटर के डिसोल्यूशन का। डिसोल्यूशन के लिए जो लिक्विडेटर है ना, वो लिक्विडेटर जाएगा एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास। ये लिक्विडेटर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास एक एप्लीकेशन फाइल करेगा, application for dissolution of corporate debtor. लेकिन ये तभी हो पाएगा when assets of corporate debtor are completely liquidated, are completely liquidated. कह रहे जब कॉर्पोरेट डेटर की सारी असेट्स कंप्लीटली लिक्विडेट हो जाएंगी उसके बाद ही लिक्विडेटर एप्लीकेशन फाइल करेगा किसको? एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को। इस चीज पे फोकस करिएगा, ठीक। फिर हम लोगों ने बोला अभी मैटर किसके पास चला गया? एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास। तो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी क्या करेगी यहाँ पे? It shall pass an order of dissolution. यहां पे एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी क्या करेगी? ऑर्डर पास करेगी डिसोल्यूशन का। बिल्कुल ठीक बात है। जैसे ही ऑर्डर पास होगा corporate debtor shall be dissolved. हम मान लेंगे कि कॉर्पोरेट डेटर क्या हो गई है? डिसॉल्व हो गई है। कब से? With effect from date of order of adjudicating authority.
और जैसे ही ऑर्डर पास होगा उसके within seven days copy of order, within seven days copy of order of adjudicating authority, सात दिन के अंदर अंदर जो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के ऑर्डर की कॉपी है, डिसोल्यूशन ऑर्डर की copy, it shall be forwarded, it shall, shall be forwarded to the authority with which CD is registered. तो हमारे केस में आरओसी के पास चली जाएगी, कंपनी हो या एलएलपी। चलिए देखिए, चलो बताइए, कोई दिक्कत तो प्लीज़ पूछिए, नहीं तो हमारा ये लिक्विडेशन का वाटरफॉल मैनेजमेंट भी कंप्लीट होता है, अरेंजमेंट भी खत्म होता है, फिफ्टी फोर भी खत्म होता है। अब हम लोग एक छोटा सा टॉपिक लास्ट और करेंगे और उसके बाद चैप्टर वाइंड अप करेंगे। आपको मैंने IBC के क्वेश्चंस की फाइल भेजी थी, पता नहीं आप लोगों ने ध्यान दी या नहीं दी। आप उस क्वेश्चंस की फाइल को एक बार ज़रूर से पढ़ेंगे, जिससे कि आपको ये पता लग जाए कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं in regards with this particular IBC। करीबन करीबन मैंने आपको थर्टी टू क्वेश्चंस की एक फाइल भेजी है, जिसमें केस स्टडीज़ भी हैं, अच्छा लिखा नहीं अभी, जिसमें केस स्टडीज़ भी हैं और साथ ही साथ उसमें कुछ डायरेक्ट क्वेश्चंस भी हैं। तो आप उनको कंप्लीट करिए, जिससे कि आपको ये पता लग जाए कि एग्जाम में क्वेश्चंस किस तरीके से पुटअप किए जाते हैं। लो बेटा लो, देख लो देख लो, कुछ ऊपर रह गया हो तो मेरे को बताओ, मैं ऊपर भी कर दूँ। तो देखिए हम लोग का करीबन करीबन ऐसा ही तीन साढ़े तीन घंटे का कंटेंट रहता था, हम लोगों ने कंप्लीट किया। ड्राइव का लिंक मैं ग्रुप पे वापस से शेयर कर दूंगा, डोंट वरी। अभी इसके बाद हमारा थोड़ा सा बस एक मोरेटोरियम और रहता है, मोरेटोरियम हम और कर लें तो हमारा काम हो जाएगा सर। हाँ बेटा, ये सब कुछ है बेटा ड्राइव पे, तुम लोग ड्राइव को अभी तक इसका मतलब खंगाले ही नहीं हो, ड्राइव को एक बार चेक करिए। सर अगर after dissolution realisation of due to company रहता है तो क्या ये वाइंड अप है? और सौरभ कैसी बातें कर रहे हो, डिसोल्यूशन होएगा ही तब जब सारे रियलाइजेशन खत्म हो चुके होंगे। अगर अभी भी कुछ पेंडिंग होगा तो डिसोल्यूशन ऑर्डर ही नहीं आएगा।
यस बैंक मोरेटोरियम में चला गया था, हाँ वही होता है। मोरेटोरियम का मतलब होता है कि आप जो एक्टिविटीज कर रहे थे ना, उन एक्टिविटीज पर रोक लग जाती है। मतलब पहले जो जो एक्टिविटीज आपको करना अलाउड था, उन सारी एक्टिविटीज पे आपके ऊपर रोक लग गई। तो ये जो मोरेटोरियम है, ये मोरेटोरियम वर्ड का अगर हम जनरल मीनिंग देखें तो ये निकलता है। जब हम आते हैं सीआईआरपी में या पीपीआईआरपी में तो ये बोला जाता है कि जब तक सीआईआरपी की प्रोसेस चलेगी, जब तक पीपीआईआरपी की प्रोसेस चलेगी, तब तक कंपनी के ऊपर कुछ चीजों को करने की रोक लग जाती है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, देखिए आइए हम लोग एक छोटा सा चार्ट बनाते हैं और उससे आपको पता लग जाएगा कि मोरेटोरियम एक्चुअल में क्या होता है। देखिए ध्यान से देखिए, हम लोगों ने हेडिंग लिखी सर सेक्शन नंबर 14 और उसमें लिखा मोरेटोरियम। स्पेलिंग का ध्यान रखिएगा, बहुत लोग स्पेलिंग में मिस्टेक करते हैं, इस चीज पे फोकस करिएगा। अब देखिए ध्यान से, हम लोगों ने लिखा sir consequences of declaration of moratorium by adjudicating authority. कह रहे कंसिक्वेंसेस हैं, अगर आपने मोरेटोरियम डिक्लेयर कर दिया है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के द्वारा तो कुछ कंसिक्वेंसेस आपको फेस करने पड़ते हैं। जैसे प्रोहिबिशन लग जाती है, किस चीज पे प्रोहिबिशन लग जाती है, तो हमने बोला prohibition on, point number 1, institution of suits against corporate debtor. अब देखो, अभी रिजोल्यूशन प्लान तैयार करवाने के लिए हमने आईआरपी को अपॉइंट किया था। अब उसी रिजोल्यूशन प्लान दोहराने के टाइम उसके पास मात्र 180 दिन है। अब वो इन 180 दिनों में कंपनी के रिजोल्यूशन प्लान की तैयारी करे या नए नए केस आ रहे हैं उनको डील करे। क्यों? क्योंकि कंपनी का मैनेजमेंट तो बोर्ड के हाथों से निकाल के रिजोल्यूशन प्रोफेशनल को दे दिया। ऐसी सिचुएशन में सर जो रिजोल्यूशन प्रोफेशनल है वो अपना सारा ध्यान अपने काम पे लगा पाए, इसलिए इन सब चीजों पे हम रोक लगा रहे हैं। कोई पर्टिकुलर पर्सन अगर सूट फाइल करना चाहता है कॉर्पोरेट डेटर के अगेंस्ट, मोरेटोरियम पीरियड चल रहा है, आप नहीं कर सकते। ठीक, दूसरे नंबर पे जितने भी केस ऑलरेडी केसेस जो चल रहे हैं, कंटिन्यूएशन ऑफ पेंडिंग सूट्स, जो भी मैटर ऑलरेडी पेंडिंग है अगेंस्ट कॉर्पोरेट डेटर, उन सब के ऊपर रोक लग दी जाएगी। जो भी मैटर पेंडिंग है अब वो पेंडिंग ही रहेंगे, जब तक ये मॉरेटोरियम पीरियड चल रहा है तब तक उसकी कोई डेट नहीं लगेगी। अगर डेट लगेगी भी तो चुपचाप जाकर वकील को, वकील चुपचाप जाके कोर्ट को बता देगा कि सर अभी कंपनी का मॉरेटोरियम टाइम पीरियड चल रहा है, इसलिए हम इस मैटर को आगे प्रोसीड नहीं कर सकते। ठीक, फिर तीसरे नंबर पे आए, Execution of any order. अगर मोरेटोरियम टाइम पीरियड के दौरान या मोरेटोरियम टाइम पीरियड से पहले कोर्ट का कोई ऑर्डर आ जाता है जिसकी एग्जीक्यूशन की डेट मोरेटोरियम टाइम पीरियड के दौरान पड़ जाए, तो उस ऑर्डर को अभी एग्जीक्यूट करने की भी जरूरत नहीं है, वेट करिए जब तक मोरेटोरियम टाइम पीरियड खत्म नहीं होगा तब तक एग्जीक्यूट नहीं करना। Execution of any order of any court, tribunal या फिर अदर अथॉरिटी। और ये इसका पीछे मैंने आपको लॉजिक दिया कि ऐसा क्यों बोला जा रहा है, जिससे कि जो आईआरपी है वो बेचारा अपना काम कर पाए, इन सब फालतू के मामलों में बीच में ना फंसे। इंजंक्शन जो होता है ये कोर्ट का ऑर्डर होता है, हमेशा ध्यान रखिएगा जो इंजंक्शन ऑर्डर है ये सिविल मैटर्स में आता है और जो मोरेटोरियम टाइम पीरियड है वो यहीं पे काउंट हो रहा है इस पर्टिकुलर पर्पस के लिए। तो इंजंक्शन अलग से कवर होता है और मोरेटोरियम अलग से कवर होता है, दोनों को मिक्सअप ना करो, ठीक है। फिर हमारे सामने आया फोर्थ नंबर पॉइंट, रोक लगा दी जाएगी किस चीज पे, ट्रांसफरिंग, इनकम्बरिंग, डिस्पोजिंग ऑफ असेट्स। ना ही मोरेटोरियम टाइम पीरियड के दौरान कंपनी के आप एसेट्स को बेच पाएंगे, ना ही उसको डिस्पोज ऑफ कर पाएंगे, ना ही किसी तरीके से उस पर किसी तरीके की कोई सिक्योरिटी क्रिएट कर पाएंगे। इसका मतलब अगर आप मॉर्टगेज करके, प्लेज करके कंपनी की किसी भी तरीके से लोन वगैरह लेना चाहते हैं, नहीं ले पाएंगे, ठीक है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है sir, point number five, recovery of any property. इस पे फोकस करिएगा जरा, recovery of any property by any owner, lessor which is in possession of corporate debtor. अब ये क्या है सर, क्या बोल रहे हैं? Outstanding secure loan with NOC देकर अप्लाई कर सकते हैं। ओ भाई फैजान, अभी कहाँ फिर तुम बीच में डॉर्मेंट कंपनी लेकर आ गए। अरे अभी हम आ रहे हैं आपके क्वेश्चन पे, अब ये तो खत्म होने दो। हाँ ध्यान से देखिए, कह रहे हैं सर जैसे समझिए, सोचिएगा क्या हो रहा है। जैसे मान लो मैं हूँ और मैंने किसी कंपनी को अपनी प्रॉपर्टी रेंट पे दे दी, मैं हूं और मैंने अपनी प्रॉपर्टी किसी कंपनी को रेंट पे दे दी और मेरे को पता लग रहा है जिस कंपनी को मैंने प्रॉपर्टी रेंट पे दी है उसकी सीआईआरपी प्रोसेस चल रही है। मतलब मेरे को ऐसा समझ में आ रहा है कि भैया उस कंपनी की शायद अभी प्रेजेंट टाइम पे हालात ऐसे हैं कि शायद कल को कंपनी लिक्विडेट भी हो सकती है। जैसे ही मेरे को पता लगा कि कंपनी की सीआईआरपी प्रोसेस चल रही है, मैं डर गया। मैंने कहा पता नहीं मेरा रेंट मिलेगा या नहीं मिलेगा। क्या मैं तुरंत कंपनी को बोल दूं भैया मेरी प्रॉपर्टी खाली?
अब रेजोल्यूशन प्रोफेशनल कह रहा है हम अपॉइंट किए गए हैं 180 दिन में सीआईआरपी की प्रोसेस को खत्म करने के लिए, पीपीआईआरपी की प्रोसेस को 90 दिन में खत्म करने के लिए, और यहाँ हमारा लैंडलॉर्ड कह रहा है प्रॉपर्टी खाली करो, दूसरी जगह ढूंढो अपना ऑफिस। अब हम ये 90 दिन में ऑफिस शिफ्ट करें या अपना काम करें, इसलिए हमने रोक लगा दी प्रॉपर्टी के ओनर पे या प्रॉपर्टी के लेसर पर कि अगर कंपनी की सीआईआरपी या पीपीआईआरपी प्रोसेस चल रही है तो तुम उससे प्रॉपर्टी खाली नहीं करवाओगे, जैसे चल रहा है चलने दो। ठीक सर। और लास्ट में पॉइंट आता है सर हमारे पास पॉइंट नंबर सिक्स, जहाँ पे बोलते हैं एनी एक्शन टू रिकवर या enforce any security interest including action under SARFAESI Act 2002। कह रहे मान लीजिए कि जो कॉरपोरेट डेटर है उस कॉरपोरेट डेटर ने किसी तरीके का लोन लिया हुआ है और उस लोन पे कोई सिक्योर्ड क्रेडिटर है, तो जो सिक्योर्ड क्रेडिटर है वो चाहता है कि मॉरेटोरियम टाइम पीरियड के दौरान वो अपनी सिक्योरिटी को बेच के अपना लोन अमाउंट रिकवर कर ले। क्या वो ऐसा कर सकता है? नहीं कर सकता। भले ही वो सारफेसी एक्ट में कंपनी की प्रॉपर्टी को बेचना चाहता हो, बट वो ये नहीं कर पाएगा जब तक मॉरेटोरियम टाइम पीरियड चल रहा है तब तक। तो इसका मतलब ये हो गया कि जब तक कंपनी का मॉरेटोरियम टाइम पीरियड खत्म नहीं हो जाता तब तक कंपनी के ऊपर इन सारे कामों करने की, इन सारे कामों को करने की क्या लग जाती है, रोक लग जाती है। आपको सबसे विशेष तौर पे इन चीजों का ध्यान देना होगा, इनके बिना आपका काम नहीं चल पाएगा। Sir any one person can file suit against moratorium? नहीं कर सकता। हम लोगों ने पॉइंट नंबर वन पे ऐसा देख लिया है। यश आप जरा ध्यान से देखें, यहाँ पॉइंट नंबर वन पे क्या लिखा है, कोई भी कॉर्पोरेट डेटर के अगेंस्ट सूट फाइल नहीं होगा मॉरेटोरियम टाइम पीरियड के दौरान। बोलो बेटा, क्या यहाँ तक सारी बातें क्लियर है? कुछ पूछना हो तो प्लीज़ बताइए। सही है? तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी बात तो समझ में आ गई, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पॉइंट नंबर वन भी क्लियर है, बी सी डी ये सारे क्लियर है। अभी ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ और उस एग्जाम्पल को ज़रा थोड़ा सा फोकस करके सुनिएगा, नहीं तो सब गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, ध्यान से देखिए। मैं ऐसे बोलता हूँ, ऊपर लिखा मैंने, हेडिंग देखिएगा आप भी साथ ही में, supply of essential goods और services not to be affected. Saurabh कह रहे ऊपर एक डाउट था, पूछा सर, एक मिनट को मैं देख ले रहा हूँ।
ढाई सौ में आपने बताया कि नो इफेक्ट होगा ऑन रियलाइजेशन आफ्टर डिसोल्यूशन भी। सौरभ क्या बात कर रहे हो बेटा? स्ट्राइक ऑफ के रिगार्डिंग हम लोगों ने बोला था रियलाइजेशन हो सकती है, डिसोल्यूशन के बाद नहीं हो सकती। वहां पे भी हम ये पढ़कर आए थे कि स्ट्राइक ऑफ का मतलब है कंपनी अभी डिसॉल्व नहीं हुई है, बीस सालों तक कोई भी क्लेम रेस किया जा सकता है, बीस सालों के बाद उसको डिसॉल्व कर देंगे। क्या अब दो, हाँ बिल्कुल ठीक बात है सिद्धांत। यश क्या कहते हैं? नहीं सर, कॉर्पोरेट डेटर पर नहीं, the authority who has pass the order. नहीं, यहाँ पे अथॉरिटी कोई ऑर्डर थोड़ी ना पास कर रही है बेटा। मोरेटोरियम टाइम पीरियड का मतलब है कि इन सब चीजों पे ऑटोमेटिकली रोक लग जाएगी। ये तो बाय लॉ रोक लगा दी गई है, किसी के कहने पे थोड़ा ना रोक लगाई जा रही है। ये तो जैसे ही तुम्हारा सीआईआरपी या पीपीआईआरपी स्टार्ट होगा, मोरेटोरियम टाइम पीरियड चालू हो जाएगा अपने आप ऑटोमेटिकली। यहाँ पे कोई अथॉरिटी ऐसे ये थोड़ी ना बोल रही है कि नहीं तुम नहीं करोगे, तुम नहीं करोगे, ये तो होना ही होना है सबके लिए। ठीक सर, कह रहे हैं सर जब एक पर्टिकुलर कंपनी की सीआईआरपी या पीपीआईआरपी चल रही होती है, या मतलब कुल मिला के हम बोलते हैं कंपनी का मोरेटोरियम टाइम पीरियड चल रहा है, तो क्या उस टाइम पीरियड पर उस कंपनी को एसेंशियल कमोडिटीज भी देने से मना कर दें, लाइक वाटर सप्लाई मना कर दें, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई मना कर दें, बिजली विभाग कह रहा है हम बिजली नहीं देंगे, पता नहीं कल को बिल पे कर पा रहे हैं या ना पे कर पाए। जल निगम कह रहा है, जल विभाग कह रहा है कि भैया हम पानी वानी नहीं देंगे इनको, सरकारी पानी कोई नहीं मिलेगा इनको, कल को पता लगे ये हमको ये कंपनी तो बंद हो जाए, पैसा कौन देगा। टेलीफोन वाले कह रहे हैं, टेलीफोन कंपनी कह रही है हम अपना लैंडलाइन कनेक्शन काटने जा रहे हैं, ब्रॉडबैंड कनेक्शन काटने जा रहे हैं, पता नहीं कल को बिल पे कर पाए ना कर पाए, क्या वो ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते सर। तभी लिखा एसेंशियल गुड्स और सर्विसेज जो है ना उनके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा मोरेटोरियम टाइम पीरियड का। तो तभी देखिए हम लोग क्या लिख रहे हैं कि ये चल रहा है सर पीरियड ऑफ मोरेटोरियम। क्या चल रहा है? पीरियड ऑफ मोरेटोरियम। और यहां पे हमने क्या लिखा? सप्लाई ऑफ एसेंशियल गुड्स और services shall not be, supply of essential goods or services shall not be terminated, shall not be suspended and shall not be interrupted. तो ना ही आप उसको काटेंगे, ना ही आप उसको रोकेंगे और ना ही किसी तरीके की उसमें इंटरप्शन पैदा करेंगे। तो जो एसेंशियल कमोडिटीज हैं, उन एसेंशियल गुड्स हैं, एसेंशियल सर्विसेज हैं, उनको जैसे चल रहा था वैसे चलने दिया जाएगा। सर ये तो सही है, कंपनी आ को बोल के मॉरेटोरियम लगा ले। अरे यार कैसी बातें कर रहे हो यार हिमांशु, क्या बोल रहे हो बेटा? कंपनी एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को बोलेगी कि मोरेटोरियम टाइम पीरियड चालू कर दो, क्या बोल रहे हो बेटा? मुंह धुल के आओ पहले।
क्या कह रहे हो बेटा? मैं बोल रहा हूँ मोरेटोरियम टाइम पीरियड चालू हो जाएगा, तुम बोल रहे हो मोरेटोरियम टाइम पीरियड की हम डिमांड करेंगे। भाई डिमांड नहीं करते हैं, adjudicating authority moratorium time period अपने आप देती है। वो मोरेटोरियम टाइम पीरियड के दौरान ये सारी चीजों पे रोक लग जाएगी कि आप ये सब चीजें नहीं कर पाएंगे, बस बात खत्म। दीप्ति कहती है मोरेटोरियम सीआईआरपी पीपीआईआरपी दोनों केस में होगा। हाँ जी सर, दोनों केस में होगा, हम दोनों केसेस में पढ़ते हैं, बिल्कुल होगा। अब एक पॉइंट, मेरा एक एग्जाम्पल समझिएगा सर। मान लीजिए कि एक बिल्डर है और एक कंपनी है लेट्स से हेवेल्स। कह रहे हैं सर हेवेल्स ने बिल्डर्स के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया था और उस कॉन्ट्रैक्ट के चलते हेवेल्स कंपनी जो है वो बिल्डर की दो बिल्डिंग्स के लिए electrical products, wires, switch boards ये सब सप्लाई करने वाली थी और ये कॉन्ट्रैक्ट तकरीबन पांच करोड़ का था। अब ध्यान से समझिएगा, बिल्डर कह रहा है, बिल्डर की ना सीआईआरपी स्टार्ट हो गई है। अब जो हेवेल्स है ना, ये हेवेल्स कंपनी वाला कहता है कि भैया बिल्डर तुम्हारी सीआईआरपी स्टार्ट हो गई है, अब हम पागल थोड़ी ना है जो तुमको हम पांच करोड़ रुपए का माल सप्लाई कर देंगे, पता नहीं तुम कल को पैसा दे पाओ ना दे पाओ, बोलो, पता नहीं तुम कल पास कल को पैसा दे पाओ या ना दे पाओ। मतलब समझना, हेवेल्स कंपनी कह रही है बिल्डर तुम्हारी मालिकाना हालत ठीक होती तो हम तुमको पांच करोड़ का सामान दे देते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, लेकिन तुम्हारी तो सीआईआरपी प्रोसेस चल रही है, पता नहीं तुम कल को यार लिक्विडेशन ना हो जाए तुम्हारी, तो लिक्विडेशन अगर हो गई तो हमको ये मेरे पांच करोड़ तो मेरे फंस जाएंगे। अब मैं ये पांच करोड़ कैसे दूंगा भाई, मैं पांच करोड़ का तो तुमको सामान नहीं देने वाला। अच्छा ये बिल्डर कह रहा है हेवेल्स, अगर तुम मेरे को ये पांच करोड़ का काम ये सामान दे दो ना, मेरी बिल्डिंग तैयार हो जाएगी, मेरी बिल्डिंग तैयार हो गई ना तो मेरे सारे फ्लैट बिक जाएंगे, और सारे फ्लैट बिक गए तो मेरी कभी कम, मेरी कंपनी कभी इंसॉल्वेंट होएगी ही नहीं। क्या मैं बोल दूं इस बिल्डर के लिए हेवेल्स का ये पर्टिकुलर पांच करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट बहुत क्रिटिकल है। अगर यहां पे हेवेल्स कंपनी ने अपने इस पांच करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट को पीछे खींच लिया तो भैया बिल्डर का बहुत नुकसान होने वाला है, बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है। बिल्डर कह रहा है अगर ये पांच करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट हो गया तो मेरी पूरी बिल्डिंग तैयार हो जाएगी, उस बिल्डिंग में सारे फ्लैट तैयार हो जाएंगे, मेरे सारे फ्लैट बिक भी जाएंगे, बिक गए तो करोड़ों रुपए आ जाएगा मेरे पास, मेरी कंपनी इंसॉल्वेंट होने से बच जाएगी, मेरी कंपनी इंसॉल्वेंट होने से क्या हो जाएगी, बच जाएगी। क्या यहां पे हेवेल्स कंपनी अपने इस पांच करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट को रोके या एग्जीक्यूट कर दे? कहते हैं सर अब यहां तो एग्जीक्यूट कर देना चाहिए।
सर आशीष कहते हैं मॉरेटोरियम देते ही क्यों है? ओ भाई आशीष, तुम लोग बीच बीच में से क्लास को अटेंड ना करो। देखो क्या लिखा, लिखा है, ध्यान से देखिएगा क्या लिख रहे हैं। लिखा where the interim resolution professional or resolution professional considers the supply of goods or services critical to protect and preserve the value of the corporate debtor. यानी अगर रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को लगता है कि कोई कमोडिटी की सप्लाई होने वाली है और वो जो सप्लाई जिस चीज की होने जा रही है वो बहुत क्रिटिकल है, जिससे हम कॉर्पोरेट डेटर की वैल्यू को प्रिजर्व कर सकते हैं, and manage the operations of such corporate debtor as a going concern, और अगर वो पर्टिकुलर गुड्स और सर्विसेज मिल गई हेवल से तो कंपनी की गोइंग कंसर्न की प्रोसेस एग्जीक्यूट हो सकती है, कंपनी बचाई जा सकती है, then supply of such goods और services shall not be terminated. तो ऐसी सिचुएशन में ऐसी गुड्स और सर्विसेज की सप्लाई को टर्मिनेट नहीं करेंगे, ना ही सस्पेंड करेंगे, ना ही इंटरप्ट करेंगे। बात समझ में आती है? क्या बात समझ में आती है? यस सर, बहुत अच्छी बात है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, फिर हम ऐसे बोल रहे हैं कि सर जिस टाइम कंपनी का ये CIRP चल रहा होगा या PPIRP चल रहा होगा, तो कंपनी ने अगर, कंपनी को अगर सरकार की तरफ से कोई लाइसेंस मिला है, कोई कोटा मिला है, कोई कंसेशन मिला है, कोई सब्सिडी मिली है, तो क्या वो वापस ले ली जाए या उसको जैसे चलने चलने दिया जाए? सर वो जैसे चल रही है चलने दिया जाए। तभी लिखा, ध्यान से देखिए, a license, permit, registration, quota, concession, clearance or a similar type of any grant or right given by the central government, state government, local authority to any other company, to any company, it shall not be suspended or terminated on the grounds of insolvency. सिर्फ इस ग्राउंड पे आप उसको टर्मिनेट कर रहे हैं कि तुम्हारी इंसॉल्वेंसी की प्रोसेस स्टार्ट हो गई है, इससे कोई मतलब नहीं है, जो जैसे रजिस्ट्रेशन चल रहा था वैसे चलता रहेगा। ठीक बात है सर, हो गया, लो तुम्हारा मोरेटोरियम भी खत्म हो गया, आपका मोरेटोरियम भी खत्म। अब देखिए, अब मैं आपको एक छोटा सा काम दे रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा आप लोग। अभी हम लोग क्लास को यहीं वाइंड अप करेंगे क्योंकि अभी आपकी क्लास शायद तीन सवा तीन बजे कंपनी लॉ की भी है। शिवानी मैम को मेरे पास मैसेज आया है कि उनकी क्लास है। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। मैंने आप लोगों को क्वेश्चंस भेजे हुए हैं, क्वेश्चंस भेजे हुए हैं मैंने आपको ऑफ IBC, करीबन करीबन 32 क्वेश्चंस। इन 32 क्वेश्चंस को आपने पूरी तरीके से पढ़ना है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चंस को पढ़ने से पहले आप पूरा चैप्टर रिवाइज करिएगा अच्छे से, कम से कम दो बार। दो बार रिवाइज करने के बाद आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। जिस क्वेश्चन में डाउट लगेगा आप मेरे को भेजिएगा, हम लोग उसको डिस्कस कर लेंगे। ये क्वेश्चन आपसे हो गए तो समझ लीजिए आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया। सेकेंडली, कल नहीं but day after tomorrow, day after tomorrow it means कल मेरी EBCL की क्लास होएगी, तो फ्राइडे को, फ्राइडे को हम एक क्लास रखेंगे सर SBEC की, जिसमें हम ड्राफ्टिंग वाला कंटेंट करेंगे, like drafting of resolution, drafting of notice, इनको हम प्रिपेयर करेंगे। ड्राफ्टिंग ऑफ मिनट्स, जिससे कि अगर आपके एग्जाम में ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए तो वो बाउंसर ना लगे, आप उसको अटेम्प्ट कर पाए। ठीक है बात। तो हम लोग फ्राइडे वाली क्लास में ये करेंगे, मैं आपको फ्राइडे की टाइमिंग बता दूंगा, वैसे दिन में ही रखेंगे। हार्डली एक से डेढ़ घंटे की ये क्लास होगी, उससे ज़्यादा की ये क्लास नहीं होगी। उतने में हम लोग ये ड्राफ्टिंग वाला पूरा पोर्शन कर लेंगे। ठीक है, कोशिश करिएगा कि तब तक आप ये 32 क्वेश्चंस भी कंप्लीट कर लीजिएगा, जिससे कि जिन बच्चों के IBC के क्वेश्चंस में डाउट होंगे वो डाउट्स भी हम लोग उसी दिन क्लियर कर लें, जिससे कि हम लोग फ्राइडे को इस चीज़ को वाइंड अप कर पाएं। Sir moratorium give the borrower adequate time to sort out finances, कोई भी क्रिटिकल सर्विस इंटरप्ट हो सकती है, वो बता देना please sir when amount is due वाला पॉइंट। अच्छा ध्यान से सुनिएगा, हम लोग ऐसे कहते हैं कि सर जो ये क्रिटिकल सर्विस का पॉइंट हम लोगों ने पढ़ा ना, इसमें लास्ट में एक लाइन लिखी है, except where such corporate debtor has not paid dues arising from such supply during moratorium period. कह रहे हैं हेवेल्स कंपनी को ये जो बिल्डर है ये पाँच करोड़ रुपए अगर तुरंत देने को तैयार है तो फिर ऐसा सिचुएशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको मोरेटोरियम टाइम पीरियड में हम वो सप्लाई करने देंगे। और अगर मान लीजिए ये ड्यूज वो पे नहीं कर पाता तो फिर हम उसको नहीं कह सकते कि आपको पैसा देना ही पड़ेगा, सप्लाई करनी ही पड़ेगी। ठीक है, ठीक है। Morning star Ashish sir, moratorium give the borrower adequate time. हाँ ठीक, बिल्कुल सही बात है। हम एक तरीके से कह सकते हैं कि मोरेटोरियम एक तरीके से कॉर्पोरेट डेटर को टाइम दिया जा रहा है कि आप अपनी चीज़ों को संभाल लीजिए, जो जैसी सिचुएशन है वैसे में ही रिजोल्यूशन प्लान करिए, जिससे कि कोई दिक्कत ना हो। बिल्कुल ठीक बात। चलो तो अभी हम लोग क्लास को फिर यहीं पे वाइंड अप करेंगे। Hope so you enjoyed the session. जैसा भी आपका फीडबैक हो एक बार कमेंट्स में जरूर दीजिएगा, और कोशिश करिएगा कि आप IBC को बहुत अच्छे से पढ़िए, क्योंकि जो पार्ट सी है आपका उसमें तीन ही चैप्टर है और पच्चीस मार्क्स का है। मेरे को ऐसा लगता है कि पार्ट बी और सी आपको पहले बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना चाहिए, जिससे कि आपके साठ मार्क्स पूरी तरीके से सिक्योर हो जाए। पार्ट ए में ऑलरेडी हम लोग ग्यारह बारह क्लासेस लगा चुके हैं, तो उन ग्यारह बारह क्लासेस को अगर आप देखेंगे तो आपका लगभग लगभग पार्ट ए भी आधे से ज़्यादा कंप्लीट है, तो आप उनको जरूर कंप्लीट करिए, जिससे कि आप SBEC में अच्छा स्कोर कर पाएँ। ईजी सब्जेक्ट है, बट it doesn't mean कि पता लगे कि आप ईजी के चक्कर में उसको लीनियंटी ले गए और वो भी प्रिपेयर नहीं हुआ। आ, सर ये पिछले ड्यूज़ की बात कर रहा है या ये पीछे पिछले, नहीं नहीं करंट ड्यूज़ के, यही वाले, ये देखो लिखा ना, dues arising from such supply. Such supply मतलब ये पांच करोड़ वाली सप्लाई, इसी ड्यूज़ की बात हो रही है, पुराने ड्यूज़ की बात नहीं हो रही। चलो फैजान के क्वेश्चन पे आते हैं। फैजान आप ना एक चीज मिस कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ क्या मिस कर रहे हैं। वो जो एनओसी वाली बात है ना, वो सिर्फ और सिर्फ ये देखिए लिखी हुई है, आप खोलिए पेज नंबर 442 और देखिए लिखा है यहाँ पे लिखा है prerequisite for obtaining the status of dormant company. अगर आप डॉर्मेंट कंपनी का स्टेटस लेना चाहते हैं तो आपके लिए कुछ शर्तें हैं। शर्तें ये हैं कि अगर कंपनी के पास आउटस्टैंडिंग अनसिक्योर्ड लोन है then company may apply for status of dormant only after obtaining NOC from the lender. लेकिन लिखा है such NOC is required to be attached in the form which is required to be filed with ROC. लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आपके पास अनसिक्योर्ड लोन है तो, सिक्योर्ड है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अनसिक्योर्ड लोन है तो आपको एनओसी चाहिए, अदरवाइज एनओसी नहीं चाहिए। ठीक है बात फैजान? हाँ, अगर ये एनओसी दे देते हैं तो हम डॉर्मेंट कंपनी के लिए अप्लाई कर पाएँगे, अदरवाइज नहीं कर पाएँगे। ठीक है, चलिए तो ऑल द बेस्ट, अच्छे से पढ़िए, कोई दिक्कत लगे तो प्लीज़ मेरे से पूछिएगा, अदरवाइज नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। Till then good bye, enjoy your day, अच्छे से पढ़ाई करिए, पेशेंस रखिए, पैनिक ना करिए, जितना पढ़ पाए उतना पढ़िए। ठीक है सर, ड्राइव लिंक मैं आपको ग्रुप में शेयर कर रहा हूँ, आपको ग्रुप में वापस से ड्राइव लिंक आ जाएगा, वहाँ से आप सारे नोट्स देख लीजिएगा। ठीक है, आज वाले नोट्स भी मैं उसी में अपलोड कर दूँगा, वहीं से मिल जाएँगे। चलिए, गुड बाय एवरीवन।